ओके अच्छा good evening good evening all of you. तो <clears throat> फॉरेक्स हमारा खत्म हुआ, मतलब मुश्किल जो भी था वो खत्म हो गया, अब कुछ नहीं, कुछ भी नहीं बचा फॉरेक्स। और सर ये वाला क्वेश्चन अभी ना यार क्लास स्टार्ट होते ही सीधा क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ, नया नया फ्रेश फ्रेश है तो पहले कॉन्सेप्ट कर लेते, इस क्वेश्चन को हम लास्ट में उठा लेंगे, ठीक है। ये कल डिस्कस कर रहा था पर मैंने कहा ये क्वेश्चन मुझे क्लास में ही करवाना, थोड़ा रुक के करवाऊँगा, पहले कॉन्सेप्ट। ओके, तो कितना पॉइंट्स पढ़ा है अगर हम पूरे फॉरेक्स की बात करें? सर पहला किया था बेसिक्स, ठीक है। बेसिक्स के बाद सर हमने किया था spot market arbitrage, arbitrage, arbitrage के बाद सर हमने किया था फॉरवर्ड कवर क्या होता है, तीन, फिर कवर डील चार, फिर एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन पाँच, और फिर फॉरेन करेंसी एक्सपोजर छः। अब लिख रहे हो पॉइंट नंबर सात, मेरे ख्याल से बीच में कुछ बचा नहीं होगा, बाकी नंबरिंग आप देख लेना एक बार। पॉइंट नंबर सेवन, ठीक है सर। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आने की पूरी उम्मीद है यहाँ से। Cancellation and extension of forward contract, cancellation and extension of forward contract. इसके अंदर सबसे पहले जो पढ़ना है हमको, Cancellation of forward contract. Sir इससे क्वेश्चन आते हैं क्या? इसी अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया है, मतलब नवंबर तेईस में क्वेश्चन आया है इसका, ठीक है सर। तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर इससे भी कोई क्वेश्चन आने के हैं क्या? कुछ बच्चे ऐसा बोलते इससे भी क्या कोई क्वेश्चन आ सकता है? इसी अटेम्प्ट में आया है, है ना। तो पहले तैयार हो जाओ कि आप लोगों के ऑब्जेक्शन आएँगे, इससे कैसे क्वेश्चन आ सकता है।
Extension of forward contract, early delivery, overdue, ऐसा कर लो, overdue, automatically cancel, automatic, automatic cancellation, automatic cancellation. ठीक है, यस सर, ये चार पॉइंट्स हैं जो कि कल तक खत्म हो जाएगा हमारा। <clears throat> एक बार मैं समझाने की कोशिश करूँगा, अगर समझ में आ गया तो फिर कुछ बचा नहीं, बिल्कुल सिंपल है, बस रेट को पहचानना सीख लेना, बाकी कुछ नहीं। लिख लिया हो तो एक बार कंफर्म करोगे। चलो, तो आज की क्लास का टारगेट क्या रहेगा, सबसे पहले सुन लेना। आज की क्लास में ये दो पॉइंट कवर करेंगे और कल की क्लास में ये दो पॉइंट कवर करेंगे, दैट्स इट। तो first point, Cancellation of forward contract. लिखना कुछ भी नहीं, बस मेरी बात सुनना, कुछ भी नहीं लिखना है आपको, ठीक है सर। यहाँ बहुत कुछ लिखाऊँगा, लिखोगे कोई कुछ भी नहीं, नहीं तो फिर काटना पड़ेगा, ठीक है। अब सुनोगे ध्यान से मेरी बात।
सर यूएस, ये इंडिया, और हमको सामने वाले को देना है डॉलर एक लाख और ठीक आज से तीन महीने बाद। तीन महीने बाद जब गुड्स आ जाएगा तो हम यहाँ से ट्रांसफर कर देंगे, बात खत्म। ठीक है सर, चूँकि हमको तीन महीने बाद देना है तो हमने बैंक वाले से कहा कि बैंक भाई बेचोगे क्या, तो उन्होंने कहा ठीक है जी हम आपको बेच देंगे तीन महीने बाद, थ्री मंथ forward रेट, और कितने में बेचेंगे, तो इन्होंने कहा कि हम बेच देंगे आपको अस्सी रुपए पचास पैसे के हिसाब से। ओके, ये सबको आता है कि यार ये जो पर्सन है राम, एक लाख डॉलर तीन महीने बाद इस पर्सन को ट्रांसफर करेगा और बैंक वाले से बात हो चुकी है कि अस्सी रुपए पचास पैसे के हिसाब से। ओके, अब तीन महीने का सीन ये है कि ये है आज, ये है एक महीने, ये है दो महीने और ये है तीन महीने। ठीक है, अब ध्यान से समझना हर चीज। ओके, अब यार एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीने जैसे ही हुए और मैंने इसको फोन लगाया यूएस वाली पार्टी को कि भाई गुड्स कहाँ है, बोले नहीं है, नहीं पहुँचा रहे। इन्होंने मना कर दिया। होता नहीं यार, हमारे तो इंडिया में ही ऐसा हो जाता है। तो यूएस वाली पार्टी ने बोला कि हम नहीं पहुँचा रहे, या फिर और भी रीजन होगा, इधर से गुड्स नहीं आएगा। अगर इधर से गुड्स नहीं आएगा तो इधर हम डॉलर पेमेंट करेंगे क्यों, अब तो नहीं करेंगे ना। और बैंक कहेगा कि आपने किया है forward Contract, आपको कैंसिल करना पड़ेगा। ओके सर, अब किया क्या जाए, कब की बात है सर, ड्यू डेट, इसको बोलते हैं ड्यू डेट। ड्यू डेट जिस दिन मैच्योरिटी थी उस दिन राम को forward Contract कैंसिल करना पड़ेगा। अब कैंसिल करना पड़ेगा, मजबूरी है यार, इधर तो अब कर लिया था, मजबूरी है, कुछ कर ही नहीं सकते। तो बैंक इससे, इस पर्सन से कैंसिलेशन चार्जेस के रूप में ले सकता है। सर उस दिन क्या रेट था, कब की बात कर रहा हूँ मैं, तीन महीने ड्यू डेट का। सर उस दिन रेट था स्पॉट रेट, उस दिन का रेट, और उस दिन रेट था, लिखना नहीं है प्लीज, रुपीस पर डॉलर, और था उस दिन सर 79.25 और 79.75।
ठीक, अब बैंक क्या कहेगा, सुनो सुनो बेटे, यहाँ ना पूछा क्या जाएगा, पूछा जाएगा कि forward Contract कैंसिल करने की वजह से इसको कितने रुपए का लॉस होगा और वो निकलेगा कैसे, वो इंपॉर्टेंट है। बैंक कहेगा कि सुनो सुनो राम, राम बोलते हैं इसको, हाँ सुनो राम, आपने क्या खरीदने का Contract किया था? हाँ। और बैंक ने कहा कि मैंने आपको बेचने का Contract किया था, बोले हाँ। तो बोले मैं बेचूँगा ही, मुझे बेचना ही है आपको झूठ मूठ में, और मैं आपको जिस रेट पे बात हुई थी उस रेट पर बेचूँगा अस्सी रुपए पचास पैसे के साथ। बेच दिया डॉलर। अब बताओ आपको जरूरत है क्या? बोले नहीं, कहाँ से जरूरत है? बोले आप अब मुझे वापस कर दीजिए, मैं आपसे वापस खरीद लेता हूँ। मतलब सर रिवर्स Contract होगा या अपोजिट Contract कर देगा? कभी भी Contract कैंसिल कैसे होगा? Opposite Contract. अच्छा सर, जो ट्रेडिंग करते हो अच्छे से जानते हैं, बाई किया फ्यूचर तो काटने के लिए सेल करोगे, अपोजिट Contract होगा। ओके, अब बात समझ में आ गई, सॉरी मोबाइल चल रहा था। ओके, तो बैंक बेचेगा, बेचने का Contract था कितने में? अस्सी रुपया पचास पैसे। बैंक वापस खरीदेगा किस रेट में? Seventy nine point two five. Sir bank के एंगल से सोचना कि हंड्रेड परसेंट बैंक के एंगल से सोचना। और कितना डॉलर है? एक लाख डॉलर। तो बताओ कितना पैसा वसूल होगा, जल्दी से आंसर चाहिए मुझे। अस्सी रुपए पचास पैसे का बेचेगा बैंक, वापस खरीदेगा seventy nine point two five का, ये बिड रेट है, और जो भी डिफरेंस आएगा into dollar one lakh, into dollar one lakh, एक लाख पच्चीस हजार, बस खत्म। यही तो है, मैंने पहले ही कहा था मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आने की उम्मीद बहुत ज्यादा है। ओके, एक लाख पच्चीस हजार का लॉस हो रहा, किसको लॉस हो रहा सर? कस्टमर को। कस्टमर से पैसे वसूल किए जाएँगे। बैंक कहेगा कि भाई ठीक है Contract कैंसिल करना कर दो, एक लाख पच्चीस हजार यहाँ छोड़ो और निकलो, one lakh twenty five thousand cancellation charges बोलते इसको। ओके ओके सर, हाँ इसी में सब डिस्कस करूँगा, बाकी लिखवा दूँगा, इसी में सब चीज डिस्कस करूँगा। सर मान लो रेट ऐसा होता 80.75 और 81.25, अगर वो रेट था तो बैंक, जब वो 79 पॉइंट कुछ था ना, तो बैंक कस्टमर से पैसे वसूल कर रहा था, पर रेट तो ये हो गए अस्सी रुपए पचहत्तर पैसे और 81.25। सब प्रैक्टिकली होता नहीं है, पर हमारे क्वेश्चन में है। बताओ क्या करें?
झूठ मूठ में काम करे। बैंक बेचने का कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो बेचेगा कितने रुपए के हिसाब से? अस्सी रुपए पचास पैसे, और वापस खरीदेगा अस्सी रुपए प-, सर बैंक को लॉस हो गया यार, बैंक को लॉस हो गया इस बार तो बैंक को लॉस है, कस्टमर को प्रॉफिट है। तो क्या बैंक कस्टमर को पैसे वापस करेगा कि ओहो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर रहा है कि आ जाइए और ये पच्चीस हजार रुपए, रुपए भी ले जाइए? क्या वाकई ऐसा करेगा बैंक? आपसे पूछ रहा हूं। कस्टमर को लॉस हो रहा तो बैंक कस्टमर से पैसे वसूल करेगा, बट अगर कस्टमर को प्रॉफिट हो रहा है, कस्टमर को प्रॉफिट हो रहा है ना, बैंक बेचेगा अस्सी पचास के हिसाब से, खरीदेगा अस्सी पचहत्तर, बैंक को लॉस। तो क्या बैंक कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करने पर बैंक कस्टमर को कहेगा कि ये लीजिए पच्चीस हजार रुपए? आंसर है यस। क्यों भाई? आंसर है यस। forward Contract है ना यार, दोनों पार्टी का ऑब्लिगेशन है। पढ़ा नहीं है कि forward Contract? क्यों भाई? बैंक हो गया तो कोई राजा आदमी हो गया कि बैंक है तो क्या है, कोई फर्क नहीं पड़ता। forward Contract है, उसका भी ऑब्लिगेशन है, मेरा भी ऑब्लिगेशन है, दोनों को forward Contract है। अगर बैंक मना कर देता तो हम तो आज आ जाएंगे, बैंक देना ही पड़ेगा आपको अस्सी रुपए पचास पे, बैंक कैसे मना कर सकता है? अगर रेट ये हो गया, आप राम हो, रेट ये हो गया, भले ही आपको नहीं लग रहा है डॉलर, आप खरीदोगे अस्सी पचास के हिसाब से, बोले बेचने की बात हुई थी, बेचिए, आपने खरीदा अस्सी पचास के हिसाब से और वापस बैंक को बेच दिया अस्सी पचहत्तर के हिसाब से, क्यों नहीं मिलेगा? बैंक पैसे वापस करेगा हंड्रेड परसेंट। आप खुद सोचिए ना, थोड़ा दिमाग चलाओ। अगर आपको लग रहा है कि यार कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल, बैंक पैसे वापस नहीं करेगा, तो एक्चुअल में ट्रांजैक्शन कर लीजिए, एक्चुअल में कर लीजिए। सिंपल सी बात है, एक बात समझ में आई, अगर कस्टमर को लॉस हो रहा है तो बैंक पैसे वसूल करेगा, अगर कस्टमर को गेन हो रहा है तो बैंक कस्टमर को पैसे दे देगा। अच्छा, आप किसी को भी, बैंक को भी ऐसा मत सोचिए कि कुछ स्पेशल है, एक पार्टी है और आप एक पार्टी हो, ठीक, ओके, ठीक है, यस सर, हाँ सर सुनो ना, हमको मान लो यहां पता लगा, जरूरी थोड़ी ना कि माल नहीं आने वाला हमको मैच्योरिटी डेट पे पता लगे। हमें, हमें हमें यह, हमें यहाँ पता लगा, अच्छा मतलब एक महीने पहले ही पता लग गया, यस। और एक महीने पहले क्या पता लगा? एक महीने पहले पता लगा कि सामने वाली पार्टी माल नहीं पहुँचाने वाली है, और मैं यहाँ दो, अभी एक महीना बाकी है और तुरंत चला गया बैंक के पास। मैंने कहा बैंक बैंक कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना। सुनो, कैंसिलेशन अब कौन सा, कैंसिलेशन ऑन बिफोर मैच्योरिटी है। क्या कॉन्ट्रैक्ट पहले भी कैंसिल किया जा सकता? किया जा सकता है। ओके, तो बैंक बैंक मैंने कहा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना, तो बैंक ने कहा ठीक है कर, कर लेते हैं। मैंने बेचने की बात किया, मैं तो बेचूँगा अस्सी रुपए पचास पैसे के हिसाब से, और यहाँ का रेट है स्पॉट रेट 79.3585। अब, अब, अब ध्यान से समझना मेरी बात को। ये सर यहाँ कहाँ का रेट है? दो महीने का रेट, यहाँ का रेट। बैंक ने बेचने की, आप कैंसिल कब कर रहे हो? यहाँ कैंसिल करते तो इसको बोलते हैं कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी। अगर इसके पहले कैंसिल करते तो इसको बोलते हैं कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी। ठीक है सर, बात समझ में आ रही। जब आप दो महीने कैंसिल करने गए और बैंक से पूछे क्या रेट चल रहा, तो उन्होंने स्पॉट रेट बताया 79.35 और 79.85, और बैंक ने कहा मैं तो बेचूँगा भाई, बेचने की बात हुई तो सेलिंग रेट कितना, अस्सी रुपए पचास पैसे। ठीक है सर, अभी कौन सा है, अगर मैं कहूं ये है एक अप्रैल, तो ये हो गया सर तीस अप्रैल, ये हो गया इकतीस मई और ये हो गया तीस जून। अब यहाँ थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। ठीक है सर, सर ये वाला जो रेट कब का है सर? ये वाला रेट है तीस जून का, अस्सी रुपए पचास पैसे। किसी को कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर। ये है वन मंथ एंड तीस अप्रैल, ये इकतीस मई और ये तीस जून। और ये रेट कब का है? ये एक्चुअल में किस दिन डिलीवरी मिलने वाला था कस्टमर को? तीस जून को। ओके, जब मैं यहाँ कैंसिल करता हूँ तो यहाँ जो स्पॉट रेट दिया रहता है वो तो तीस जून का ही रहता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब मैं यहाँ कैंसिल कर रहा हूँ एक महीने पहले और यहाँ जो स्पॉट रेट दिया है वो तो इकतीस मई का दिया है, कभी भी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं हो सकता। कॉन्ट्रैक्ट तभी कैंसिल होगा जब दोनों रेट, सेलिंग रेट और बाइंग रेट एक ही डेट के होना चाहिए। समझ रहे हो ना? कॉन्ट्रैक्ट काटने का एक ही तरीका है, दोनों रेट एक ही डेट के होने चाहिए। ये रेट कब का है? तीस जून का। तो इसको काटने के लिए जो दूसरा रेट लोगे ना वो भी तीस जून का ही चाहिए, तभी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो सकता है, नहीं तो नहीं हो सकता। जब मैं यहाँ कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर रहा था तो मुझे तीस जून का रेट पता था, पर जब मैं एक महीने पहले हाँ, जब मैं एक महीने पहले कैंसिल करूंगा तो मुझे 30 जून का रेट कैसे पता लगेगा? सर यहां और भी कुछ दिया रहेगा जिसका नाम है one month forward, one month forward. Okay sir, theoretical price बोल सकते हो। यस, ऐसा हमने डेरिवेटिव में भी किया था, पर मैं मान के चल रहा हूं कि बच्चों ने डेरिवेटिव नहीं किया। तो सर ये रेट कब का है? 30 जून का। तो मुझे भी दो महीने यहां कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूं, तो मुझे भी 30 जून का रेट कैसे पता लगेगा? सर यहां से एक महीने बाद का, मतलब वन मंथ forward रेट, और वो मैं आपको दे देता हूं 79.6595। अब कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो सकता है। यस, सेलिंग रेट है अस्सी रुपए पचास पैसे और बैंक वापस खरीदेगा कितने में? 79.65। तो अस्सी रुपए पचास, बताओ प्रॉफिट या लॉस कितना आएगा? Eighty five thousand, eighty five thousand का लॉस। तो सर एक ही बात इंपॉर्टेंट है, कौन सी बात? हाँ जी पक्का, अब तो, अब तो हो गया, काम हो चुका है मेरा। एक बात इंपॉर्टेंट है कि कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करते समय रिवर्स कॉन्ट्रैक्ट लेना होता है, या कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करते समय अपोजिट कॉन्ट्रैक्ट ले लेते हैं। ओके, बस सर हमको ये देखना है कि कॉन्ट्रैक्ट ड्यू डेट पे कैंसिल हो रहा है या ड्यू डेट से पहले। अगर ड्यू डेट पे कैंसिल हो रहा तो स्पॉट से कैंसिल करेंगे, अगर बिफोर मैच्योरिटी कैंसिल हो रहा है तो forward से कैंसिल करेंगे। ठीक है, वो देख लेंगे फिर क्वेश्चन के हिसाब से। अगर यहां कैंसिल हो रहा तो उसे बोलते कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी, अगर यहां कैंसिल हो रहा तो कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी। ठीक है, बस खत्म हो गया। इसको एक बार लिखवा दूं क्या? पर सर हमें क्या-क्या पढ़ना है ये एक बार डिस्कस कर लो ना। हाँ, ये एक बार डिस्कस कर लो। कभी कभी ऐसा होता है, सुना, अभी अभी ज्यादा दिमाग नहीं चलाना, सिंपल, कि इस कस्टमर से तीन महीने में माल आने वाला था तो हमने तीन महीने में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, पर इसका फोन आया कि यार दो महीने में ही माल आ गया मेरे पास। ओहो, गुड्स जो तीन महीने में आना था वो पहले ही आ गया दो महीने में।
तो मैं बैंक के पास जा रहा हूँ, मैंने कहा बैंक बैंक सुनो ना, बोले क्या है? मैंने कहा यार जो है मुझे जो डॉलर की डिलीवरी चाहिए था ना यहाँ, अब मुझे डॉलर की डिलीवरी जल्दी चाहिए। इसको क्या बोलते होगे, इसको क्या बोल रहे हैं हम लोग? सर इसका नाम है अर्ली डिलीवरी। यस, ये कॉन्सेप्ट है। Okay, early delivery. Sir और क्या हो सकता है? जो तीन महीने में माल आ रहा है, अर्ली डिलीवरी सिंपल है। और सोचते हैं जो तीन महीने में माल आने वाला था, इसने फोन किया कि यार किसी वजह से लेट हो गया, किसी वजह से एक महीने लेट से आएगा, एक महीने लेट से, तो मैं बैंक के पास गया, प्लीज जो तीस जून का था कॉन्ट्रैक्ट प्लीज उसको एक्सटेंड कर दोगे क्या? इसको क्या बोलते हैं? Extension of forward contract, simple. Okay sir, तो हमको समझ में आ रही थोड़ी देर। कैंसिलेशन क्या होता है? एक्सटेंशन मतलब बढ़ा रहा है, ओके। अर्ली डिलीवरी मतलब पहले। वाह सर, उसमें क्या होगा वो मैं समझाऊँगा ना one by one. Sir last वाला करवाओगे कि लास्ट वाला? तीस जून, तीस जून को सुनोगे ध्यान से, तीस जून को माल आने वाला था, नहीं आया, इसने फोन लगाया और रेट क्या हो गया सर? रेट भी बता दूँ, तीस जून को जब मुझे पता लगा, तीस जून को रेट क्या हो गया था? रेट हो गया था सेवेंटी नाइन ऐसा कुछ। तो तीस जून को इसने फोन लगाया कि हम माल नहीं पहुँचा सकते, आप अपना कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दीजिए। और जब मैं कैंसिल करवाने का सोच रहा हूँ तो मुझे तो जबरदस्त लॉस दिख रहा है यार, एक रुपया पचास पे डेढ़ लाख रुपए का लॉस है। मैं गया ही नहीं बैंक के पास, जाऊँगा तो लॉस होगा ना, जाऊँगा ही नहीं तो टेंशन खत्म। बात सोचो ना यार, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करवाओगे तो लॉस है, जाते ही नहीं, बताते नहीं बैंक को, कुछ फोन वोन भी नहीं करते, टेंशन खत्म। तो सर ये तो गलत बात है। हाँ, बैंक कुछ समय इंतजार करेगा और आपके कॉन्ट्रैक्ट को, इसको बोलते हैं ओवरड्यू forward Contract, आपके कॉन्ट्रैक्ट को ऑटोमेटिक कैंसिल कर देगा। This is most important. तो ये क्या पढ़ने वाले हैं हम? ऑटोमेटिक कैंसिलेशन, ऑटोमेटिक कैंसिलेशन। हाँ ऑब्लिगेशन है, ये डिस्कस करूँगा ना मैं ऑटोमेटिक कैंसिलेशन में। अच्छे तो लिखे yes sir. Forward contract can be cancelled by taking reverse contract लिख सकते हो, अपोजिट कॉन्ट्रैक्ट लिख सकते हो। यहां से दो एरो बना रहा हूं। सर इसे थियोरी आता है कि लिखने के लिए? बिल्कुल नहीं आता, बिल्कुल भी नहीं आता, आज तक नहीं आया है, ठीक है। तो बेकार में वो लिखो जो समझ में आ जाए हमें, ठीक है। Cancellation on maturity, cancellation before maturity, okay. अगर मैच्योरिटी को है तो क्या सर? टेक स्पॉट रेट, ज्यादा कहानी नहीं, स्पॉट रेट लेके कैंसिल कर देंगे। अगर बिफोर मैच्योरिटी है तो टेक forward रेट। हमें क्या निकालना होता है? कैलकुलेट गेन और लॉस टू कस्टमर। गेन और लॉस निकालना होता कस्टमर का। आगे लिख सकते हो अगर कस्टमर को गेन है तो, अगर सर कस्टमर को गेन है तो कस्टमर को पेमेंट करेंगे, और कस्टमर को लॉस है तो कस्टमर से वसूल किया जाएगा, दैट्स इट। ओके, एक बात बस याद रखना, अपोजिट रेट लेना है और रेट एक ही रेट के लेना है। मतलब जो कॉन्ट्रैक्टेड रेट है और जो अपोजिट रेट है, दोनों रेट एक ही रेट के चाहिए, बस, और कुछ याद करने वाली चीज नहीं है। एक्सटेंशन भी मैं इसी में खत्म करवा दूँगा। तो एक काम करते हैं, सीधा एग्जाम्पल से चलते हैं। तैयार हो? हो गया ये लिखकर? हाँ जी, please confirm. Okay, example number 77, page number 19। बहुत सारे बच्चों का ये कहना है कि सर हम बुक में ही बना ले, क्या बना सकते हो अगर मई में अटेम्प्ट है तो, अगर लंबा समय तो फिर पता नहीं उस समय आपको याद रहेगा कि नहीं रहेगा, मैं नहीं जानता। ठीक है सर, चलते हैं। Ram had entered forward contract, forward contract to यहाँ होना चाहिए, to buy dollar one lakh on एक अप्रैल 2022। बैंक के हिसाब से कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, बैंक डॉलर बेच रहा है कि बैंक डॉलर खरीद रहा है, सबसे पहले ये डिसाइड करना है। बैंक के हिसाब से कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है। सर राम डॉलर खरीद रहा है, राम डॉलर खरीद रहा है मतलब बैंक डॉलर बेच रहा है, तो ये बैंक का बेचने का रेट हुआ, बैंक बेचेगा इस रेट पर 75, ठीक है। और जो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है ना वो 1 अप्रैल को ही हो रहा है, 1 अप्रैल को ही हो रहा है, तो बैंक का अपोजिट सेलिंग रेट कितना है बैंक का 75, अपोजिट रेट लेना है तो बाइंग रेट लेंगे। बट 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 ये जो रेट है ना इंटर बैंक है, इंटर बैंक तो समझ गए हो ना, इंटर बैंक है तो सर 72 है तो मार्जिन का कुछ करना पड़ेगा भाई, हमें तो कस्टमर से बात करनी है ना, ये तो इंटर बैंक रेट्स दिया हुआ है और हमें क्या निकालना है, कैंसिलेशन चार्जेस। तो सेलिंग रेट बैंक के एंगल से बात करूँगा मैं, फिर से बार बार बोल रहा हूँ सर, सेलिंग रेट क्या है बैंक का, 75, उसको काटना है तो अपोजिट रेट बैंक के एंगल से बात करना है। बाइंग रेट 72 पर मार्जिन भी तो है, तो मार्जिन का कुछ करना पड़ेगा। याद करो मार्जिन का कुछ करते थे कस्टमर, कस्टमर के रेट, ये इंटरबैंक है, कस्टमर के लिए मार्जिन का क्या करेंगे सर? 72 में कुछ करना पड़ेगा। मार्जिन बैंक बेचता है माइनस, बैंक बेचेगा तो बेचता है तो आस्क में प्लस और बिड से माइनस। ओके सर, तो minus zero point one zero percent, seventy four point nine two, नहीं ये कैसे हो गया, सेवेंटी फाइव में से माइनस कर दिया, seventy two minus point one, seventy one point nine three, seventy one point nine three बिल्कुल माइनस करके आएगा। मैं राउंडेड ऑफ कर लिया हूँ दीपक, नाइन थ्री ले लिया हूँ, ठीक। तो बताओ बैंक ने बेचा है ज्यादा में, खरीदा है कम में, तो seventy five minus seventy one point nine three, तो सर three point zero seven पर डॉलर। कस्टमर को गेन हो रहा कि loss? Sir loss to customer into contract size. Contract size कितना है? डॉलर वन लाख। दीपक का कहना ये 75 में भी तो मार्जिन आएगा। दीपक ये ऑलरेडी कस्टमर रेट है, अगर कस्टमर से बात हो चुकी है मतलब सब मार्जिन वार्जिन एडजस्ट होके इस पे बात हो चुकी है, मार्जिन का जो होना था हो गया है। यहाँ साफ साफ लिखा है इंटरबैंक रेट, मतलब मार्जिन करना पड़ेगा। इस रेट पर मार्जिन का एडजस्टमेंट नहीं आएगा क्योंकि कस्टमर से बात हो चुकी है। ठीक, तीन लाख सात हजार टोटल लॉस। चले आगे। Yes sir, page number 19, example number 78।
Ram had entered into forward contract to sell dollar one lakh. Ram बेचने वाला है, मतलब बैंक खरीदने वाला है। तो ये रेट कौन सा है सर? बाइंग रेट तीन महीने का। और बोल रहा after three month on maturity contract cancel हो गया, मैच्योरिटी को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ है। यस, लैंग्वेज सेट कर लेना, जल्दी से आंसर चाहिए। पहला रेट कौन सा आएगा? सेलिंग, तो उसको काटने के लिए बाइंग। अच्छे अच्छे से बताना मुझे, पहला रेट कौन सा आएगा? बैंक के एंगल से बताओ, बैंक के एंगल से, बैंक के एंगल से पहला रेट। अच्छा आंसर आ गया तीन लाख उन्नीस हजार। बैंक के एंगल से पहला rate contracted rate, sir bank खरीदेगा, राम बेचेगा मतलब बैंक खरीदेगा ना, तो बैंक के एंगल से पहला रेट आ गया seventy five point five zero, उसको काटना है तो सेलिंग रेट seventy two point two five, customer rate निकालना है और margin point zero eight percent add हो जाएगा, तो seventy two point two five plus point zero eight percent, तो सर ये आ गया seventy two point three one, तो seventy five point five zero minus seventy two point three one, तो सर ये आ गया थ्री पॉइंट, ऐसा होता तो नहीं है पर कर लेते हैं, तो seventy two point five zero plus zero eight percent, seventy two point five six, तो seventy five point five zero minus seventy two point five six, two point nine four, ऐसा होता नहीं है, मेरे टाइपिस्ट ने गलती कर दिया, मेरे टाइपिस्ट ने गलती कर दिया, पर गलती कर दिया तो यार हम तो समझदार हैं कि ये वाला रेट कम है, ये वाला ज्यादा है, तो उस हिसाब से ये हो गया आस्क और ये हो गया बिट। तो पहला बाइंग है तो इस हिसाब से ये हुआ सेलिंग। थोड़ा सा सोचो ना यार, इंस्टीट्यूट भी तो ऐसा कर सकता है कि नहीं, इसलिए मैंने इसको ठीक कर लिया। तो 75.50 और सेलिंग रेट हो गया 72 पॉइंट। बैंक खरीदेगा ज्यादा में, बेचेगा कम में, तो यार ये कस्टमर को गेन हो गया। Into contract size dollar one lakh, तो total gain two lakh ninety four thousand. Bank को लॉस, गेन टू कस्टमर। ठीक है, किसकी गलती है यहाँ? सब सही सही जा रहा था, गलती कहाँ हो गई? गलती ये हो गई कि रेट उल्टा दिया है, 72.50 पहले दे दिया, 72.25 बाद में दे दिया। ऐसा होता नहीं है, पर हमसे गलती हुई है मिसप्रिंट में, तो मैं सोचा चलो इसका यूज किया जाए, नॉलेज काम आ सकता है। तो आस्क रेट ये हो गया, उसमें मैंने मार्जिन ऐड करके काम कर दिया। ठीक, चले आगे। हाँ बोलो, अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है आपके, तैयार हो? सर एग्जाम में ऐसा आ सकता है कि आ सकता है, इंस्टीट्यूट है, कुछ भी कर सकता है यार। ओके सर, पूछा amount payable are recoverable from amount payable to customer, customer को गेन हो रहा, हम कस्टमर को पैसे दे देंगे। अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और मैं देखना चाहता हूं कौन कितने गहरे पानी में है। ठीक है सर, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना और सॉल्व करना। हे भगवान, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है क्या? पढ़ो बेटे पढ़ो, समझ में आएगा। सर बैंक का सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, सेलिंग तो पहला रेट तो सेलिंग रेट हो गया, कितने तीन महीने बाद का डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च और कितने में बात हो गई seventy two point five zero. Exchange rate on cancellation date, cancellation date और कैंसिलेशन डेट कौन सी है बोले इकतीस जनवरी। अब ध्यान से करना, गड़बड़ मत करना। ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार बाईस और कैंसिलेशन डेट जिस दिन आप कैंसिल करने जा रहे हो वो है इकतीस जनवरी दो हजार बाईस। थोड़ा सा सोचोगे, ओके, ये है ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट मार्च बाईस और सर कैंसिल कब कर रहे हो इकतीस जनवरी बाईस को, यहाँ कैंसिल कर रहे हो। एक रेट तो सेलिंग रेट तो यही आएगा, यस, और इकतीस जनवरी का रेट दे रखा है, फर्स्ट फैब का स्वैप पॉइंट्स दे रखा है, सेकेंड मंथ का स्वैप पॉइंट मतलब रेट थर्टी फर्स्ट मार्च बाईस का और थ्री मंथ का स्वैप पॉइंट दे रखा है और मार्जिन दे रखा है। ठीक है, लगाए दिमाग, मैंने कहा ना सोच समझ के करना इस क्वेश्चन को। दोनों रेट, दोनों रेट यहीं के होना चाहिए थर्टी फर्स्ट मार्च के। एक तो सेलिंग रेट आएगा, यस, जितने पे बुकिंग हुई है seventy two point five zero, yes, और उसको काटने के लिए दूसरा रेट अपोजिट रेट लेना होता है, बाइंग रेट 70.25 पर ये तो स्पॉट है। मानसी और निशिता 70.67 देख रहे हैं हम लोग। तो सर हमारे लिए काम का रेट है टू मंथ वाला, यस टू मंथ वाला काम का है, सही बोल रहे दीपक। अब यार मार्जिन भी दिया हुआ है, मार्जिन भी दिया हुआ है, तो पहले काम क्या करना है, पहले मार्जिन एडजस्टमेंट करके कस्टमर रेट निकाले और फिर स्वैप प्लस या माइनस करे, या फिर पहले स्वैप का एडजस्टमेंट हो और फिर मार्जिन हो। पहले क्या होना चाहिए सर, पहले स्वैप का एडजस्टमेंट होगा, स्वैप, और उसके बाद मार्जिन होगा। ओके, तो सर सत्तर रुपए पच्चीस पैसे लेना है, यस, और स्वैप है पैंतीस और चालीस, तो सर प्लस हो जाएगा, पहले स्वैप उसके बाद मार्जिन, एग्री हूँ इस बात से। तो सर स्वैप, स्वैप कितना हो जाएगा? 0.35, तो सत्तर रुपये पच्चीस पैसे प्लस पॉइंट थ्री फाइव, तो ये हो गया सर सत्तर रुपये साठ पैसे। स्वैप ऐड होगा ना यार, हाँ। और मार्जिन क्या होगा सर? मार्जिन प्लस होगा, प्लस नहीं माइनस होगा मार्जिन, बिड में माइनस होता है यार, 0.10%। तो सत्तर रुपये साठ पैसे। सर इसको ऐसे करोगे ना तो हमको समझ में नहीं आएगा बाद में, ठीक से लिख दीजिए सर। सत्तर रुपये साठ पैसे माइनस 0.10%, seventy point five three, six zero क्यों ले रहे हो? मेरा आंसर तो सत्तर रुपये तिरपन पैसे, तो seventy two point five zero minus सत्तर रुपये तिरपन पैसे, तो 1.97, ये आ गया loss to customer. Into contract size dollar one lakh, तो फाइनल आंसर 1,97,000। अच्छा बिफोर मार्जिन था सत्तर रुपये साठ पैसे, ओके मैंने देखा नहीं था। सर ये क्वेश्चन आया था कि एग्जाम में? हाँ बेटे हाँ, मजाक लग रहा है आपको? मैंने तो पहले ही कहा था दीपक कि खत्म हो चुका है जो मुश्किल काम था, बस यही करना है अभी तो। चलें आगे, चलो जी क्वेश्चन नंबर 80, सॉरी एग्जाम्पल नंबर 80। फिर ध्यान से पढ़ना है, फिर ध्यान से पढ़ना है, सिर्फ ध्यान से पढ़ोगे काम हो जाएगा। Selling contract of bank, sir तो ये तो सीधा सीधा लिखा है बैंक का सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट, तो ये वाला रेट सेलिंग रेट हो गया।
सेलिंग ऑन मैच्योरिटी। भाई साहब मैच्योरिटी को कस्टमर आया, वाओ, स्पॉट से कैंसिल होगा। मैच्योरिटी को आ रहा ना कस्टमर, तो स्पॉट से कैंसिल होगा। पर कस्टमर इस बार कैंसिल के लिए नहीं आ रहा, कस्टमर बोल रहा कि प्लीज प्लीज बैंक एक्सटेंड कर दीजिए एक महीने और। सर ये तो बताया नहीं आप, बैंक ने किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट किया, बेचने का, और मैच्योरिटी को कस्टमर आया बोलते प्लीज बैंक एक महीने के लिए एक्सटेंड कर दोगे क्या प्लीज। बैंक कहेगा भाई सुन, सुना ध्यान से, बैंक कहेगा सुनो साहब ऐसा है, पहले ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ना इसको तो कैंसिल करो, मतलब आपको कैंसिल करना ही पड़ेगा। आप कितना भी बोलो, आप कितना भी बोलो कि एक्सटेंड कर देना, हम कहाँ एक्सटेंड, हम कर देंगे ना, पहले जो एग्जिस्टिंग दिख रहा है ना इसको कैंसिल करो। ओहो यस, मतलब सर कैंसिल होगा ही होगा, यस। तो पहले वो, हालाँकि वो जो कस्टमर से वसूल किया जाएगा ना, अब उसका नाम एक्सटेंशन चार्जेस बोल देगा, मतलब वही चीज करना जो करते आ रहे थे। सर फिर वो एक्सटेंड कैसे होगा वो मैं बताऊँगा। पहले कैंसिलेशन चार्जेस या एक्सटेंशन चार्जेस निकाल लोगे कितना आएगा, इसका नाम हो जाएगा अब एक्सटेंशन चार्जेस। Contract कैंसिल ही करना पड़ेगा। इन एक्सटेंशन लिख देता हूँ मैं, फिर भी लिखा रहना चाहिए। Original contract shall be cancelled and new contract booked. बस कुछ नहीं है, सिंपल। ओके, तो सर सिंपल सी बात है, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करेगी, यस। तो पहला रेट कौन सा है बैंक का? सर पहला रेट है सेलिंग रेट, और सेलिंग रेट कितना है? 75.50। मैच्योरिटी को कैंसिल हो रहा है तो अपोजिट रेट, अ, स्पॉट ही लेना पड़ेगा, बाइंग रेट, और बाइंग रेट आएगा 72.75।
72.75 में मार्जिन एडजस्ट करोगे 0.08 परसेंट, 72.69 निशिता का आंसर है 72.75 माइनस 0.08 परसेंट, बिल्कुल सही, 72.69। तो डिफरेंस कितना आ रहा है? सर बैंक बेचेगा ज़्यादा में, खरीदेगा कम में, तो बैंक को प्रॉफिट हो गया। सर 2.81 का, तो सर इसी का नाम क्या रहेगा? इसका नाम रहेगा loss to bank, loss to customer, into क्या कर देंगे? Contract size dollar one lakh. तो बताओ कितना वसूल किया जाएगा? Rupees two lakh eighty one thousand. और two lakh eighty one thousand को आप कैंसिलेशन चार्जेस नहीं बोलते हैं, अब बोलते हैं एक्सटेंशन चार्जेस। सर अल्टीमेटली ये कैंसिलेशन चार्जेस है ना? हाँ बेटे अल्टीमेटली तो वही चीज है, ठीक, ओके। तो अब हमने, मैं बैंक हूँ, मैंने कस्टमर से बोला सबसे पहले एक काम करो, पैसे लाकर रखो यहाँ काउंटर पर two lakh eighty one thousand, और कस्टमर ने two lakh eighty one thousand लाकर रख दिया। बोले अब बोलो क्या बोल रहे थे? अब कस्टमर बता सुनो ना, मुझे, मेरा जो माल आने वाला ना वो एक महीने बाद, तो बोले नया कॉन्ट्रैक्ट बुक कर लो, आपको एक महीने बाद डॉलर चाहिए ना? बोले हाँ, बैंक का बेचने का कॉन्ट्रैक्ट था, तो बोले ठीक है मैं एक महीने बाद बेच दूँगा, तो एक महीने बाद के लिए बुकिंग कर लो, दिक्कत क्या आपको। अब जब बैंक एक महीने बाद का रेट, forward रेट क्या आएगा, न्यू रेट क्या आएगा? सर 72.95 एक महीने बाद बैंक का बेचने का था तो बेचेगा, एक महीने बाद बेचेगा, दिक्कत क्या, नया कॉन्ट्रैक्ट न्यू रेट चाहिए मुझे। एग्जाम में आ सकता भाई मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। क्यों बोल रहे हो सर? क्योंकि मैंने जितने भी <coughs> बहुत सारे इंस्टीट्यूट है जैसे सीएमए है और भी जगह है, उनके जब क्वेश्चंस देखा ना तो इस एरिया से ज्यादा एमसीक्यूज पूछा गया है। न्यू forward रेट 72.95, ठीक, और सर स्वैप क्या होगा? माइनस पॉइंट टू फाइव, Seventy two point nine five minus point two five, seventy two point seven zero. और मार्जिन क्या होगा? प्लस। बेच रहे हो ना, बेचने में तो मार्जिन प्लस होता है। तो सर seventy two point seven zero plus point zero eight percent, seventy two point seven six. हाँ जी, रुपीज seventy two point seven six, ठीक, ओके। क्या तैयार हो चुके हो आप? यस। तो एक आखिरी एग्जाम्पल और बेहतरीन वाला एग्जाम्पल मैं आपको देने जा रहा हूं और मैं रुका रहूंगा आपके लिए। यहां तक हो गया ना, ये लिख लिया ना। एग्जाम्पल नंबर 81 और उसके बाद हमारे क्वेश्चन चालू हो जाएंगे। और बुक में देखो एग्जाम्पल नंबर 81 के बाद कितने एग्जाम्पल्स बाकी है, एक बार बताओगे? अगर बुक खोला होगा आपने तो एग्जाम्पल नंबर 81 के बाद कितने एग्जाम्पल्स बाकी है? हाँ, इसका मतलब समझ रहे हो आप, फॉरेक्स खत्म होने वाला है, फॉरेक्स खत्म होने वाला है। चलो जी, question number, sorry example number 81। आराम से, यहां मैं आपको टाइम दे रहा हूं, एक बार यार खुद से निकालो, मजा आएगा। सर आप पढ़ सकते हो क्या? चलो पढ़ देता हूं आपके लिए। सेलिंग, और सुनो, निकालना है बिना गलती के, बिना गलती के, मतलब यार एक्यूरेट आंसर निकाल लो तब मजा आएगा। एक्सटेंशन के सामने चार्जेस नहीं लिखा, चार्जेस लिखा होना चाहिए था। <clears throat> सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट और बैंक डॉलर वन लाख, तो सर ये तो फाइनल हो गया सेलिंग रेट, और ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार बाईस। Contract एक्सटेंड करने की बात चल रही थी और कस्टमर पहुंच गया था 28 फेब को, एक महीने पहले पहुंचा कि प्लीज 3 महीने के लिए एक्सटेंड कर दीजिए।
और एक्सचेंज रेट है ट्वेंटी एट फाइव और इंटर बैंक रेट दिया हुआ है। One month swap, two month swap, three month swap और साथ में मार्जिन दिया है। सबसे पहले हमको कैंसिल करो, फिर ये फॉर थ्री मंथ कहाँ से काउंट होगा बाद में सोचा जाएगा। सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है। टाइम दिया हूँ आपको, प्लीज पहले मुझे इसका जवाब चाहिए, एक्सटेंशन चार्जेस का। मैं भी अपना करूँ क्या? पॉइंट नंबर वन करके लिख देता हूँ। Point number one, twenty five eight hundred नहीं, two lakh fifty eight thousand, two lakh seventy two thousand. Anant का भी आंसर है टू सेवेंटी सेवन, Monalisa two seventy seven. दीपक ध्यान, इतने लोग गलत कैसे हो सकते, कभी कभी मुझे ऐसा लगता है। ठीक है, सेलिंग रेट मानसी टू सेवेंटी टू, हाँ तो फिर टू सेवेंटी टू होगा। Seventy four point seven five उसको काटोगे buying rates sir seventy two point five zero. One month swap है और डिसेंडिंग ऑर्डर में है तो माइनस करना पड़ेगा, है ना यार। Seventy two point five zero, चालीस तीस है तो माइनस करना पड़ेगा swap. Okay, minus zero point four zero, और जो भी आएगा मार्जिन भी माइनस करना पड़ेगा, बिड में से माइनस करते हैं।
Seventy two point five zero minus point five minus point one zero, seventy two point zero three, seventy four point seven five minus seventy, seventy four, seventy four point seven five minus seventy two point zero three, two point seven two. और सर बैंक बेचेगा, बैंक खरीदेगा सर, मतलब यार ये लॉस टू कस्टमर है, into contract size dollar one lakh, तो extension charges two lakh seventy two thousand. ठीक है, अब सवाल किसका, न्यू forward रेट। सर तीन महीने के लिए एक्सटेंड करना है तो कैंसिल तो कर दिए भैया, आपको बैंक बेचने वाला था तो बैंक तीन महीने बाद बेचेगा। यस, कहूँ कौन सा वाला रेट लेना है सर, ये अट्ठाईस फैब है तो वन मंथ स्वैप लेना है कि टू मंथ लेना है कि थ्री मंथ लेना है कि फोर मंथ लेना है, ये इंपॉर्टेंट है। तीन महीने बाद के लिए एक्सटेंड करवाना, फॉर थ्री मंथ के लिए एक्सटेंड करवाना, तो सर थ्री मंथ कहाँ से काउंट करें, अट्ठाईस फेब से कि थर्टी फर्स्ट मार्च से? थ्री मंथ कहाँ से काउंट करें? कस्टमर आया और बोला कि प्लीज यार वो जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा था ना तीन महीने एक्सटेंड करवा देना, तीन महीने एक्सटेंड करवा देना, तो वो कब की बात कर रहा है? अट्ठाईस फेब को कस्टमर आया पर बताया कि तीन महीने एक्सटेंड करवा दीजिए, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। आया जरूर एक महीने पहले पर बोले वो जो कॉन्ट्रैक्ट है ना उसको तीन महीने एक्सटेंड करवा दीजिए, तो वो कब की बात कर रहा कि कहाँ से एक्सटेंड करवा दे? ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट कब के लिए बुक हुआ था? मार्च के लिए। ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट तो मार्च के लिए। सर लैंग्वेज में क्लियरिटी नहीं है, आप चिंता मत करो, क्वेश्चन में क्लियरिटी के साथ आएगा, पर मैं यहाँ जो कहना चाहता हूँ शायद आप समझ नहीं पाए। अट्ठाईस फेब को कस्टमर आया और वो ये बोल रहा है कि जो कॉन्ट्रैक्ट बुक था ना उसको तीन महीने के लिए एक्सटेंड करवाओ, तो यार कॉन्ट्रैक्ट कब के लिए बुक था? सर कॉन्ट्रैक्ट तो मार्च के लिए बुक था, कॉन्ट्रैक्ट तो बुक था मार्च के लिए।
सर ये है मार्च, यहाँ के लिए बुक था और कस्टमर आया 28 फेब को, तो तीन महीने एक्सटेंड करवाना है। तो सवाल है कि अगर आपका कहना है कि सर यहाँ से तीन महीने काउंट करना है तो थ्री मंथ स्वैप का एडजस्टमेंट होगा। अगर आप कहोगे कि नहीं यहाँ से तीन महीने बढ़ाना है पर हम तो यहाँ खड़े हैं, तो फिर फोर मंथ स्वैप होगा। सवाल बस इतना सा है कि थ्री मंथ स्वैप लेना है कि फोर मंथ स्वैप लेना है। एक्चुअल में कॉन्ट्रैक्ट जो बढ़ना था सर वो यहाँ से तीन महीने बढ़ना है, यहाँ से तीन महीने। तो इस हिसाब से जो स्वैप एडजस्टमेंट होगा वो फोर मंथ का होगा। ठीक, ओके। तो उस हिसाब से बैंक का new forward sir 72.80, 72.80, 60 और 70 सर माइनस होगा 0.60, तो 72.20। अब क्या होगा सर, मार्जिन, मार्जिन प्लस होगा point one zero percentage, seventy two point two seven. ठीक, खत्म। वाह सर, इसमें तो हमको कुछ सोचना नहीं पड़ा, लंबी लंबी लाइन भी नहीं लिखना पड़ा जो कल तक लिख रहे थे। यस, हो गया है सर। क्वेश्चन बनाए, क्वेश्चन बना रहे हैं, बना रहे हैं, रुक जाओ थोड़ा सा। इसमें ना राउंडेड ऑफ वाला एक सीन है, मतलब इसमें, इस कैंसिलेशन में जनरली, जनरली सुनोगे, सुन लो बेटे ध्यान से, चार डिजिट में दिया रहता है। सपोज दिया रहेगा 82.7525, एक रेट ये दिया रहेगा, ओके, एक दिया रहेगा 82.7500, या दिया रहेगा 83.5250। इसका मतलब समझने की कोशिश करना, जब भी क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन तो उसमें इस तरह से रेट्स दिए रहेंगे, मतलब पॉइंट के बाद चार डिजिट, ओके। और, और, और खास बात और समझना क्वेश्चन की, ये कभी भी, कभी भी, मतलब ये राउंडेड ऑफ कैसे होते हैं मालूम है? 25, 50, 75, 100, पता सर फिर से बोलो, 25, 50, 75, 100, और जिसके ज्यादा करीब है उतने में राउंडेड ऑफ करना पड़ेगा। मैं एक लिख कर बता रहा हूं, मुझे बताना राउंडेड ऑफ करके कितना आएगा। 83.4247, इसको राउंड ऑफ करके बताओ कितना ले आएगा। 83.4247 राउंडेड ऑफ करके बताओगे कितना आएगा। राउंडेड ऑफ किसके करीब करना है, या तो 25 आएगा या तो 50 है लास्ट में, या तो 25 या तो 50 या तो 75 या तो 100। चार डिजिट में राउंडेड ऑफ करना है, चार डिजिट में। तो सर 83.4247 मतलब 50, 83.4250, ठीक। 81.7994 राउंडेड ऑफ करके बताओ क्या आएगा। इसको राउंडेड ऑफ करो सर, ये आरबीआई का रूल्स है, आरबीआई। वैसे जितने भी क्वेश्चंस है, मेरी बात मैं समझाऊँगा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं सर। 81.94 का डबल जीरो करना पड़ेगा तो 8000, ठीक है, सही, ओके। अगर दो डिजिट है जैसा अभी तक करते आ रहे हैं हम लोग, अगर इस तरह से दिया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन उसने खुद ने क्वेश्चंस में सर क्वेश्चन बताएगा कि जनरली बता देता है कि ऐसे आपको राउंड ऑफ करना, जनरली क्वेश्चन के नीचे लिख देता है कि इस तरह से राउंडेड ऑफ करना है। पर अगर इस तरह से क्वेश्चन दे रखा है ना तो पक्का वो राउंडेड ऑफ की ही बात कर रहा होगा। खैर वो क्वेश्चन आएगा तो मैं डिस्कस करूँगा।
तो अब प्यार से करना क्वेश्चन को, है ना। अभी एग्जाम्पल था तो अब हम लोगों ने हवा में उड़ा दिया बिल्कुल, अब हवा में नहीं उड़ाना है, ध्यान से करना क्वेश्चन। स्टडी मैट में आया, पीएम में आया, एग्जाम में आया हुआ मई 2017, पेज नंबर 124 पे चाहिए। सर आप होमवर्क दोगे कि हाँ बहुत सारा होमवर्क दूँगा, आप चिंता मत करो, बहुत होमवर्क मिलेगा, पर कुछ क्वेश्चन हमको करने पड़ेंगे, उसमें से एक क्वेश्चन, सर ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में, यस, कितने नंबर का? 8 नंबर का। 8 नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है भाई, 8 नंबर। चलो देखते तो आखिर क्वेश्चन में क्या खास बात है। इंपोर्टर भाई साहब है, इंपोर्टर, इंपोर्टर का मतलब से समझ रहा है, इंपोर्टर से सर मतलब बैंक डॉलर बेचेगा, yes. Importer request his bank to extend the forward contract for dollar twenty thousand, ठीक है सर, यार बैंक का बेचने का है ये सेलिंग रेट, और ड्यू डेट कौन सी है? 30 अक्टूबर, और उसको कितने पीरियड के लिए बढ़ाना चाहते हैं? 3 मंथ्स, ठीक है, एक्सटेंड करना चाहते हैं। He agree to pay the required margin money, margin मतलब वही एक्सटेंशन चार्जेस। किस रेट पे बात हुई है? 42.32, तो ये सर ये सेलिंग रेट हुआ। और सर Contract कब का दिया? ये रेट दिया 30 अक्टूबर का। इसका मतलब, इसका मतलब सर ड्यू डेट है 30 अक्टूबर और 30 अक्टूबर का ही रेट आपको दे दिया है, तो सर लॉटरी लग गई, स्पॉट पे कैंसिल कर देंगे हम लोग, यस। और 3 महीने के लिए एक्सटेंड करना तो 3 मंथ प्रीमियम भी दिया हुआ है। तो प्रीमियम मतलब ये मार्जिन हुआ ना, मतलब वो हुआ मार्जिन नहीं हुआ, ये स्वैप टाइप का हुआ, यस। और मार्जिन मनी भी दिया बाइंग और सेलिंग का। पॉइंट नंबर 1 में क्या मांग रहा है? The cost to the importer in respect of the extension charges मांग रहा है पहला, और दूसरा मांग रहा है new contract, new forward rate. आओ करें, एक आध क्वेश्चन तो करने का बनता है भाई।
Extension charges. Sir पहला सेलिंग रेट आएगा, यस सेलिंग रेट 42। सर इसमें राउंडेड ऑफ का कोई चक्कर नहीं, पॉइंट के बाद दो डिजिट है तो कोई चक्कर नहीं। राउंडेड ऑफ कब करना होगा वो मैं, मैं बताऊंगा क्वेश्चन के साथ। 42.32 इसको काटने के लिए बाइंग रेट सर मतलब ये आएगा 41.500 फाइव सर ये चार डिजिट में दिया ना बेटे, ये काम का नहीं है, ये देखना है अगर ये दो में है कि ये चार में है। सर दो में तो बात खत्म। और मार्जिन सॉरी स्वैप है, स्वैप क्या होगा प्लस, ये स्वैप है, इस बार पैसे में नहीं दिया, पॉइंट एट सेवन परसेंटेज दे दिया, ठीक है। और मार्जिन क्या होगा माइनस, ठीक है, 41.50 प्लस 0.87% माइनस 0.075 परसेंटेज, 41.83। बच्चों का कहना सर गलत है। हाँ तो जवाब क्यों नहीं दे रहे थे यार, भाई वही तो पूछ रहा था। बच्चों का कहना सर स्वैप काहे को आएगा, स्पॉट पे कैंसिल है। 41 पॉइंट मार्जिन तो आएगा ना भाई, हाँ सर मार्जिन तो आएगा। मार्जिन क्या होगा सर माइनस, मार्जिन आएगा माइनस होगा। Forty one point, forty one point five minus point zero seven five, forty one point four seven.
इसका आंसर क्या कैलकुलेटर से निकाल सकते हो? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर 85 का आंसर मुझे कैलकुलेटर से चाहिए। दीपक का कहना sir swap point point double zero nine three नहीं लेंगे दीपक, उसकी वजह क्या है? एक तो प्रीमियम में दिया और कभी भी स्वैप ऐसे नहीं देता है, अगर दिया है तो फिर हमें प्रीमियम भी साथ में दिया ना शब्द, इस वजह से मैं उसको पॉइंट नाइन थ्री परसेंट है तो point nine three divided by hundred नहीं कर रहा हूँ। प्रीमियम दिया मतलब वो एप्रिसिएशन की बात कर रहा है। तो सर ये याद रखने वाली बात है कि यस, आज तक स्वैप ऐसे आया नहीं था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटी, एटी फाइव, निशिता ने तो निकाल भी लिया, हम, हम पढ़ रहे हैं निशिता, एक बार पढ़ लेते क्वेश्चन को। बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है सर? बैंक का है बेचने का, बेचने का तो 34.60 में बेचेगा। सर रहने दो आप, हम कर लेंगे। Good, homework, homework copy. Answer, answer है लॉस 65,000। ठीक है, ओके। होमवर्क है सर, होमवर्क क्या ये हो गया हमारा, नहीं भी करोगे तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। चलूं मैं आगे? क्वेश्चन नंबर 86 क्या कैलकुलेटर में हो सकता है? सर देखते हैं। बैंक का परचेज करने का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, और ड्यू डेट कौन सी है? 30 अक्टूबर, और ड्यू डेट को ये तो स्पॉट पे कैंसिल होगा, तो ये है बाइंग, तो दूसरा वाला रेट आएगा सेलिंग।
क्या रेट हमको चार डिजिट में दिया है? नहीं, दो ही में दिया है। ये चार में दिया, इससे मतलब नहीं, ये दो में दिया तो फिर तो कोई राउंडेड ऑफ का चक्कर नहीं है। राउंडेड ऑफ कब करना वो मैं बता दूँगा। काम हो सकता है कि आंसर कितना आ रहा है, एक लाख नब्बे हजार। वैसे छोड़ो ना यार, होमवर्क है और होमवर्क कॉपी में कर लेना, होमवर्क कॉपी में कर लेना, बहुत हो गया टाइम पास। अब मुझे जो लगेगा ना, जो ऐसे क्वेश्चन मैं जानता हूँ आपसे बन जाएगी, मैं होमवर्क देने जा रहा हूँ। ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, इसको बनाना पड़ेगा, ये क्वेश्चन अच्छा है, सुनोगे ध्यान से मेरी बात। पहले जो कैंसिलेशन होता था ना, हाँ पहले जो कैंसिलेशन होता था उसमें आई आरबीआई का रूल्स था, आरबीआई की गाइडलाइन कि कैंसिलेशन करने पर कस्टमर से सिर्फ सौ रुपए वसूल किया जाएगा, जिसको बोलते थे फ्लैट चार्जेस। अच्छा तो सर अब, अब नहीं होता ऐसा, लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन पुराने रहते थे, मतलब जो कैंसिलेशन चार्जेस है, जो भी पैसा कस्टमर से वसूल किया जाएगा उसमें सौ रुपया और ऐड कर देना। लेकिन आजकल वो सौ रुपए होता नहीं, पर क्वेश्चन पुराने हैं ना यार हमारी बुक में, तो हो सकता है कि किसी क्वेश्चन में सौ रुपए लिखा आ जाए, तो चिंता मत करना, ठीक। ओके सर, अब क्वेश्चन अच्छा है तो एक बार देखिए क्या, यस ध्यान से बनाते हैं। अब देखो यहाँ जो दिया है ना रेट चार डिजिट में दिया है, जब भी रेट चार में दिया रहेगा ना तो हमें राउंडेड ऑफ करना है, दैट्स इट। ऑन 15 जनवरी 2015 you as a banker booked a forward contract for dollar two lakh fifty thousand for your import customer. मतलब सर ये सेलिंग रेट हो गया, बैंक बेचेगा, बना ले कि सर इसको sixty five point three four five zero.
डिलीवरी होना था पंद्रह मार्च को, three four five zero. On due date customer due date को आया कस्टमर और रिक्वेस्ट किया कि कैंसिल कर दीजिए। ओके, तो ड्यू डेट के लिए हमें कौन सा रेट लेना सर? स्पॉट रेट लेना, खत्म करो ना काम। सर ये ये तो बेकार में दे रखा है, ठीक है। तो सेलिंग तो दूसरा कौन सा आएगा sir? Buying rate sixty five point two nine seven five, नहीं buying rate sixty five point two nine double zero. और सर मार्जिन है क्या? Yes, point one percent minus हो जाएगा। तो सर ये आ गया sixty five point two two four seven, तो लिखेंगे sixty five point two two five zero four seven है ना, पच्चीस पचास पचहत्तर सौ राउंडेड ऑफ करोगे तो सर बारह पैसा loss to customer. Into contract size sixty five point two two four seven है ना, तो मैंने इसको राउंडेड ऑफ कर दिया, ठीक, okay. Dollar two lakh fifty thousand, तो sir point one two into two lakh fifty thousand, तीस हजार प्लस सौ रुपये और वसूल करेंगे, फ्लैट चार्ज हंड्रेड, तीस हजार एक सौ कैंसिलेशन चार्जेस।
मजा आ गया सर। आगे चल रहा है, हो गया। सोच समझ के आंसर चाहिए, प्रॉपर प्रेजेंटेशन से नहीं कर रहा सर। ये क्वेश्चन कहाँ का है? ये आपके एएफएम का मॉड्यूल का है, जो नया मॉड्यूल है ना एएफएम, उसका क्वेश्चन है, ठीक। एक बार मैं पढ़ रहा हूँ, एक बार पढ़ रहा है और मैं प्रॉपर प्रेजेंटेशन से नहीं बनाऊँगा, रफ में काम करेंगे। You as a banker has entered into 3 month forward contract with your customer to purchase AUD 1 lakh at the rate of 47.2500. भाई बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है? You as a banker has entered into forward contract with your customer to purchase. तो सर बैंक का बाइंग कॉन्ट्रैक्ट है, बाइंग किस रेट पे बुक हुआ है? 47.2500। कितने मंथ के लिए बुक किया था? 3 मंथ। और आप पहुँच गए ठीक 2 महीने बाद, ठीक 3 महीने के लिए है, 3 महीने बाद जाना था पर दो एक महीने पहले पहुँच गए। Comes to you and request बोल रहा है कि भाई साहब कैंसिलेशन कर दो, तो उसको काटने के लिए दूसरा रेट कौन सा आएगा? सेलिंग 47.3500 से काम चल जाएगा क्या? दीपक का कहना सर 47.5200। और सर इधर तो मार्जिन का चक्कर ही नहीं है, वाह खेल ही खत्म हो गया फिर तो। सर नहीं है तो मन से लिख देंगे कि पागल हो गए हो, बस एफ आर लेना होगा, मार्जिन का चक्कर ही नहीं है इस क्वेश्चन में। तो सर होमवर्क, यस आंसर भी आ गया बच्चों का, 27,000।
ये तो वही वाला क्वेश्चन है होमवर्क, इसको मैं पढ़ भी नहीं रहा हूं भाई, आप कर लेना इसको, बुक में ही कर लेना, बुक में ही कर लेना सॉल्व, ठीक है, ओके। थ्री मंथ ट्वेंटी सेवन, ठीक सर, ये भी होमवर्क कॉपी में भी मत करना, बुक में कर लेना इसमें। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, वाह सर आज तो हमने बहुत सारे क्वेश्चन कर लिए। हाँ बहुत सारे क्वेश्चन बुक में ही कर लोगे इसको भी। सर ये क्वेश्चन लग रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन की कुछ दम होगा, कुछ दम होगा, ठीक है, एक बार डिस्कस करते हैं। Suppose you as a banker entered into forward, forward purchase contract. मैं बैंक हूं और मैंने परचेज कॉन्ट्रैक्ट करने का सोचा है, कितने डॉलर का? पचास हजार, ऑन पांच मार्च विथ एक्सपोर्ट कस्टमर, ठीक है, कितने में बुकिंग है सर? मतलब बाइंग रेट हो गया कस्टमर, और सर कस्टमर से ये खरीदने का सोचे हमने कितने में? Fifty nine point six double zero triple zero, ठीक है, कस्टमर से खरीदना। अब इस क्वेश्चन को मैं समझा रहा हूँ, क्वेश्चन में कुछ नहीं है पर समझा क्यों रहा हूँ वो आपको कल बात समझ में आएगी, ठीक है। अब आगे एक बात लिखी हुई है, सुनना ध्यान से। और सर बात कब की है, कब खरीद लेंगे? बोले हम तीन महीने में खरीद लेंगे, तीन महीने में खरीद लेंगे, ठीक है। On the same day you also covered yourself in the market at sixty point six zero two five. क्या कहना चाहते हैं हम? ये कहना चाहते हैं यार कि वो जो डॉलर आने वाला है मेरे पास कस्टमर से, अब वो डॉलर तीन महीने बाद आएगा और उस समय डॉलर का रेट बहुत कम हो गया तो मैं तो बर्बाद हो जाऊंगा, मैं बैंक हूं। तो हम क्या करते हैं, हम हमेशा खुद को कवर करके रखते हैं, किसको? दूसरी बैंक से। और दूसरी बैंक से हमने डील कर लिया था कि हम आपको कितने में बेच देंगे, हम आपको बेचेंगे sixty point zero six zero two five, ठीक है।
प्लीज यहाँ साथ देना। डॉलर आएगा मुझे मालूम है तीन महीने बाद, और तीन महीने बाद मैं उधर ट्रांसफर कर दूँगा, मेरा टेंशन खत्म। क्या मुझे प्रॉफिट होगा? यस, कोई रोक ही नहीं सकता। आएगा डॉलर, हमने डॉलर खरीदेंगे 59.60 के और इधर बेच देंगे 60.6। एक्चुअल में रेट यह है, इसको बोलते हैं इंटर बैंक रेट, और इंटर बैंक रेट और इसको बोलते हैं कस्टमर रेट। तो जब खरीदेगा बैंक, ये वाला बैंक कस्टमर से खरीदेगा तो और कम में खरीदेगा, ठीक है। हाँ, दूसरी बैंक से मैंने forward कवर कर रखा है, बिल्कुल सही। On the same day you also covered हो गया सर। हाउएवर ऑन पाँच मई, सर पाँच मार्च, मार्च के लिए किया था आपने कॉन्ट्रैक्ट, यस। कब के लिए किया था? पाँच मार्च के लिए, नहीं पाँच मार्च को किया था तीन महीने के लिए, पाँच मार्च को किया था तीन महीने के लिए, मतलब अप्रैल मई जून। However on fifth May your customer comes to you and request extension of contract, पाँच जुलाई को के लिए एक्सटेंड कर दीजिए। अब हमें मंथ वंथ से मतलब नहीं है क्योंकि सब दे रखा है आपके लिए, ठीक है, ओके, और ये दे रखा है, ठीक है सर। हमने पाँच मार्च को किए थे तीन महीने के लिए, तो हमारी जो ड्यू डेट है वो है पाँच जून, पाँच जून, ठीक है। ये रेट कब का है सर? ये रेट है पाँच मई का। हमें पाँच मई का रेट नहीं चाहिए, हमें काटना है तो कब का रेट चाहिए? पाँच जून, ओके। और पाँच जून का रेट दिया है, और क्या ये इंटर बैंक रेट है? यस, अगर मार्जिन नीचे दिया है तो ये इंटर बैंक रेट है, ठीक है। अब समझना ठीक से, अब, अब इंपॉर्टेंट है प्लीज। वैसे अब क्या करते हैं सर? हम कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करते, मतलब इससे खरीदते और फिर वापस हम इसी को बेच देते। कितने में? आंसर चाहिए, कितने में बेच देते सर? पाँच जून वाला रेट, क्योंकि ये रेट भी कब का है? पाँच जून का, तो दूसरा रेट भी तो पाँच जून का। जल्दी से बोलो कितना रेट सर? जो इंटर बैंक का रेट है ना, कौन सा वाला आएगा? स्पॉट आएगा कि पाँच जून आएगा? सर पाँच जून वाला आएगा। कौन सा सर? ये क्या कर रहे थे सर? बैंक खरीद रहा था तो बैंक वापस बेचेगा 59.2425।
plus margin. Sir तो ये आ गया fifty nine point three one one seven या एट ले लो। इसको राउंडेड ऑफ करके कोई बता सकता है क्या? Three one two five. Akshay सुनो, अक्षय का डाउट है, मैं एक बार इसको रफ कर रहा हूँ, बात को समझना। ओके, बैंक ने पचास हजार डॉलर खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया, कौन सी डेट को किया? पाँच मार्च को। कितने पीरियड के लिए? तीन महीने के लिए। तो मार्च से गिन लेते हैं, अप्रैल, मई, जून। तो सर पाँच जून के लिए बुक किया, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है वो तो एक महीने पहले हो रहा है। कब रेट कब कैंसिल हो रहा है? पाँच मई को। मुझे दोनों ही रेट जून का चाहिए। ये रेट कब का है? जून का। तो दूसरा रेट भी किसका होना चाहिए? जून का। बिफोर मैच्योरिटी है, बिल्कुल सही। जो रेट आया था 59.3118, उसको राउंडेड ऑफ करोगे तो कितना आ जाएगा? 59.3125। ये सही है कि गलत है? राउंडेड ऑफ मैंने गलत किया कि सही किया, मुझे इतना बता। अच्छा, मेरा गलत आंसर आया है क्या? 59.2425 plus point one, fifty nine point three zero one seven. मेरा गलत था, इसको राउंडेड ऑफ करोगे तो 59.3025।
ये स्पॉट नहीं है, लैंग्वेज है। केविन का कहना है सर जून का स्पॉट कैसे पता लग गया? स्पॉट नहीं है, लैंग्वेज ऐसी लिखी जाती है। ये जून का स्पॉट नहीं है, जून का forward है, ठीक है। ये एक्चुअल में forward रेट ही, बस स्पॉट शब्द यूज किया जाता है। एक्चुअल में ये स्पॉट नहीं है, ये forward है। Okay sir, fifty nine point three zero two five, okay. Fifty nine point six में खरीद रहे हो, fifty nine point three zero two five में बेच रहे हो। सर बुक में तो राउंडेड ऑफ नहीं किया है, कोई दिक्कत नहीं, पर हमको करना है अच्छा, क्योंकि आपका जो एएफएम का मॉड्यूल आया है ना उसमें राउंडेड ऑफ किया है। जब भी ये चार में तो आपको करना है। न्यू स्कीम के हिसाब से मैं जो बता रहा हूँ ना वो सब, सब सोच समझ के बता रहा हूँ कब करना। अच्छा ये वाला कितना लिया है? फिफ्टी, ये कोई बताएगा बुक में ये कितना लिया है? Fifty nine point two four two five plus point one percent, fifty nine point three three zero two five ही आएगा हंड्रेड परसेंट। ठीक है, चलो डिफरेंस निकाले। यस सर, इन दोनों का डिफरेंस बताइए क्या हो रहा। मैं प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ नहीं जा रहा हूं, अभी मुझे समझाना था ना इसलिए। सर फिफ्टी नाइन पॉइंट सिक्स में खरीदेगा, फिफ्टी नाइन सर लॉस है बैंक को, कस्टमर को गेन है शायद, गेन fifty nine point six minus fifty nine point three point two nine seven five into dollar पचास हजार rupees one four eight seven five. New forward rate निकाल सकते हो कि एक बार न्यू forward रेट मतलब सर जुलाई का, यस बैंक खरीदने वाला था तो वापस खरीदेगा, और किस रेट पे खरीदेगा? Fifty nine point six three double zero new forward rate.
Fifty nine point six three double zero minus point one percent, fifty nine point five seven zero four. Rounded off करके बता सकते हो क्या? Five seven double zero, five seven double zero. ठीक है सर, हो तो गए हैं क्वेश्चन, इसमें क्या खास बात थी? कुछ खास बात नहीं थी। बहुत सारे बच्चों को ये जो कवर कर रखा ना, इस पे ऑब्जेक्शन आता, तो ये क्या किया है? अब मेरी बात समझो, मैं क्या कहना चाहता हूं, सुनना ध्यान से। यस सर, सुनोगे। इधर का ये इसने कैंसिल कर दिया, मानता हूं इसने कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया, पर मैंने भी तो बैंक से कॉन्ट्रैक्ट करके रखा था, बेचूँगा। मैं क्या सोचा, मैं इस कस्टमर के चक्कर में मैंने कहा उधर से आएगा और इधर मैं दे दूँगा, इससे भी मैंने कॉन्ट्रैक्ट बुक कर लिया था दूसरी बैंक से, इस भाई साहब ने तो कैंसिल कर दिया, मैं क्या करूँ? उधर से आया ही नहीं तो मैं करूँ क्या? मैं बैंक हूँ, बैंक बीच वाला बैंक, ये आता तो मैं उधर देता, कॉन्ट्रैक्ट बुक था ना यार मेरा। अब इधर ये भाई साहब ने तो कैंसिल कर दिया, कस्टमर ने कैंसिल कर दिया, तो मैं क्या करूँ इस बैंक के साथ, मुझे भी तो कुछ करना पड़ेगा। ओके सर, तो फिर ये वाली बैंक आएगी, ये वाली बैंक ये कहेगी कि प्लीज आप भी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करो ना यार, भाई आप, आप मेरे लिए कस्टमर हो, आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कीजिए, मैं आपसे खरीद रही थी तो अब मैं आपको बेचूँगी, बेचूँगी, और किस रेट पे बेचूँगी, बस उसी दिन का रेट देख लेना आपको फाइनली। किस रेट पर बेचूँगी सर, कौन सा वाला रेट है सर? ये रेट था पांच जून का, तो पांच जून का rate fifty nine point two four two four, two four two five.
ठीक है, हालाँकि हम लोगों को इसके विषय में कभी पूछा नहीं जाता है, ठीक है, तो इधर का हमको टेंशन नहीं लेना है, हमको इधर का काम करना है। बच्चे बोलते हैं ना सर इधर का क्या होगा, इधर का बेटे रिवर्स ट्रांजैक्शन हो जाएगा। इस बैंक को क्या लॉस हो सकता है? लॉस हो ही नहीं सकता, इस बैंक को लॉस हो ही नहीं सकता। बात समझने की कोशिश करो, क्योंकि जब रिवर्स होगा तो जो यहाँ से रिवर्स होगा उससे ज्यादा यहाँ रिवर्स होगा। आज रात में गहराई से सोचना, आपको बात समझ में आएगी। ठीक है सर, हमको इधर का कुछ नहीं करना होता, कुछ नहीं। अगर आपने कवर कर रखा है तो आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो फाइनल आंसर जो था वो था हमारा 14875 और 59.57। आ, क्योंकि इंटर बैंक है, इंटर बैंक, इंटर बैंक में मार्जिन एडजस्टमेंट नहीं होगा। बैंक टू बैंक ट्रांजैक्शन है तो मार्जिन एडजस्टमेंट नहीं होगा, बैंक टू बैंक ट्रांजैक्शन है। अच्छा चल जाएगा। बुक में जो है वो क्यों, क्यों अलग है, क्योंकि उन्होंने, आप ही तो बता रहे थे 59.3000 लिया है, उन्होंने गलत ले रखा है, इसलिए उनका आंसर कुछ और आ रहा है। ठीक है, बुक में भी आंसर गलत हो सकते हैं, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। ओके, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, पक्का ना सर? पक्का। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, आंसर चाहिए बेटे इसका आंसर। आप चाहो तो सर कैलकुलेटर में हो जाएगा, मैं भी जानता हूँ कैलकुलेटर में। Suppose you are a bank export customer, export, और उसने सेल कर कॉन्ट्रैक्ट है विथ your bank, और कितने में 62, तो सर ये सेलिंग रेट हो गया। सर ये जो क्वेश्चन है ये कौन सी बुक का, ये आपके एएफएम की मॉड्यूल का क्वेश्चन है, एएफएम के मॉड्यूल का क्वेश्चन है। तो बैंक बेचेगा 62.52 और कितने पीरियड का कॉन्ट्रैक्ट है, 2 महीने का, और आपने कवर करके रखा है, ये आपके काम नहीं आएगा, कवर करके रखा है, इस पे ध्यान मत देना, ठीक है। और ड्यू डेट को ही कैंसिल हो रहा तो सर स्पॉट से कैंसिल कर देंगे, ओके, तो स्पॉट से कैंसिल हो जाएगा।
और मार्जिन भी है क्या? मार्जिन भी है, तो sixty two point six eight double zero minus zero point one zero percent. सुनो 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 सुनो, पढ़ने में गलती हो गई है, एक्सपोर्ट है, पढ़ते पढ़ते जल्दबाजी का मतलब है ये बस। Suppose you are a banker and one of your export customer, तो बैंक क्या कर रहा होगा? हाँ हाँ गलती हो गई, गलती हो गई, गलती हो गई, गलती हो गई, ठीक है, एक्सपोर्ट कस्टमर। तो सर बैंक एक्सपोर्ट कर रहा है, एक्सपोर्ट कस्टमर है तो बैंक उससे डॉलर खरीदता होगा ना। यस, मैंने पूरा पढ़ा नहीं था। And has book dollar forward sell contract for two month with you, बोला भी है कि कस्टमर ने आपको डॉलर बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया। तो सर यार गलत है, पहला रेट आएगा कौन सा? बाइंग रेट, जो ये रेट दिया है ये रेट है बाइंग रेट, ठीक है, ओके ओके बाइंग रेट। और कवर जो किया ये हमारे काम का नहीं है। ड्यू डेट में कैंसिल हो रहा तो उसको काटने के लिए अपोजिट रेट कौन सा आएगा सर? सेलिंग रेट, ठीक है, और मार्जिन एडजस्ट कर लेंगे। तो सर sixty two point seven two double zero plus क्या कर देंगे हम? मार्जिन पॉइंट वन जीरो परसेंट, ठीक है, ठीक है, बाइंग रेट है ऑलरेडी, ऑलरेडी बाइंग रेट है, उसको काटोगे तो इसके लिए क्या जाएगा? सेलिंग रेट, ठीक है सर। तो sixty two point seven two plus point one percent, तो सर ये आ गया sixty two point seven eight two seven, rounded off करके कितना जाएगा? Sixty two point seven eight two five, ठीक।
हाँ हाँ जी, आपको हमेशा राउंडेड ऑफ करना है, अगर ऐसे रेट दिया तो राउंडेड ऑफ करना है। और सर ये क्वेश्चन किसका है? ये क्वेश्चन आईसीएआई का है, ये मेरे टाइपिस्ट ने गलती नहीं किया, ये आईसीएआई का क्वेश्चन है, आईसीएआई का। क्वेश्चन में नहीं दिया तो भी आपको राउंड ऑफ करना है प्लीज। अगर ऐसे दे रखा ना फाइव टू डबल जीरो, तो प्लीज इस टॉपिक में, सिर्फ इसी टॉपिक की बात कर रहा हूँ, कैंसिलेशन, इस कैंसिलेशन में आपको राउंडेड ऑफ करना और कैसे राउंडेड ऑफ करना, ट्वेंटी फाइव फिफ्टी, ठीक है सर समझ में आ गया। और आईसीएआई ने रेट उल्टा दे रखा है और हमको वैसे दिया होना चाहिए था sixty two point six eight double zero ये है बिड और sixty two point seven two double zero ये है आस्क, और हमें कौन सा रेट लेना, सेलिंग, ये वाला रेट लेना है। ओके तो सर ये उल्टा दिया है, यस ये उल्टा दिया है, तो इसको धोखा बोल सकते हो। ओके तो कुछ था नहीं, अभी खत्म नहीं हुआ कैंसिलेशन, कल की क्लास और लगेगी, कल थोड़ी अच्छी क्लास रहेगी। आज तो बस प्रैक्टिस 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 किया है। और होमवर्क है तो एक बार देख लेना, होमवर्क है क्या यार, दो मिनट में खत्म हो जाएगा होमवर्क, कुछ था ही नहीं। और आज हम क्वेश्चन नंबर 92 पे पहुँच गए बहुत ही स्पीड से। मैं जानता हूँ अब हो गया फॉरेक्स हो गया आपका जो होना था। अब कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है कि जिसमें मुझे एग्जाम्पल की जरूरत पड़ेगी, बिल्कुल नहीं पड़ेगी। अब तो सीधा क्वेश्चन उठाऊँगा और करवाऊँगा, बस इतनी सी बात बची। ओके देख लोगे इसको। हाँ सर कुछ है क्या, हो गया ये question. Okay good night, bye bye. और प्लीज कैंसिलेशन एक बार रिवाइज कर लेना, ठीक है, गुड नाइट। इनवॉइसिंग का जो क्वेश्चन है सर, इनवॉइसिंग का क्वेश्चन नंबर 82 है, हाँ वो अभी तो नहीं हो सकता, उसका वीडियो बना के मैं अपलोड कर देता हूँ प्लीज यार, इतना, क्योंकि उसमें आधा घंटा चला जाएगा हमारा, ठीक है, वीडियो बनाकर अपलोड कर देता हूँ, जो लेक्चर डाल रहा हूँ ना उसी के बाद। Okay good evening all of you. Cancellation कर रहे थे हम लोग और कल शायद हमने हवा में क्लास किया था स्पीड से बिल्कुल, आज थोड़ा सा स्लो डाउन करेंगे।
कैंसलेशन। और कैंसलेशन में इम्पोर्ट था, इंपॉर्टेंट ये था कि यार कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है। अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होना है तो आपको रिवर्स कॉन्ट्रैक्ट लेना पड़ेगा। Deepak Mansi good evening. Okay sir, contract can, cancel करना तो रिवर्स कॉन्ट्रैक्ट लेना पड़ेगा। अब दिक-, दिक्कत यह है कि जो दूसरा वाला रेट लेते हैं, दूसरा वाला, वो दूसरा वाला रेट, अ, स्पॉट रेट से कैंसिल करना है कि forward रेट से कैंसिल करना, यही बात हुई थी। अगर सर ड्यू डेट में कैंसिल हो रहा तो स्पॉट से कट जाएगा, पर ड्यू डेट से पहले कैंसिल हो रहा है तो फिर हमको forward ले, लेना पड़ेगा। अगर एक महीने पहले कैंसिल हो रहा तो वन मंथ forward, अगर दो महीने पहले कैंसिल हो रहा तो टू मंथ forward. यहां तक हमने किया। ओके, तो चले आगे। हाँ जी निशिता गुड इवनिंग। चलो जी, और होमवर्क बना लिया था क्या? हाँ, पीरियोडिकल forward, बिल्कुल ऐसा बोल सकते हो, नया शब्द मुझे मिला, नेक्स्ट बैच में नोट्स में लिखवा दूंगा ये पीरियोडिकल forward. तो अब सुनो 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 ध्यान से, होमवर्क था कि होमवर्क नहीं था? होमवर्क था नहीं शायद, यस, सब हमने यहीं खत्म कर दिया था। ओके, आज की क्लास उतना आसान नहीं है, आज की क्लास ठीक से करना पड़ेगा क्योंकि आज मैं करवाने वाला हूं अर्ली डिलीवरी। एक्सटेंशन हो गया था, एक्सटेंशन में तो कुछ था नहीं। एक्सटेंशन में क्या था भाई, एक्सटेंड करवाना करवाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं, पहले जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको कैंसिल करो, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा उसके बाद एक्सटेंड, एक्सटेंशन कुछ होता ही नहीं है, नया कॉन्ट्रैक्ट बुक करो जब आपको चाहिए तब का। ठीक सर, तो क्वेश्चन खत्म हो गया कि नहीं? दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने रोक कर रखा था। ठीक, तो पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन बनता है 8 नंबर का, और नो डाउट आया भी एग्जाम में। सर तो कल तक जो क्वेश्चन कर रहे थे वो एग्जाम में आते थे, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन तो था नहीं, आते थे। कब आते थे? अभी अभी पहले जब माफा चलता था, माफा। और अभी अभी कौन से क्वेश्चंस आते हैं? अभी मतलब, अ, एएफएम से पहले कौन से क्वेश्चंस आते थे एक दो साल में? वो आते थे अर्ली डिलीवरी का और ऑटोमेटिक कैंसिलेशन वाले। मतलब मैंने 4 पॉइंट लिखवाया ना, फर्स्ट और सेकंड तो आता ही नहीं था, थर्ड और फोर्थ। लेकिन क्या अब फर्स्ट और सेकंड जो करवाया, कल जो क्लास किया, क्या वो इंपॉर्टेंट हो गया? यस, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 93 रीड कर रहे हैं हम क्वेश्चन।
A bank entered into a forward purchase contract. कल मैं कंफ्यूज हो गया था इसमें, ठीक है सर। बैंक परचेस करने वाला, इसमें कोई की बात नहीं। ओके, तो कोई कस्टमर होगा और ये बैंक होगी और ये क्या करूँगा बोल रहा है सर, बैंक परचेस करेगी। परचेस कितना डॉलर? डॉलर नहीं है भाई सर, ये एसएफ है, ठीक है। अच्छे से करना इस क्वेश्चन को। एसएफ वन लाख कितने में खरीदने की बात हो गई? Thirty two point four triple zero. कितने रेट की बात सर? पच्चीस अप्रैल है due date. And covered itself for same delivery in the local interbank market, और खुद को कवर कर रखा। कवर का मतलब समझ में आता है ना, ये बैंक जो यहाँ से आएगा वो किसी और को बेचने की बात किया था, पर मैंने कहा कि कवर हमारे काम का नहीं है, अभी काम नहीं आएगा। कवर का यूज होगा अर्ली डिलीवरी में और ओवर ड्यू forward Contract मतलब कैंसिलेशन। सर अभी इसका, अभी इसका कोई यूज नहीं, ठीक है। हावेवर ऑन 25 मार्च, 25 अप्रैल का ड्यू डेट है, उससे एक महीने पहले, ठीक, एक महीने पहले याद रखना, Exporter sought for cancellation of the contract, cancel करने की बात हो रही है, as the tenor of bill is changed, ठीक है। अब भाई साहब सुनो, उन्होंने रेट क्या दे रखा सिंगापुर, सर ये कौन सा रेट है बैंक के लिए? बैंक के लिए बाइंग रेट है, बाइंग मतलब सर बैंक खरीद रहा है, तो अपोजिट कौन सा रेट लेना पड़ेगा सर? बैंक के लिए सेलिंग रेट लेना पड़ेगा कि बैंक कितने में बेचेगा। ये रेट किसका है? रुपीस पर एसएफ, ठीक है। बोले सिंगापुर मार्केट में एसएफ का रेट दिया है अगेंस्ट डॉलर। दिक्कत यह है रुपीस और एसएफ का रेट सीधा नहीं दिया, अभी तक क्वेश्चन में सीधा दिया होता था, अभी सीधा नहीं दिया। बोले एक तो ये रेट है, ये रेट दिया एसएफ पर डॉलर, कहाँ का रेट दे रखा है? Singapore market, okay. और, और यूएस डॉलर का भी रेट दे रखा और का, क्या दे रखा है? रुपीस पर डॉलर। और मुझे बैंक के लिए सेलिंग रेट निकालना पड़ेगा और कौन सा निकालना पड़ेगा? रुपीस पर एसएफ। इट मीन्स अगर कस्टमर एसएफ खरीदता, बेच रहा है, वापस क्या कर रहा है? कस्टमर खरीदता तो एसएफ कितने में खरीदता, बिल्कुल ध्यान से समझना।
सर कस्टमर बेचने वाला था, यस कस्टमर बेचने वाला था एसएफ, यस। Contract कैंसिल करना तो वापस ये क्या करेगा, परचेस। तो वो परचेस वाला रेट निकालना, मतलब बैंक के एंगल से सेलिंग रेट निकालना है, ठीक। तो मैं कह रहा हूं अगर कस्टमर एसएफ खरीदता रुपया देकर तो कितने में खरीदता एक महीने बाद। सर कस्टमर के पास कौन सी करेंसी है, रुपीस। मतलब सर ये वाला रेट कैसे निकलेगा, ये बेटे क्रॉस रेट के ही थ्रू निकलेगा। तो मेरा पहला क्वेश्चन समझ रहे हो आप, अगर कस्टमर वापस एसएफ खरीदता एसएफ तो कितने में खरीदता। कस्टमर के पास करेंसी है रुपीस, तो रुपीस से क्या खरीदता, डॉलर, और डॉलर से क्या खरीदता, एसएफ। रुपीस से डॉलर, डॉलर से एसएफ। पहली बात कैंसिल करना है, कैंसिल। तो बस इतना बता दो, कैंसिल करने के लिए स्पॉट यूज किया जाएगा कि वन मंथ forward. पहले ये, पहले वन बाय वन हो जाए। कैंसिल करने के लिए स्पॉट यूज करोगे कि वन मंथ forward, आंसर चाहिए मुझे। कैंसिल कब हो रहा है, ड्यू डेट में कैंसिल हो रहा है कि एक महीने पहले? एक महीने पहले, एक महीने पहले, ओके, तो ये वाला आ जाएगा। तो सर यहां भी स्पॉट कौन सा जाएगा, ये मार्च है तो ये कौन सा जाएगा, अप्रैल, ठीक। फिर से बोलो, दीपक का कहना है सर एक्सपोर्ट हुआ, सुनो दीपक का क्या कहना है, एक्सपोर्ट हुआ तो बैंक एसएफ खरीद रहा है। हाँ दीपक बिल्कुल सही बोल रहा है, बैंक एसएफ खरीद रहा है तो ये बाइंग रेट हो गया, पर उसको काटने के लिए तो सेलिंग रेट है ना, बैंक एसएफ कितने में बेचेगा, आप समझने की कोशिश करो। मुझे बैंक का एसएफ बेचने का रेट निकालना है, तो वो तो मुझे इस एंगल से सोचना पड़ेगा ना कि यार मैं भी तो कैंसिल कर रहा हूं, कस्टमर कैंसिल कर रहा ना, तो कस्टमर ने किस चीज का Contract किया था सर, एसएफ बेचने का, तो अपोजिट Contract कौन सा होगा सर, एसएफ खरीदने का, तो वो रेट निकालना पड़ेगा ना यार। और कस्टमर के, मैं फिर से बोल रहा हूं, मुझे कौन सा रेट निकालना है, एसएफ खरीदने का अपोजिट रेट निकालना पड़ेगा ना यार काटने के लिए। तो ये वाला, ये वाला लोग, सबसे पहला क्वेश्चन फर्स्ट, जल्दी से आंसर देना। कस्टमर के पास रुपया है, सॉरी रुपया है, पहले डॉलर खरीदेगा, डॉलर से फिर एसएफ खरीदेगा, रेट बोलो रेट। कस्टमर रुपया देकर डॉलर खरीदेगा, फिर डॉलर देकर एसएफ खरीदेगा, रेट चाहिए।
Forty nine point four two double zero, बिल्कुल सही मानसी, बिल्कुल सही आंसर दिया है, forty nine point four two double zero. दीपक का भी सही आंसर है, मानसी का भी, प्रशांत का भी। बस एक दिक्कत है मुझे आप लोगों से, आपको आपने forty nine point four two double zero लेने की वजह क्या है? मैं होता तो forty nine point four four five five और ये क्या करता, प्लस कर देता, मैं तो ऐसे निकालता। वाओ, मानसी ने आंसर चेंज कर दिया, गुड। Forty nine point four four, अच्छा दूसरा वाला आंसर दे रखी। बस मुझे, मुझे जरा सलाह देना, आपने, आपने क्या किया, फोर्टी नाइन ये वाला लिया है ना, और point four two double zero ये वाला, ऐसा कब किया था हम लोगों ने? तो ऐसा कभी किया नहीं। हे भगवान, मैं तो ऐसा करता था forty nine point four four five five और उसमें प्लस कर देता था, स्वैप है असेंडिंग ऑर्डर में तो प्लस कर देता था, पता नहीं ऐसा शॉर्टकट मार कैसे लिया यार। <laughs> दीपक का कहना सर पॉइंट लिखा है ना, तो पॉइंट लिखा है तो हम ये वाला, तो भाई स्वैप में तो पॉइंट ही ले के बाद लेते हो ना, स्वैप में भूल गए हो आप लोग, स्वैप में तो हम पॉइंट के बाद ही ले लेते थे। Calculation of calculation of one month selling rate of bank, one month selling rate of मतलब वन मंथ forward रेट, ठीक है। It means rupees per SF buying rate of bank नहीं ऑफ कस्टमर। बैंक बेचेगा तो कस्टमर खरीदेगा। मतलब सर मतलब ये है कि कस्टमर, बाकी तो समझ में आ गया यार, और क्यों पैराग्राफ बढ़ाऊं। ओके, तो first customer buy dollar at one month forward rate rupees per dollar. अब यहाँ दिक्कत ये आ रही है कि आप लोगों का ये कहना है कि सर होना चाहिए था 49, तो ये ले लेते हैं हम लोग 49.4200, पर आईसीएआई ऐसा नहीं किया है। आईसीएआई वही किया है जो उसे करना चाहिए था, जो आज तक होते आया है। 49.4455 लिया है और इसको माना है स्वैप और इसमें ऐड कर दिया है 0.4200। ठीक है, अल्टरनेटिव आप कर सकते हो पर नंबर नहीं मिलेगा। ठीक है, 49.4455। कभी भी ना यार इसको हम रिप्लेस तो करते नहीं है, रिप्लेस बस यही वाला करते, बिड और आस्क वाला, पर इससे इसको रिप्लेस नहीं करते जनरली, आज तक नहीं किया कभी ऐसा। Plus one month swap 0.4200, तो सब 49.44, 4455 plus 0.4200, 49.8655। अब बेचोगे तो मार्जिन क्या हो जाएगा, प्लस 0.1%।
Forty nine point eight six five five plus point one percent है, sorry forty nine point nine one five four, this is rupees पर डॉलर। हाँ दीपक, मैंने ठीक कर लिया, point one percent. Okay sir, तो अब भाई कस्टमर ने क्या किया, कस्टमर ने अब क्या खरीद लिया सर, उसने अब डॉलर खरीद लिया। अब डॉलर खरीद के यहाँ पहुंचोगे और ये क्या है सर, अब यहाँ रेट कौन सा आएगा जरा बताओगे। अब हमको एसएफ खरीदना है, अब हमको एसएफ खरीदना है तो रेट कौन सा आएगा, 1.5150। राउंडेड ऑफ करना है, करना है, लेकिन लास्ट में जब रेट निकलेगा ना तब लास्ट में किया जाएगा राउंडेड ऑफ। सही बोल रहे हो सादाब, 100%, पर अभी हमारा रेट फाइनल नहीं हुआ। एक बार फाइनल हमें रुपीस पर एसएफ को काटना है ना, हमको तो इस रेट को काटना है, तब हम लास्ट में राउंडेड ऑफ करेंगे। पहले क्रॉस रेट निकल जाएगा उसके बाद। ओके, अभी क्या करें, after that customer buy SF one month forward it, और हमें दिया एसएफ पर डॉलर 1.5150, सही है, ये वाला रेट आएगा 1.5150, बैंक डॉलर खरीदेगा 1.5150। तो बस क्रॉस रेट निकाल लेते हैं। एक रेट जो है वो ये निकल गया रुपीस पर डॉलर। सर रुपीस पर डॉलर निकल गया था, कितना निकला था वो उधर लिखा ना, मैं कॉपी कर रहा हूँ, 49.9154, 49.9154, और एक निकला है एसएफ पर डॉलर 1.5150, और मुझे क्या निकालना है रुपीस पर एसएफ। आराम से काम हो जाएगा। क्रॉस रेट निकालना आता है आपको, रुपीस पर डॉलर दिया है, एसएफ पर डॉलर दिया है, तो सर रुपीस ऊपर होना चाहिए, रुपीस ऊपर ही है तो सीधा लिखेंगे और सर एस एफ नीचे होना चाहिए, एस एफ ऊपर है तो सर वन से डिवाइड होगा। तो forty nine point nine one five four divide one point five one five zero, तो सर ये आ गया rupees thirty two point nine four seven four, seven five ही ले लेते, इसको क्या राउंडेड ऑफ करोगे। ठीक। अच्छा, दीपक का कहना है कि सर सुनो सुनो सुनो, आप इस बार अपने मन की नहीं कर सकते। हाँ मतलब सर आप क्या समझ रहे हो, इधर मार्जिन प्लस किए, एग्री सर, यहां से तो मार्जिन माइनस होना चाहिए, यहां से तो मार्जिन माइनस होना चाहिए। दीपक सादाब, यहां क्या लिखा है सर? इंटरबैंक रेट, ओके, यहां कहीं इंटरबैंक रेट से लिखा है क्या? बस क्वेश्चन बस इतना सा, यहां तो साफ-साफ लिखा है इंटरबैंक रेट, क्या यहां इंटरबैंक रेट्स लिखा है? नहीं। तो आप लॉ पढ़ना जानते हो, अगर यहां दिया है तो इसका दूसरा मतलब क्या है? ओके, अगर यहां दिया स्पेसिफिकली, मतलब वो क्या बताना चाहता है कि ये भैया मा-, वो वाला रेट है, कस्टमर रेट है, ठीक। हे भगवान सर इतनी चीजें कैसे याद रहेगा। ठीक है, अब करते हैं, हमसे मांगा क्या गया है, हमने तो पूछा नहीं। सर हमें कैंसिलेशन चार्जेस चाहिए था, तो बस कैंसिलेशन चार्जेस अब निकाल लेते हैं। Cancellation चार्जेस, बैंक का ओरिजिनल किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट था सर? सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट, तो सेलिंग रेट, और सेलिंग रेट क्या था बैंक का? नहीं यार सर, बाइंग रेट था बैंक।
ओरिजिनल बाइंग रेट था शायद, ओरिजिनल बाइंग रेट था, बताना चाहिए था, आपने बताया नहीं सर। ओरिजिनल था बाइंग रेट बैंक का, और क्या था thirty two point four triple zero. ठीक है, उसको काटोगे तो कौन सा सेलिंग रेट जो आपने कैलकुलेट किया, और वो किया rupees thirty two point nine four seven five. तो बताओ इस बार कस्टमर को प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस? लॉस ही होगा तभी तो वो कैंसिलेशन चार्ज मांग रहा है। Loss to customer point five four seven five into contract size S F one lakh. जो आया उसको आप लॉस भी बोल सकते हो या उसको कैंसिलेशन चार्जेस भी बोल सकते हो। Five four seven five zero, that's it. Sir question, question अच्छा था ना, टाइम कैसे लग जाता क्वेश्चन में यार, आधा घंटा लग ही जाता, हम कितने भी धीरे करें कितने भी जल्दी करें। ओके, जो खास बात थी वो खास बात थी ये, ठीक है सर। हाँ, क्रॉस रेट वाला पॉइंट्स था। आ, स-, एक ये पूछा जा रहा था किसी बच्चे का कि सर ये स्पॉट अप्रैल, स्पॉट मई, स्पॉट जून, ये है क्या चीज? स्पॉट अप्रैल, स्पॉट मई, स्पॉट जून, ये क्या चीज है? ये स्पॉट अप्रैल मतलब सर कब का? अप्रैल, अप्रैल में कब का? ये मई है, कब का? ये जून, स्पॉट शब्द लिखा हुआ है, ये क्या चक्कर है बस सर बताओ। वैसे तो क्वेश्चन खत्म हो गया, मेरे पास जगह भी नहीं है यहाँ लिखने को, इधर बताता हूँ।
दो टाइप के forward Contract होते हैं। हाँ जी सुनो सुनो, दो टाइप के forward Contract. एक होता है फिक्स्ड forward Contract, एक होता है option forward Contract. Sir option forward Contract, ये तो ऑप्शन Contract सुना था, forward Contract सुना, दोनों को मिलाकर होता है ऑप्शन forward Contract. वाह सर बताओगे इसमें क्या होता है? सुनो, अगर ये लिखा रहता वन मंथ forward, सुनोगे बच्चों प्लीज ध्यान से, अगर ये लिखा रहता वन, जैसे ये लिखा one month forward, sir one month forward का मतलब बिल्कुल सिंपल है कि अगर 25, आज की डेट कौन सी है सर, आज की डेट है 25 मार्च, तो ये रेट हुआ 25 अप्रैल का, ठीक, ओके, इसको बोलते हैं फिक्स्ड forward Contract. और सर इसका मतलब, इसका मतलब आज की डेट है 25 मार्च और आपको वन मंथ के लिए forward रेट लेना है तो आप अप्रैल वाला ले सकते हो। इसका मतलब अप्रैल की 25 तारीख, अप्रैल, आज की डेट कौन सी थी, 25 मार्च, तो 25 अप्रैल आपको अप्रैल में चाहिए ना, बोले अप्रैल, और अगर मुझे 3 अप्रैल तो यही वाला रेट, मतलब मैं उस डिलीवरी अप्रैल में कभी भी ले सकता हूं। सुनना मेरे ऑप्शन पर डिपेंड करता है। सर फिर से बोलो, फिर से बोलो, समझ। मैं कह रहा हूं ये जो दिख रहा है ना, इसका नाम होता है फिक्स्ड forward Contract. सर इसका मतलब आपको जो डिलीवरी मिलेगी एसएफ की या डॉलर की या जो भी करेंसी की, वो ठीक 25 मार्च है तो 25 अप्रैल को ही मिलेगी। और अगर मैंने ऐसा वाला लिखा है शब्द, इसका मतलब होता है ऑप्शन forward Contract. इसका मतलब आपने ये Contract बुक किया तो आप 1 अप्रैल को भी ले सकते हो, 2 अप्रैल को भी ले सकते हो, 25 अप्रैल को भी ले सकते हो, 30 अप्रैल को भी ले सकते हो, इस तरह से काम होता है। तो सर अभी यहाँ कब लिया, 25 अप्रैल, तो सर क्या फर्क पड़ता? फर्क नहीं पड़ता, बस आप लैंग्वेज समझने की कोशिश करो। अगर स्पॉट में लिखा है, हाँ अमेरिकन ऑप्शन और यूरोपियन ऑप्शन जैसा हो गया सर, मतलब ये, ये यूरोपियन ऑप्शन, ये, ये अमेरिकन ऑप्शन, कभी भी आप जाके ले सकते हो। This is option forward Contract. Sir यहाँ कोई जरूरत है कि जरूरत नहीं है, ऐसे टाइम पास कर रहा था, 5 मिनट था मेरे पास तो मैं सोचा चलो बता देता हूँ।
ठीक है, चले आगे। हाँ जी ठीक है सर, आगे चलते हैं। कुछ विशेष बात आपने बताया नहीं, बस इसमें गलती क्या हो सकती थी, इस क्वेश्चन में क्या गलती हो सकती थी जो आप सब बच्चों ने किया। हम कर सकते थे, एक ही गलती हो सकती थी, हम गलती ये कर सकते थे कि हम ले लेते 49.4200। पहली गलती नंबर वन, ये जो बोल रहा हूं ना क्वेश्चन में लिख लिया करो कि यार ये गलती हमसे हो सकती है, सभी से होती है, ऐसा नहीं कि आपसे या मुझसे, सभी से होती है। और सर दूसरी गलती बोलो, दूसरी गलती ये होती है कि दूसरी गलती के दूसरा डाउट आएगा, हंड्रेड परसेंट डाउट्स आएगा। और सर क्या डाउट आएगा जरा बताओगे कि सर यहां आपने मार्जिन लिया पर यहां मार्जिन क्यों नहीं लिया, ये डाउट आएगा आपको। और मैं बाद में आप डाउट पूछोगे मैं रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा, इसलिए प्लीज कहीं लिख लेना कि यहाँ अंडरलाइन ये इंटरबैंक रेट है और ये इंटरबैंक रेट नहीं है, इसलिए इसमें मार्जिन हमने एडजस्ट नहीं किया। ये दो चीजें आपको पूछेगा, बाद में प्रॉब्लम आएगी। ओके सर, नहीं आएगी, वो अभी ऐसा लगता है, बाद में मैं जानता हूं ना सब भूल जाओगे। ओके आगे चल रहे हैं। Question number 94, question number 94। अगर मैं कहूं कैंसलेशन का सबसे अच्छा क्वेश्चन, कैंसलेशन का सबसे अच्छा क्वेश्चन, और एग्जाम में भी आया था मई 2012 में, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हालांकि थोड़ी सी गलतियां गलतियां हो सकती है पर क्वेश्चन बहुत अच्छा है। ठीक है सर, एक बार पढ़ते हैं। यस, एनपीएन कंपनी इंपोर्ट किया है गुड्स, इंपोर्ट किया है और कितने का, डॉलर सात लाख का। ठीक है, इंपोर्ट किया है तो डॉलर का पेमेंट करना है। The amount is payable after three month, तो ठीक है भाई, कोई दिक्कत की बात, इंपोर्ट किया है तो डॉलर पेबल है, और डॉलर कब पेबल है, डॉलर पेबल है सर सात लाख, और कितने महीने बाद है, तीन महीने बाद, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके साथ उसने एक्सपोर्ट भी किया है चार लाख पचास हजार का, मतलब सर डॉलर आने वाला है, यस, और ये आने वाला है टू मंथ में, सर आने वाला भी है, यस, कितना, टू मंथ में। मेरा पहला क्वेश्चन, क्या नेटिंग हो सकता है? <clears throat> क्या नेटिंग हो सकता है? सबसे पहला क्वेश्चन, नेटिंग सुना है ना आपने, नेटिंग हो सकता है?
ये जाने वाला है तीन महीने में, ये आने वाला है दो महीने में। नेटिंग किया जा सकता है कि नहीं हो सकता? नेटिंग की एक ही एक ही सिचुएशन है, जब दोनों एक ही टाइम का तभी आप नेट कर सकते हो, नहीं तो नेट नहीं कर सकते, नहीं हो सकता सर। दो अलग अलग है, ये थ्री मंथ है, ये टू मंथ है, नेटिंग नहीं हो सकता। ठीक है सर, पीरियड सेम होना चाहिए। और जो आने वाला है, जो आने वाला है उसके लिए ऑलरेडी forward Contract ले चुके हैं 48.90 में, thank God. इसका उसने forward Contract कर चुके हैं और किस रेट पे किए, रुपीस पर डॉलर 48.90। ठीक है, इसका तो ले चुके हैं। The market rate for rupee and dollar दे रखा, स्पॉट दिया, टू मंथ और थ्री मंथ दिया। ठीक है, the company want to cover the risk and it has two option as under to cover payable in the forward contract. वो बोल रहा है भाई ये बताइए रिस्क क्या बताना है, बोले कैश फ्लो बताए, वो सीधे कैश फ्लो मांग रहा है कि जो पेबल है अगर उसको भी हम forward Contract कर दे तो नेट कैश फ्लो कितना आएगा। नेट तीन महीने बाद की बात कर रहा हूं, क्लियरिटी के साथ लिखा नहीं है। ये दूसरा ऑप्शन भी पढ़ ले कि सर दूसरा भी पढ़ते तब ज्यादा मजा आएगा। यस, दूसरा ध्यान से पढ़ना, मजा आएगा। To lag the receivable by one month, मतलब सर जो देने वाला है ना चार लाख पचास हजार डॉलर, हम कहेंगे रुक जा भाई एक महीने बाद देना, हम उसको लैग कर रहे हैं। अच्छा सर एक महीने हमने कहा आप एक महीने देरी से देना, कोई दिक्कत नहीं है, और cover the risk only for the net amount. अगर हम इसको एक महीना लेट कर दे तो कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं, तो फिर दोनों तीन तीन महीने का हो जाएगा, फिर तो नेट कर सकते हैं ना। हाँ सर फिर नेट कर सकते हैं। तो बोले इसको आप एक महीना और डिले करवा दीजिए, करवा सकते हो। अब सामने वाले से मैं बोल रहा हूं थोड़ा आराम से पैसे देना तो वो तो खुश हो जाएगा। तो चार लाख पचास हजार जो आएगा वो कब आएगा? तीन महीने में। यस, अब तो नेट हो सकता है। हाँ, तो बोले आप पैसा भी करवा दीजिए। No interest for delay the receivable is earn. साफ साफ बात है कि आप सामने वाले को रिक्वेस्ट कर रहे हो कि प्लीज यार एक महीने बाद देना, हम आपसे इंटरेस्ट भी लेंगे, तो वो तो पागल कहेगा आपको, बोले कोई इंटरेस्ट नहीं, आप डिले करवा रहे हो इस पे कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। ठीक है, evaluate both the cost of rupees fund is twelve percent, पता नहीं है क्या दिया है, बताइए कौन सा ऑप्शन अच्छा है। हाँ जी, मेरे ख्याल से क्वेश्चन ये वाला, ये वाला पार्ट मुश्किल है, ये समझ में आ गया होगा आपको।
चलो अल्टीमेटली सर हमको क्या निकालना है, हमको कैश फ्लो निकालना है। और कब निकालना है? तीन महीने बाद। हमें ये देखना है तीन महीने बाद। पहला, कुछ मत करो भाई, इसके लिए forward कवर करो, बात खत्म। और देखो कि तीन महीने बाद कैश फ्लो क्या होगा। दूसरा, इसको लैग करवा दीजिए और फिर देखिए कि तीन महीने बाद क्या होगा। That's it, और कुछ नहीं करना। तो सबसे पहले सर हम ये वाला कर लेते, मतलब forward कवर कर लेते पेबल के लिए भी, और देखते क्या होगा। यस सर, आपके फेवरेट क्वेश्चन से एक है। हाँ जी, मेरा favourite question option number one, take forward cover for payable. और सर रिसीवेबल के लिए, रिसीवेबल के लिए ऑलरेडी बुक्ड है तो बात ही खत्म। ओके, तो सर जो आएगा पेबल है तो buy dollar at three month forward rate, कोई दिक्कत? रेट क्या आएगा थ्री मंथ forward रेट, जल्दी से बोलो। स्पॉट दिया है सर, रेट निकाल ही लो ना sir. Three month forward rate आएगा ना? हाँ थ्री मंथ forward बोलो, थ्री मंथ forward रेट क्या आएगा, जल्दी से आंसर चाहिए मुझे। सर हम बैंक डॉलर बेचेगा, यस बेचेगा bank dollar, rate forty nine point. दीपक अभी अभी पिछले क्वेश्चन में जस्ट बताया था आपने, जस्ट बताया था पिछले क्वेश्चन, 48.45 ना यार। हे भगवान, अभी तो पिछले क्वेश्चन में बोले थे आपने कि सर 48 है और पॉइंट के बाद आप ये ले लेना, तो 48.45 ले लेना, अभी तो बोला था यार, हद हो गई, क्या कर रहे हो। अभी दो मिनट पहले आप ही ने मुझे सलाह दिया और फिर आप ही बदल गए। 48.45 आए। चलो कोई बात नहीं। सर आईसीएआई ने क्या किया है, इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, जरा बताओ। सॉल्यूशन तो आपके सामने है, और सॉल्यूशन में क्या दिख रहा होगा, चेक करो चेक करो चेक करो, अभी चेक करो।
आईसीएआई क्या किया है? आईसीएआई किया है 48.45, गलत है। अ, सादाब चाहे स्वैप हो ना हो, एक रूल्स रखेंगे, दैट्स इट। और रूल्स सिंपल है, असेंडिंग है तो प्लस होगा, डिसेंडिंग हो तो माइनस होगा, बस और कुछ नहीं। इट मीन्स, इट मीन्स ये गलत है 48.45। हम क्या करेंगे जो आपने किया था, इट मीन्स 48.70 प्लस 0.45, तो हम करेंगे 48.70 प्लस 0.45, हम लिखेंगे 49.15, दैट्स इट। ठीक है, 49.15 फाइनल है। सर क्या हुआ था वैसे जब ये क्वेश्चन आया था? हाँ, तो सजेस्टेड में क्या लिखा था? 48.45 लिखा था। बवाल मच गया, बच्चे बोलते यार ये क्या कर रहे हो भाई, 48.45 कहाँ, पहली बार 48। फिर आईसीएआई ने अपनी गलती को सुधार लिया, और अगर इसी क्वेश्चन के सॉल्यूशन में लास्ट में एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, अगर ठीक से लिखोगे, उसने कहा भाई अल्टरनेटिव आप इसे प्लस कर सकते हो। उसने अपनी गलती एक्सेप्ट किया कि ठीक है, वो अपना जस्टिफिकेशन के लिए बहुत सारी बातें बोला, लेकिन लास्ट में लिख दिया कि अल्टरनेटिव आंसर पॉसिबल है और हम वही करेंगे जो अल्टरनेटिव है। ठीक, ओके। ये सारी चीजें मैं क्यों बता रहा हूं आपको, क्योंकि यार आज नहीं तो कल इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन आपके सामने है और फिर वो लगना चाहिए कि हाँ जी ऐसे हमने ऐसे किया, इंस्टीट्यूट ने ऐसे ऐसे किया था करके। ठीक है, 49.15। तो सर 3440, इतने ही आ रहा ना, 3440 5000, बिल्कुल सही। और सर वो जो आ रहा है रिसीवेबल वो तो 2 महीने में आ रहा है, यस, साढ़े चार लाख डॉलर बेचोगे, बेचोगे तो पैसा आएगा। रेट बताओ जल्दी से, रेट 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 जल्दी से जल्दी से। चार लाख पचास, सॉरी, चार लाख पचास हजार डॉलर बेचोगे तो पैसा आएगा। रेट कौन सा लेना है?
Forty eight point nine zero, forty eight point nine zero. जोश जोश में क्या होता है मालूम है? हाँ सर समझ गए, जैसे निशांत ने किया। तो जोश जोश में क्या होता है पता है, हम 48 और ऐसा कुछ कर देते हैं, लेकिन सच्चाई ये नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट तो ऑलरेडी बुक है। ओके, तो ऐसा, ऐसा नहीं कि मैं निशांत के लिए बोल रहा हूँ, गलतियाँ होती है, ठीक है। नहीं निशांत नहीं, टू मंथ वाला नहीं आएगा, ऑलरेडी बुकड है, ऑलरेडी बुकड है, ठीक है सर। मेरा क्वेश्चन बस इतना सा है कि तीन महीने के अंत में, तीन महीने के अंत, अंत में लास्ट में मेरे पास कितना नेट कैश आउटफ्लो जाएगा, नेट कैश आउटफ्लो। सर ये तीन महीने के बाद जा रहा है, यस, थ्री मंथ के एंड में, और ये सर टू मंथ के एंड में आ रहा है, तो इस पैसे को करोगे क्या एक महीने? ये पैसा तो आ रहा, कब आ रहा है ये पैसा जरा बताओगे? सर ये पैसा आ रहा है टू मंथ के एंड में, और ये कब जाएगा? थ्री मंथ के एंड में। इसमें से ये माइनस करना पॉसिबल ही नहीं है। आप कैसे कर सकते हो? एक कैश फ्लो है थ्री मंथ का, एक कैश फ्लो है टू मंथ का, तो ये वाला जो कैश फ्लो है इसको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। यस, इन्वेस्ट, तभी तो रेट दिया बारह परसेंट। तो सर बारह परसेंट यहाँ क्यों चिपकाया, इधर भी तो लिख देता तो क्या गुना होता, ये तो दिक्कत है। इंटरेस्ट वन मंथ का। Two two double zero five zero. अब तो काम हो सकता है सर, इसमें से ये भी माइनस होगा, ये भी माइनस होगा। यस, नेट निकाल रहा हूं मैं।
तो कितना आ गया? One two one seven nine nine five zero, one two one seven nine nine five zero. Sir हमारा आंसर बुक के आंसर से मैच होगा? बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या लेकर कर रखा है? 48 पॉइंट। अगर वैसे ही करोगे जैसा इन्होंने कर रखा है तो फिर तो मैच हो जाएगा आंसर। अगर आप रेट ऐसा ले लो 48.45 तो आंसर मैच हो जाएगा फिर। मतलब सर अगर हम यहाँ 48.45 लिखोगे तो फिर आंसर आईसीएआई के आंसर से मैच हो जाएगा, पर हम वो सेकंड अल्टरनेटिव कर रहे हैं। ठीक ठीक, ओके। तो ये हो गया एक, one two one seven nine nine five zero, बिल्कुल सही प्रशांत। अब काम क्या करना है सर, अब लैग करके देखते हैं, ये वाला इसको वन मंथ लैग कर देते हैं। Yes, lag the receivable by one month, option number two. कितने मंथ से लैग करना है सर? वन मंथ से लैग करना है। अच्छा एक बात बताओ, एक बात सुनो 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 बच्चों, बस एक, एक कॉन्सेप्ट पर ध्यान देना, कॉन्सेप्ट पर ध्यान देना भी। क्या forward Contract ऑलरेडी टेकन है? हाँ, 48.90 पर। अगर हम इस बंदे से बोले कि आप दो महीने में नहीं तीन महीने में पेमेंट करोगे, तीन महीने में, उसकी वजह से क्या होगा? अगर इससे कहूँ कि तीन महीने में, तीन महीने में कैंसिल, तीन महीने बाद कैंसिल करना पड़ेगा, तो इस मोस्ट इंपॉर्टेंट। और क्या कैंसिलेशन चार्जेस भी लगेगा? यस, ये forward Contract कैंसिल करना पड़ेगा और कैंसिलेशन चार्जेस लगेगा। तो सबसे पहले कैंसिलेशन चार्जेस निकालोगे, सबसे पहले काम होगा कैंसिल। सर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट वो बाद में सोचेंगे, सबसे पहले कैंसिलेशन चार्जेस।
सबसे पहले कैंसिलेशन चार्जेस लगेगा कि नहीं लगेगा, बस मुझसे इतना बताओ, लगेगा ना सर? ओके, तो सबसे पहले कैंसिलेशन चार्जेस, Cancellation charges. दीपक शब्द लिखा forward contract is already taken, लिखा हुआ है forward contract is already taken, आप ले चुके हैं forward Contract, ठीक है, ओके। तो सर वो एक्सपोर्ट हो रहा था, मतलब बैंक डॉलर खरीद रहा था, यस। तो पहला रेट आएगा बाइंग रेट, और बाइंग रेट ऑलरेडी टेकन है 48.90 पे, बैंक ने डॉलर खरीद लूँगा ऐसा करके बोला था। इसको काटने के लिए सेलिंग रेट, रेट कौन सा आएगा बस इतना बता देना, रेट क्या आएगा, जल्दी से आंसर चाहिए। 49, 48.70 प्लस 30, सही, 49, बिल्कुल सही। और सर आईसीएआई क्या लिया होगा, 48.30 लिया होगा आईसीएआई, 48.30, ठीक, okay sir. Loss to customer 48.90 minus 49, 0.10, Contract size साढ़े चार लाख, फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। Book forward contract for net payable आने वाला कितना था? साढ़े सात लाख आने वाला था, जाएगा कितना? चार पचास। तो नेट पेबल कितना आ गया? सात लाख माइनस चार पचास कितना होता भाई? दो पचास। At three month forward rate हम डॉलर बैंक डॉलर बेचेगा forty eight point seven zero plus four forty five, forty nine point one five. तो उस हिसाब से सीधा कैश आउटफ्लो निकालो। डॉलर ढाई lakh into forty nine point one five, one double two eight seven five zero. और एक चीज किया जाएगा cancellation charges, Forty five thousand total. One two double three two five hundred. ठीक है, तो टोटल आ रहा one two double three two five double zero, और यहाँ कितना आ रहा था वन टू वन। तो सर ये अच्छा है, मतलब forward कवर ले लीजिए, option number one is better. Due to lower cash outflows. Nishant opportunity cost किसकी बात कर रहा है? निशांत का कहना सर आप अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को इग्नोर कर दिए, कौन सा वाला अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, बस इतना बताओ। दो टाइप का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, अब सुनना ध्यान से, अब सुनोगे बच्चों का <clears throat> doubts है तो हो जाए, यहीं डिस्कस हो जाए, टेंशन खत्म। पहला अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ये हो सकता है कि निशांत का ये कहना है कि सर जो दो लाख पचास हजार डॉलर आने वाला था दो महीने में, सुनना ध्यान से, पहला जो दो लाख पचास हजार आने वाला था डॉलर दो महीने में, उसको हम डिले कर रहे हैं, और डिले कर रहे हैं तो इंटरेस्ट का नुकसान हो रहा है, और इंटरेस्ट का नुकसान हो रहा है तो हमको यहाँ लेना चाहिए। आप एक ही चीज को दो दो जगह ले, नहीं ले सकते। जब आपने इंटरेस्ट यहाँ ले लिया है double two double two double zero five zero, जब यहाँ प्लस कर दिया है इसमें, तो आप यहाँ से माइनस नहीं कर सकते। मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था बुक्स का कि मेरी फीस है, किसी और की फीस है, मैं बुक्स फ्री में दे रहा हूँ, वो उनको बुक्स खरीदना पड़ेगा। तो याद करो आप एक ही चीज को एक जगह प्लस और एक जगह माइनस नहीं कर सकते। ये मैंने करवाया था कहीं ना कहीं, आपको करवाया था या किसी और बैच में, मुझे इतना याद नहीं है, बहुत सारी क्लासेस चलती है।
पर मैंने आपको ये बात करवा बताया था कि मेरी फीस है सात हजार और बुक्स का दो हजार, इस तरह से बताया था, नहीं पता नहीं। पर एक रूल्स है कि आप एक ही चीज को दो जगह, हाँ बताया था, मतलब आप ही के बैच में बताया हूँ, हम्म, याद आया, हाँ तो फिर तो बताया होगा। एक ही चीज को आप दो जगह नहीं कर सकते, एक जगह प्लस भी कर रहे हो, दूसरी जगह माइनस भी कर रहे हो। अच्छा हाँ, दूसरा जो बच्चों का डाउट है वो डाउट क्या है सुनो, दूसरा, दूसरा सुनना, दूसरा अच्छा है। उनका कहना सर कैंसिलेशन कर रहा है, यस, पैंतालीस हजार रुपया, फोर्टी फाइव थाउजेंड हमको कैंसिलेशन चार्जेस देना पड़ेगा, यस। ये कैंसिलेशन चार्जेस कब देना पड़ेगा, ये कैंसिलेशन चार्जेस कब देना पड़ेगा और कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कब हो रहा है। दूसरा बच्चों का कहना ये फोर्टी फाइव थाउजेंड जो कैंसिलेशन चार्जेस है ये कब जा रहा है हमारे जेब से। यहाँ है, यहाँ से ये है तीन महीने और ये है दो महीने और ये है आज। यहाँ डॉलर आने वाला था, यहाँ डॉलर जाने वाला है और यहाँ कॉन्ट्रैक्ट आपने कैंसिल कर दिया। तो कैंसिलेशन चार्जेस अगर आज जा रहा है तो हमारे जेब से जा रहा है, अगर हमारे जेब से जा रहा है तो यार उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आना चाहिए। जेब से जा रहा है तो फिर तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आना चाहिए। यस, कैंसिलेशन चार्जेस यहाँ जा रहा है तो उस हिसाब से अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आना चाहिए, ऐसा कहना है बच्चों का। ठीक है, ये लेना चाहिए था, मेरे हिसाब से भी लेना चाहिए था, आईसीएआई ने नहीं लिया, इस पर नहीं लिया है, ये लेना चाहिए था। तो फिर बहुत सारी चीजें, बहुत सारी बुक्स वुक्स पढ़ने के बाद ये जो कैंसिलेशन चार्जेस है ये बैंक किससे वसूल करता है, कस्टमर से। ठीक है, कितना, फोर्टी फाइव थाउजेंड। सवाल है कब, अब सुनोगे ध्यान से, सवाल है कब वसूल करता है। कस्टमर कहता है भाई साहब बैंक मेरे पास अभी पैसा नहीं है, क्या करूं। सवाल बस इतना है ना, कब वसूल करता है फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो फिर बहुत सारी किताबों में लिखा हुआ है कि जिस दिन कैंसिल होता है जनरली उस दिन है, पर वो बैंक और कस्टमर के ऊपर डिपेंड करता है, वो ईएमआई में भी वसूल कर सकते हैं। क्या बात कर रहे हो सर, पढ़ोगे तो बात है नहीं हमारे काम की चीज ज्यादा, तो हम उस लॉ पर क्यों जाए। लीगल में क्या है, कैंसिलेशन चार्जेस जो है ये वसूल कब किया जाता है, ये डिले भी कर सकता है बैंक, बैंक और कस्टमर पर डिपेंड करता है। हालाँकि ये सही वजह नहीं है, मेरे ख्याल से लेना चाहिए था, क्योंकि हम यही मान के क्वेश्चन बना रहे हैं कि जिस दिन कैंसिल हुआ उस दिन कैंसिलेशन चार्जेस तो लेना चाहिए था, नहीं लिया इंस्टीट्यूट ने। ठीक है, ओके।
ठीक है सर, तो इस पे अब क्या प्रॉब्लम हो सकती है, मेरे ख्याल से कुछ है नहीं है। क्वेश्चन सिंपल था पर क्वेश्चन अच्छा था, क्वेश्चन अच्छा था। ठीक है, चले आगे। यस सर, आठ बज गए हैं और मुझे एक कॉन्सेप्ट करवाना है। अर्ली डिलीवरी, ठीक है, अब सुनना ध्यान से। अर्ली डिलीवरी का मतलब क्या है सर? ड्यू डेट से पहले। यहाँ मैं एग्जाम्पल एग्जाम्पल करवाने के बिल्कुल चक्कर में नहीं हूँ। क्वेश्चन उठा रहा है और क्वेश्चन में घुस के पढ़ेंगे कि यार क्या चीज है। सर मजा आएगा। यस, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, क्वेश्चन से समझेंगे कि क्या है। एग्जाम में आया है नवंबर 2018 में, पेज नंबर 144। अब आपका साथ चाहिए भाई, क्योंकि आज अर्ली डिलीवरी और ये यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, आजकल यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। ठीक है सर, बिल्कुल ध्यान से काम करना पड़ेगा, ध्यान से सारी चीजें। पढ़ाई के रूल अप्लीकेबल होता है foreign exchange dealer association of India, RBI की गाइडलाइन है अर्ली डिलीवरी पे। तो एक बार समझने की कोशिश करते हैं क्या चक्कर है। ठीक है सर, पढ़ रहा हूं ऑन, इसी से कॉन्सेप्ट डिस्कस करूंगा है ना क्वेश्चन से। On 19 January bank A entered into forward contract with a customer for forward sale of dollar seven thousand. ये कस्टमर, ठीक है, ये है बैंक। सर बनाना है क्या? इतने प्यार से बना रहा हूं ना मैं, तो समझ जाओ कि बहुत बड़ा खेल होने वाला है। प्लीज बना लेना, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आएगा, कुछ भी नहीं। ओके सर, ये बैंक, ये कस्टमर और ये bank. Bank A entered into forward contract with a customer for forward sale. Sir bank बेचने वाला है, बैंक बेचने वाला है। ओके, कितना?
डॉलर सेवन थाउजेंड। और कौन सी डेट को बात हो गई है, किस डेट के लिए? बीस मार्च। बीस मार्च को बात हुई है। किस रेट पर? 46.67 के साथ। ठीक है, ओके। 20 मार्च को सात हजार डॉलर बैंक कस्टमर को बेच देगा, ये बात हो चुकी है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। On the same day it covered its position buying forward from the market due on 19 March at the cover करके रखा है, तो कवर करते तो किससे करते हैं सर? दूसरी बैंक से। इस बैंक ने कहा कि कस्टमर हम आपको बेच देंगे डॉलर 46.6 20 मार्च को, पर जब बेचेंगे तो यार कहीं से खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेते, टेंशन खत्म, इधर से आएगा इधर दे देंगे। ओके, तो इन्होंने इस बैंक से बात कर लिया कि हम आपसे खरीदेंगे और कब खरीदेंगे, कितने में खरीदेंगे, तो बोले हम आपसे खरीदेंगे कितने में, 46.655। और कौन सी डेट में खरीदेंगे, तो सर खरीदोगे आप 19 मार्च को, एक दिन पहले खरीद रहे हैं, मतलब लगभग 20 मार्च ही समझ लो। ओके, ये बात समझ में आई। क्या इसका टेंशन खत्म हो चुका है? यस, पूरी तरह से खत्म। क्या होगा, ये आएगा, ये इसको देगा, इधर से लेगा, इसको दे देगा, बात ही खत्म हो जाएगी। ओके, ऑन 19 फेब, 19 फेब, मतलब सर एक महीने पहले, यस, 19 फेब को कस्टमर अप्रोच किया बैंक को कि मुझे अर्ली डिलीवरी चाहिए डॉलर की। बोले मुझे डॉलर की डिलीवरी चाहिए, और कब की बात है? 19 फेब। सर यहां की बात है, 19 फेब को अर्ली डिलीवरी चाहिए। और कितने में बात हुई है? 46.67। क्या होना चाहिए जरा बताओगे, अपना दिमाग चलाकर, लॉग लीगल, मेरी बात समझना, इस पर आरबीआई की गाइडलाइन है एक्चुअली, फडाई के रूल एप्लीकेबल होते हैं, foreign exchange dealer association of India, पर वो छोड़ो, कॉमन सेंस की बात करो कि ये कस्टमर बोलता मुझे 19 फेब को चाहिए डॉलर, आप होते तो क्या, आपकी क्या एडवाइस होती, क्या होता इस सिचुएशन में? सिंपल सी बात है, इस सिचुएशन में क्या करते अगर हम कॉमन सेंस यूज करें तो क्या करते सर? हम कहते हैं भाई कस्टमर कस्टमर आपने कॉन्ट्रैक्ट कब के लिए बुक किया था? सर बोले हमने बुक किया था 20 मार्च के लिए, पर आप एक महीने पहले आ गए। हाँ तो सुनो यार ये सब मत बताओ। हाँ बिल्कुल सही, हम कहते सुनो इसको कैंसिल करो, कैंसिल करो, कैंसिलेशन चार्जेस दे दो। अब आपको चाहिए क्या डॉलर? बोले हाँ चाहिए, तो आप ले लो, खत्म बात। बिल्कुल एक्स्ट्रा चार्ज ले लेते, क्या कैंसिल कर देते? आपका पहले 20 तारीख का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करते हैं, यस 20 तारीख का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करोगे, बोले कर दिए, अब क्या, अब बोले अब क्या चाहिए, बोलो, बोले अब मुझे डॉलर चाहिए, तो बोले ठीक है सात हजार डॉलर यहाँ का जो भी स्पॉट रेट होगा उस पर ले जा लो, खत्म, खत्म कहानी। आप अ-, अभी खरीदिए और जो भी रेट होगा उसके हिसाब से, मतलब जो भी रेट होगा दिया रहेगा उसके हिसाब से हम बेच देंगे। ऐसा ही करते, पहले ऐसा ही होता था, पर बहुत पहले फिर गाइड जो आरबीआई का foreign exchange dealer association of India FDAI rules change हुए, अब समझना, और बड़ा जबरदस्त रूल्स चेंज हुआ, और यहाँ से फिर आने लगे क्वेश्चन। अब क्या रूल्स है? इन्होंने कहा, फडाई ने कहा कि सुनो भाई, अगर क-, ये रूल्स सिर्फ यहीं लगेगा, सुनना पड़ेगा ध्यान से, यहाँ कॉमन सेंस नहीं चलेगा। बोले कस्टमर अगर पहले भी आ जाता है तो भी आपको जितने में बात हुई थी उतने में डॉलर देना पड़ेगा, दैट्स इट। ओहो, अगर कस्टमर पहले आ जाता है डिलीवरी के लिए तो बोले फिर आप जितने में बुकिंग हुई थी उतने में डॉलर देना पड़ेगा, बस बात खत्म। ओके, ये बैंक बोले दूँ कहाँ से? बोले कहाँ से मतलब? बोले ये भाई साहब, बोले ये इसके साथ तो कुछ है नहीं है, ये बोलता आना तो तीन महीने बाद, यहाँ हमारे साथ कोई कैंसिलेशन कोई अर्ली डिलीवरी नहीं चलेगी, बैंक से बैंक का कोई कैंसिलेशन अर्ली डिलीवरी वगैरह नहीं, कस्टमर के साथ होगा, कस्टमर के पास तो पहले चाहिए ना उसको डॉलर एक्स। ओके सर, पहले आने वाला है कि देना है sir? Bank enter forward contract with customer, sell करने का, इसको तो पहले बेचना है, ठीक है। अब क्या करें, इस भाई साहब को डॉलर कहाँ से दे? सर खरीदना पड़ेगा, किसको? बैंक को खरीदना पड़ेगा, किससे? दूसरी बैंक से। सर और एक बैंक बनाओगे कि हाँ, और कोई रास्ता बचा नहीं, और कोई रास्ता नहीं बचा, इसको देना है। इस बैंक ने तो इससे कवर करके रखा था, पर अब इसको इस बैंक से खरीदना पड़ेगा, क्योंकि इस ये एक महीने पहले आ गए, इसके पास कुछ नहीं है, तो यहाँ से खरीदना पड़ेगा। यस, बैंक खुद खरीदेगा मार्केट से।
सोच समझ के बोलना किस रेट पर। स्पॉट दूसरी बैंक से खरीदेंगे, किस रेट पर? स्पॉट बिल्कुल सही। रेट कौन सा आएगा? रेट कौन सा आएगा? स्पॉट तो आएगा, बिल्कुल सही, स्पॉट आएगा हंड्रेड परसेंट। क्वेश्चन स्पॉट वाला नहीं है, क्वेश्चन है बिड आएगा कि आस्क आएगा, ये वाला आएगा कि ये वाला आएगा? निशिता का कहना forty six point five eight double zero, दीपक का भी वही आंसर है। वाह, मोनालिसा सेम आंसर। सुनील, वाह, सब सब समझदार हो गए यार बच्चे। वाह, पिछली बैच से तो बहुत अच्छे बच्चे हैं यार। Forty six point five eight double zero. पिछली बैच में बच्चे क्या बोल रहे थे मालूम है? सर ये बैंक खरीद रही है और खरीदने का रेट बिड रेट। हाँ प्रशांत, वही तो बात है, खरीदने का रेट तो बिड रेट होता है ना, बैंक खरीद रही है तो ये रेट होना चाहिए। प्रशांत का भी ये कहना सर बैंक तो खरीद रही है तो बिड रेट होना चाहिए। अच्छा मिटा दिया यार, गलत बात। Forty six point five seven two five होना चाहिए, ये कहना था, क्योंकि खरीदने का रेट है। पर दूसरे एंगल से सोचो, सर ये बैंक बेच रही है तो सेलिंग रेट होना चाहिए, तो हे भगवान कौन सा ले, forty six point five seven two five ले या forty six point five eight double zero ले? हाँ गरज किसकी, ये शब्द याद आया, गरज किसकी है सर, गरज तो इसकी है, तो ये कस्टमर हुआ, जिसकी गरज वो कस्टमर। हाँ कवर डील में किया था, ठीक है, टेंशन खत्म। ओके, तो यहाँ से डॉलर खरीदेगा और यहाँ बेच देगा। अभी भी एक समस्या है सर, क्या समस्या, अब क्या समस्या है? ये भाई साहब आएगा, कब का कॉन्ट्रैक्ट था सर? 20 मार्च का, 19-20 मार्च का, ठीक है। 19 मार्च को और एक टेंशन है इसको, मालूम है कौन सा टेंशन है, पता है? हाँ सर, ये तो अभी हम करेंगे काम, जो भी होगा देखा जाएगा। 19 मार्च को और एक टेंशन है, पता है कौन सा? हाँ सर कौन सा? ये बैंक आके खड़ी हो जाएगी, बोले कहाँ हो आप? ये वाली बैंक, सर नामकरण करो, ये वो बहुत ज्यादा दिक्कत हुई, ये ए, ये बी और ये सी, ठीक है, नाम लिखना जरूरी नहीं है। अब ये वाली बैंक है कि कहाँ हो आप बैंक बी, 19 मार्च की बात हो गई थी, ये आ गए हम 19 मार्च को और हम आपको डॉलर देंगे। अब इसका फिर टेंशन खड़ा हो गया, वो जो डॉलर आएगा इधर से, कहीं डॉलर का रेट उस दिन क्या हो गया क्या नहीं पता नहीं, उसको भी तो कुछ करना पड़ेगा। बोलो क्या करे?
सर इस बैंक से बात करते वापस, किस बात? बोले हम इससे बात करते कि मेरे पास ना आने वाला है डॉलर 19 मार्च को, तो प्लीज एक महीने बाद क्या आप मुझसे वापस खरीद सकते हो? मेरे पास तो आने वाला डॉलर, तो क्या आप वापस खरीद सकते हो? क्योंकि मैं, मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। सर सेल करेंगे, सेल किस पे करेंगे? वन मंथ forward. कौन सा रेट, कौन सा रेट सेल कर देंगे? किस रेट पर? रेट चाहिए 46.3550, बिल्कुल सही, forty six point, forty six point three five five zero. इसको मालूम है एफएक्स स्वैप बोलती, स्वैप कर लिया आपने, इसको क्या बोला जाता है? FX swap, forex swap. Sir इसी को स्वैप बोलते हैं कि हाँ भाई स्वैप बोलते हैं। इसने दो चीजें एक साथ किया, एक खरीदने का एक बेचने का, इसको बोलते हैं buy sell swap, buy sell, इसको स्वैप बोलते हैं कि इस बैंक के साथ हमने स्वैप किया, आज खरीदेंगे एक महीने बाद दे देंगे, एफएक्स स्वैप बोलते हैं। इन सब में सबसे ज्यादा मजा कौन ले रहा है? सबसे ज्यादा मजा किसको आ गया होगा बताओ? सबसे ज्यादा खुश इन सब में, ये सब जो कुछ भी हुआ जमाने भर का, इस सब में सबसे ज्यादा मजे लेने वाला कौन इंसान है? कस्टमर नहीं, बैंक से नहीं, कस्टमर। वो तो मजे ले रहा है, वो तो देख रहा है वाह मजा आ गया बिल्कुल। क्यों ये सब क्यों आया? आरबीआई की वजह से। और कस्टमर बहुत खुश, बोले करो जो करना, मेरा तो टेंशन खत्म, मुझे तो 46.67 के हिसाब से मिल गया। अब आई आरबीआई बीच में, और सुनो आरबीआई क्या बोलती है। आरबीआई बोलती है कि सुनो कस्टमर, सुनो भाई, सुन लो मेरी बात, बैंक आपको डॉलर बेचेगी और जिस रेट पे बात हुई थी उस रेट पे बेचेगी, पर ये जो कहानी हुई है ना, और उसकी वजह से इस बैंक को जो भी लॉस हुआ होगा, जो भी लॉस हुआ होगा वो आपको देना पड़ेगा। हे भगवान, हाँ ये जितना भी आपने करवाया ना काम जबरदस्ती का, इसकी वजह से इसको कहीं ना कहीं नुकसान है, वो देख लेंगे हम क्या हुआ है, प्रॉफिट लॉस तो निकाल लेंगे, जितना भी लॉस हुआ है वो सब आपको देना पड़ेगा इस रेट के अलावा। हाँ अब अच्छा लगा मुझे, इसने परेशान करके रखा था।
तो चलो पहले निकालना पड़ेगा स्वैप लॉस बोलेंगे, स्वैप गेन या स्वैप लॉस, वो निकालना पड़ेगा। वो क्या क्या है वो धीरे धीरे होगा बेटे, मैं ना कॉन्सेप्ट पहले नहीं करवाया हूँ, मैं क्वेश्चन के साथ ही कॉन्सेप्ट करवा रहा हूँ, तो ऐसा लगेगा कि सर, पर अभी आप सुनते जाना बस काम। स्वैप लॉस या गेन, अब ध्यान से देखो सर, इसने खरीदा था 46.58, कित-, किसकी वजह से, इसकी वजह से, और फिर वापस बेच भी दिया, ये भी किस, इसी की वजह से, तो कितने में 46.35। तो ये जो स्वैप है इसको बोलते, ये जो किया इसने इसको बोलते हैं स्वैप, और स्वैप किया है तो इस पे स्वैप गेन या स्वैप लॉस वो निकाल रहा है। तो पहला काम करें, यस, तो पहला काम करोगे सर, क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि स्वैप लॉस निकालो, स्वैप गेन, अभी क्वेश्चन आएँगे सर, ये क्वेश्चन भी आया था लास्ट में क्या बोला वो बाद में समझा दूँगा। सबसे पहले स्वैप, ये स्वैप सर स्वैप हुआ या दिख-, लिखना पड़ेगा कि यस, स्वैप गेन और लॉस। ये स्वैप किस दिन हो रहा है सर, 19 फेब को। बैंक एंटर्स इनटू, पहले बाय फिर sell, buy sell swap in which bank buy dollar at rupees 46.5800 and sell dollar at One month forward at rupees forty six point three five double zero, three double five zero ऐसा है, ठीक है। एक बार गेन या लॉस निकल रहे हैं सर, बैंक ने खरीदा है बाय forty six point five eight double zero और फिर बैंक ने वापस सेल कर दिया कितने में, forty six point three double five zero. तो बताइए इस स्वैप से बैंक को लॉस हो रहा है कि गेन हो रहा है? बैंक को लॉस हो रहा है कि गेन हो रहा है? बैंक को स्वैप लॉस आ रहा है कि स्वैप गेन आ रहा है? सर बैंक ने खरीदा था फोर्टी से कम में, नहीं सर खरीदा है ज्यादा में, बेचा है कम में, यस लॉस, इसको बोलेंगे swap loss zero point two two five into contract size क्या था, Contract size dollar seven thousand. तो बोलो स्वैप लॉस कितना आ गया टोटल में, पंद्रह सौ पचहत्तर, पंद्रह सौ पचहत्तर। तो कस्टमर से जो लेना है लोगे, मतलब कस्टमर से हम सात हजार into forty six point six seven तो लेंगे लेंगे, और ये जो लॉस हुआ है ये भी हम कस्टमर से वसूल करेंगे पंद्रह सौ पचहत्तर। सर अगर ये ट्रांजेक्शन से, सुनोगे ध्यान से आप, अगर ये ट्रांजेक्शन से मान लो कस्टमर को लॉस, बैंक को लॉस नहीं होता, बैंक को प्रॉफिट होता, मान लो बैंक को प्रॉफिट हो जाता तो फिर क्या होता? तो फिर हम कस्टमर से बोलते सुनो कस्टमर, सुनो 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 कस्टमर, आपको हम 46.67 तो देंगे ही देंगे, साथ में हमको तो फायदा हुआ भाई आपकी वजह से, ये फायदा भी हम आपको दे देंगे। अगर गेन होता तो, लॉस हुआ तो हम कस्टमर से वसूल करेंगे, अगर गेन हो जाता तो, इस ट्रांजेक्शन की वजह से गेन होता तो क्या वो कस्टमर को पास आउट करते? मैं आपसे पूछ रहा हूं, लॉस हुआ तो कस्टमर से वसूल करते हैं। स्वैप लॉस है यार, ये बड़ी दिक्कत है। स्वैप लॉस है तो कस्टमर से वसूल करते हैं, अगर गेन हो जाता तो अगर स्वैप गेन हो जाता तो भी, तो भी कस्टमर को गेन हो जाता तो भी कस्टमर को देना पड़ता। पास आउट करना पड़ेगा, गेन होगा तो भी पास आउट करना पड़ेगा, सिंपल सी बात है, यही रूल्स है, यही रूल्स है। गेन हो जाता तो भी पास आउट करना पड़ता। ओके सर, मतलब सीधी सी बात है भाई, लॉस होगा तो आपसे वसूल करेंगे, अगर गेन हो जाता तो हम आपको दे देते, पास आउट कर देते, बात खत्म। मतलब, मतलब सुनो बैंक, आपको जितना फायदा होना था ना उतना ही फायदा होगा, बस। ठीक है सर, प्लीज हल्के में मत लेना, अगर गेन होता तो हमको पास आउट करना पड़ता कस्टमर को। सर इसका मतलब ये बात समझ में आई है। हाँ उद्धव, अभी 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 मैं पहुँचा, अभी मैंने कब कहा कि कहानी खत्म हो गई है, अभी बहुत पिक्चर बाकी है दोस्त, पिक्चर बाकी है अभी। अभी उद्धव का कहना है सर ये बैंक सी इधर से भी तो लॉस हो रहा है, इधर से भी तो कुछ होने वाला, अभी अभी आ रहा हूं ना वहां पे। बोले इसकी वजह से ट्रांजेक्शन हो रहा है, इसका क्या करोगे? मैं, मैं पहुंच रहा हूं, बस थोड़ा सा इंतजार कर लो, ठीक है।
ओके सर, ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब, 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 अब और एक दिक्कत है। हम्म, दिक्कत ये है कि ये भाई साहब और क्या बोल रहा है, सुनो सुनो, ये भाई साहब बोल क्या रहा है, ये बोल रहा है सुनो ना बैंक, अब इसका दिल क्या बोल रहा है, दिल बोले सुनो बैंक बी, मुझे और पैसे चाहिए आपसे, आप लॉस मुझसे वसूल कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं, लॉस वसूल कर लो, लेकिन एक बात बताऊँ आपको, आ, आपसे मैं डॉलर खरीद रहा था, बोले हाँ, मैं आपको पैसे कब देने वाला था, बोले 46.67 के हिसाब से, हाँ मैं आपसे डॉलर खरीद रहा था और मैं आपको पैसे देना था, और पैसे कब देने वाला था, 20 मार्च को, बोले हाँ, लेकिन पैसे तो मैं 19 फेब को दे रहा हूँ, एक महीने पहले, बोले हाँ, तो बोले इस पे इंटरेस्ट तो दे दो मुझको कम से कम, देखो ना मैं कितना अच्छा काम कर रहा हूँ, जो पैसे मुझे उन 20 मार्च को देना था रुपया, वो तो मैं आपको 19 मार्च को दे दे रहा हूँ, तो उस पर इंटरेस्ट तो लग देना चाहिए आपको, क्योंकि रेट तो वही है यार, तो प्लीज मुझे इंटरेस्ट भी दे दीजिए। तो ये भाई साहब एक महीने का इंटरेस्ट मांग रहा है, बोले आपको जो रुपया मैंने दे रहा हूँ उस पर इंटरेस्ट चाहिए। तो बैंक भी बोल रही है सुनो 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 मेरी बात, आपने मुझे जो पैसा दिया है ना, मैंने कोई जेब में नहीं रखा है, उस पैसे को मैंने यूज किया है, बदले में आपको कुछ दिया ना। बोले क्या दिया आपने, बोले डॉलर। तो वो डॉलर फ्री में नहीं आया मेरे पास, वो डॉलर तो मैंने यहाँ से खरीद के दिया है। समझने की कोशिश करो, मतलब नो डाउट एक महीने पहले पैसा आ गया मेरे पास, पर पैसा मेरे पास थोड़ी ना भाई, वो तो मैंने किसी और को दे दिया, इसको दे दिया। तो हमको क्या निकालना है मालूम है सर, हमें कैश फ्लो निकालना है। यस, कैश फ्लो निकालना है कि इस दिन 19 फेब को कितना पैसा मेरे पास आया और मेरे पास से कितना पैसा गया, और फिर देखेंगे काम के, एक महीने पहले काम हो गया ना तो उस पर देखेंगे कैश फ्लो का क्या हाल है। ओके, तो नेट कैश फ्लो निकालना 19 फेब को, किसके एंगल से बात हो रही है, पूरे बैंक बी के एंगल से बात हो रही है। नेट कैश फ्लो, और कब की बात है, 19 फेब। डाउट सारे लूँगा, ऐसा नहीं है, मैं, मैंने कहा ना इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए टाइम लगता है, ऐसा नहीं है कि इजीली हो जाएगा। सर सबसे पहले पैसा आया, कैश इनफ्लो, यस, कितने में बेच रहे थे हम लोग? Forty six point six seven, three two double six nine zero. और फिर सर हमने जिसको डॉलर दिया हमने कहीं से खरीदा होगा, यस, पैसा गया भी तो हमारे पास से, कैश आउटफ्लो डॉलर सात हजार into forty six point five eight double zero, ये कितना आ रहा है? Three two six zero six zero. ठीक है, इतना पैसा आया पर इतना चला भी तो गया, तो नेट कैश इनफ्लो बचा कि नेट कैश आउटफ्लो बचा? नेट में क्या बचा? सर पैसा ज्यादा आया कि कम? सर ज्यादा पैसा आया, नेट कैश इनफ्लो छह सौ तीस रुपए। तो हमने कहा भाई हम आपको क्यों इंटरेस्ट दे, आपने एक महीने पहले पैसे दिए तो हमने पैसे खर्च भी तो हो गए, बोले 630 तो बचा ना, तो उस पर इंटरेस्ट दे दो कम से कम। क्या देना चाहिए? वो भाई साहब मान नहीं रहा, बोले 630 रुपए बचा ना, उस पर इंटरेस्ट दीजिए कम से कम। क्या इंटरेस्ट वसूल करने का तो मैं तो वसूल करता हंड्रेड परसेंट, पर क्या इंटरेस्ट देना भी पड़ेगा मुझे? अगर कुछ गड़बड़ होता सर वो इंटरेस्ट वसूल करने वाला वो भी मैं करवा दूँगा, उसकी बात नहीं है। क्या इंटरेस्ट मुझे देना पड़ेगा इस भाई साहब को? एक तो वैसे ही इन्होंने क्या तमाशा मचा कर रखा और ऊपर से बोलते इंटरेस्ट भी दे चाहिए। हाँ पढ़ लिया आप लोगों ने, सर दिया है सब इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लो और इंटरेस्ट ऑन इनफ्लो, अगर ये लाइन पढ़ लिया तो आप समझदार हो, फिर तो सब बच्चे इंटेलिजेंट है। सर कितना देना पड़ेगा? बारह परसेंट।
एक महीने का ले लो। सर सिक्स पॉइंट छह रुपए तीस पैसे के लिए परेशान कर दिया था उसने। इंटरेस्ट दो, इंटरेस्ट दो, ये लो छह रुपए तीस पैसे, और क्या चाहिए। Total amount received from customer, customer से अब हम बताओ टोटल कितना अमाउंट वसूल करेंगे। सर एक तो हमको वसूल करना है सर, पहली बात इस रेट पे बेचेंगे ये तो पैसा वसूल करेंगे कितना डॉलर, सात हजार, सात हजार into forty six point six seven, forty six point six seven, ये तो पैसा आएगा। तो सर ये वसूल हो गया three two six six nine zero, ठीक है। और सर और वसूल होगा किसके नाम से, स्वैप लॉस, इसकी वजह से स्वैप लॉस हुआ है। और स्वैप लॉस कितना हुआ था, पंद्रह सौ पचहत्तर, ये भी वसूल करेंगे। पर वो कुछ इंटरेस्ट मांग रहा था वो काट लेंगे, interest on inflow of fund.
छह रुपए तीस पैसे उसका बनता था, तो बस इतना ही वसूल करेंगे सामने वाले से। Three two nine six six nine zero तो वैसे भी बनता था, पंद्रह सौ पचहत्तर हो गया स्वैप लॉस का, माइनस छः रुपये तीस पैसे उसके इंटरेस्ट का, तो टोटल वसूल हो जाएगा rupees three two eight two five eight point seven zero. अच्छा, फ्लैट चार्ज भी है क्या? फ्लैट चार्ज होगा तो सौ रुपये ऐड कर देना, प्लस सौ रुपये फ्लैट चार्ज है शायद, मैंने देखा नहीं था, सौ रुपये फ्लैट चार्ज है। तो सर टोटल वसूल हो जाएगा three two eight three five eight, three two eight three five eight point seven zero. चलो अब डाउट्स स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। डाउट नंबर वन किसका आया था? उद्धव का। और उनका क्या कहना है सुनिए। उनका कहना है सर ये इधर आकर इधर जा रहा है ना, यहाँ से खरीदा और यहाँ बेचा। उद्धव का डाउट पहले ले लूं, वन बाई वन डाउट लेने को मैं तैयार हूं। उनका कहना है सर ये तो आपने ले लिया, ठीक है, स्वैप लॉस, लेकिन सर एक बात भूल गए आप, यहां से खरीद कर यहां आप ट्रांसफर कर रहे हो, तो सोचो इस बैंक ने 46.655 का खरीदा और 46.355 का बेचा, वो लॉस कौन वसूल करेगा? एक ये डाउट आया, ठीक, पहला डाउट। ओके, दूसरा डाउट बच्चों का क्या आता है? दूसरा डाउट ये आता है कि सर सिर्फ छह रुपए तीस पैसे क्यों वसूल किए जाएंगे इंटरेस्ट का? छह सौ तीस रुपए भी तो एक प्रकार से हमको फायदा है। क्या डाउट आता समझ रहे ना? देखो सर ये और ये तो उस हिसाब से छह सौ तीस रुपए भी तो फायदा है, तो ये छह सौ तीस रुपए भी तो सामने वाले से वसूल करेंगे, मतलब सामने वाले को ट्रांसफर कर देंगे। सिर्फ इंटरेस्ट ही क्यों ट्रांसफर हो रहा है? छह सौ तीस भी तो सामने वाले का प्रॉफिट है ना यार, आप, आपने कमाया तो प्रॉफिट ही तो है, तो वो प्रॉफिट भी ट्रांसफर कर दो सबको।
हाँ जी, पहले एक बात करने जा रहा हूँ। आपको पता है जो भी आप बोल रहे हो ये 630 रुपए की बात कर रहे हो, 630, या फिर उद्धव ने इस चीज की बात किया, भाई वो सब की सब कंसीडर हो चुका है स्वैप लॉस में। 1575 में सब चीज कंसीडर हो चुका है। चलो मैं समझा दूँ, ऐसे करना नहीं है पर सुन लो, सुन लो ध्यान से। हिसाब किताब वाली बात तो हम सीए लोग हैं, तो हमें हिसाब किताब तो आता है। हाँ सर हम तैयार हैं, चलो अब, अब हिसाब किताब की बात, पहले हिसाब किताब की बात कर लेते फिर काम करें। इसमें कुछ स्टेप नंबर है नहीं है, थियोरी वो सब लिखवा दूँगा। पहला मेरा काम है समझाने वाला है, पहले मैं समझा देता हूँ अक्षय, फिर सारी चीजें लिखवा दूँगा। आज खत्म नहीं होने वाला है ये, तो कल ओवरड्यू आएगा, उसमें और भी चीजें लिखवानी है, तो सब धीरे धीरे सारी चीजें लिखवा दूँगा। पहला मैं पहले डाउट्स डिस्कस कर रहा हूँ। पहला डाउट, किसी और एंगल से इसको सोचने की कोशिश करते हैं, ये कैसे करवाया गया जैसे इंस्टीट्यूट कहता है। अब किसी और एंगल से सोचने की कोशिश करते हैं, मुझे आपका साथ चाहिए यहाँ। यस, आप भी सीए लोग हो, मैं भी सीए हूँ, मतलब सीए बन जाओगे। चलो तो हिसाब किताब करते हैं। यस, अब ये बैंक ने जब यहाँ कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, कौन सी डेट, जो भी डेट, 19 जनवरी को, 19 जनवरी को जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ था तो बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया था और खरीदने का भी कॉन्ट्रैक्ट किया था और एक सपना देखा था। सपना किस चीज का कि यार मुझे तो प्रॉफिट हो गई होगा, कोई रोक नहीं सकता। बताओ कितने रुपए के प्रॉफिट का सपना देखा था, मुझे बता सकते हो? इसको मालूम था मेरा प्रॉफिट होगा ही होगा। बताओ कितना प्रॉफिट होने वाला था इसको। 19 जनवरी को इसको मालूम था कि यार मैंने दो कॉन्ट्रैक्ट कर रखे, कोई रोक नहीं सकता, पक्का प्रॉफिट होगा। कोई बता सकता है कितने का प्रॉफिट होता? 46.67। अगर कुछ नहीं होता, कोई अर्ली डिलीवरी वगैरह कुछ नहीं होता, तो बताओ क्या 46.67 में बेच रहा था, 46.655 में खरीद रहा था, 105 रुपए का प्रॉफिट होता। ओके, ये सब ट्रांजेक्शन करने से इस भाई साहब को सर 105 किधर लिखूं, यहाँ लिख दो सर, 105 का प्रॉफिट होता है, ये तो पक्का हो गया। ठीक है, ठीक 19 फेब को एक घटना घटी और उसके सपने टूटे। किसके सपने टूटे? बैंक बी के।
अब इसकी वजह से हुआ क्या, ये बर्बाद हो गया। अब देखो बर्बाद कैसे हुआ सर, इसकी वजह से मैं अलग-अलग एंगल से बात कर रहा हूं, बिल्कुल हिसाब किताब वाली नॉर्मल बात कर रहा है सर। इसको तो 46.67 के हिसाब से बेचना पड़ा, पर 46.58 के हिसाब से मुझे खरीदना पड़ा। तो इसकी वजह से भाई साहब इस बैंक की खुशी का ठिकाना नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इसको तो फायदा दिख रहा है। कोई बताएगा कि 19 फेब को जो घटना घटी उसकी वजह से इसका कितने का प्रॉफिट हुआ? इस बैंक का प्रॉफिट हो गया ना, इतने में बेचना पड़ेगा ही और 46.58 के हिसाब से खरीदना पड़ेगा, तो बताओ कितने का प्रॉफिट हो गया। मैं ऐसे अलग-अलग लेकर चल रहा हूं, इसको अलग लेकर चल रहा हूं, बताओगे कितने का प्रॉफिट? 46.58 से खरीदा, 46.67 से बेचा, तो 19 फेब को कितने का फायदा हो गया देखा जाए तो 630, 630 का फायदा, ठीक है, 19 फेब को 630 का फायदा हो गया, सीधी सी बात। बर्बाद कब हुआ सर? बर्बाद तो यहाँ हुआ 20 मार्च को। कितने रुपए से बर्बाद हो गया सर? इधर का तो फायदा देख लिया, अब इधर से बर्बाद हो गया सर। जब इससे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि मैं बेच दूंगा 46.3550 का, हाँ, और इसको इधर से आया 46.655, तो सर इधर तो लॉस हो गया। यस, कोई कैलकुलेट करके बताएगा ये लॉस कितने का हो रहा है? 46.655 और 46.3550, महंगे में खरीदा सस्ते में बेचा, इनटू 7000, कितने का लॉस हो रहा है? इक्कीस सौ, इक्कीस सौ का लॉस हो। और मैंने कहा मैं कस्टमर, मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। बोले क्या हो रहा है भैया, आपका क्या हिसाब किताब है, क्या प्रॉफिट क्या लॉस है? मैंने कहा मैं बता रहा हूं। मैंने कहा इक्कीस सौ रुपए का लॉस और छह सौ तीस रुपए का प्रॉफिट, तो नेट कितना हो गया 1470। मैंने कहा कस्टमर सुनो ना यार, ये जो करना है करो, एक तो मुझे 1470 ये सब घटनाओं का, यस, और जो मैं 105 रुपए कमाने वाला था वो भी, वो तो है ही नहीं है, तो वो तो देना ही पड़ेगा आपको। मतलब 105 तो और देना पड़ेगा ना आपको। मतलब यार जो मैं कमा रहा था वो तो मैं कमाऊंगा यार, उसको तो कोई रोक नहीं सकता, नहीं तो फिर मैं क्यों काम कर रहा हूं। मतलब ये सब ट्रांजेक्शन से 1470 रुपए का जो लॉस है वो तो वसूल करूंगा ही, साथ में 105 रुपए और, तो इसमें प्लस क्या करेंगे 105, 105 जो कमाने वाला था वो भी बर्बाद हो गया ना। तो बताओ टोटल मिलाकर कितना वसूल किया जाएगा, टोटल मिलाकर चौदह सौ सत्तर ये, चौदह सौ सत्तर, पंद्रह पचहत्तर। और स्वैप लॉस कितना आया था? पंद्रह पचहत्तर। मैंने कहा ना सब कुछ कवर हो गया, पंद्रह पचहत्तर ही तो आया था स्वैप लॉस। यस, ठीक है। और क्योंकि प्रॉफिट पहले हो गया था तो उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो लेना पड़ेगा आपको। प्रॉफिट जो हुआ था ये 630, ये तो 19 फेब को हुआ था, ओके, तो उसके हिसाब से हमको इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। यस सर, और एक्सप्लेन प्लीज, अभी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं, अभी क्वेश्चन है, क्वेश्चन करना जरूरी है। 15 मिनट है हमारे पास, पता नहीं हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, पर मैंने जो बताया है वैसा नहीं चलेगा एग्जाम में। एग्जाम में दो चीजें मांगेगा भाई, वो दो चीजों का मुझे कैलकुलेशन चाहिए। एक तो मांगेगा स्वैप लॉस, अगर स्वैप लॉस करना है तो स्वैप लॉस ये आएगा। कभी भी स्वैप लॉस आपको निकालना है तो ऐसे नहीं कर सकते, आपको स्वैप लॉस ऐसे ही करना पड़ेगा। ओके, और दूसरा पूछेगा इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट इस पे। ओके, और सर ये इसकी, इसकी क्या मुझे किसी भी कैलकुलेशन में इसकी जरूरत पड़ी? पहले मुझे ये बताओ, क्या किसी भी कैलकुलेशन में इस रेट की जरूरत पड़ी कि नहीं पड़ी? किसी भी कैलकुलेशन में इस रेट की जरूरत पड़ी या नहीं पड़ी? नहीं पड़ी। स्वैप लॉस ये निकल गया, हाँ सर, और इंटरेस्ट इस पे निकल गया। किसी भी कैलकुलेशन में मुझे इसकी जरूरत पड़ी ही नहीं। तो आईसीएआई बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, आने वाले क्वेश्चन में वो देगा ही नहीं। बोलते अच्छा अब करो, आने वाले क्वेश्चन में देगा ही नहीं, देगा ठीक है जरूरत नहीं है तो मैं क्यों दूँ, अब फंसोगे फिर। इसलिए मैंने कहा कि नहीं भी दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, हम मैनेज कर लेंगे। सर और बोलोगे हाँ, भले ही क्वेश्चन ना हो पर कॉन्सेप्ट पहले सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। सर मान लो अगर ये अर्ली डिलीवरी होता, ठीक, अच्छा एक बच्चे का और डाउट आया था, हाँ सर पूछो। उस बच्चे का ये कहना था सर जैसे ये कस्टमर है, हाँ कस्टमर को कैसे पता चलेगा कि इस भाई साहब ने कवर करके रखा है कि नहीं रखा है? वो तो जबरदस्ती का लूट रहा होगा कस्टमर को, बैंक वाले तो वैसे ही है, और जबरदस्ती को लूट रहा होगा तो कैसे करेगा? इस बात का क्या सबूत है कि बैंक आपने कवर करके रखा है, हमको कैसे पता? और इस बात का क्या सबूत है कि आपने स्वैप किया, हमको कहाँ मालूम है? हम तो बस आप मांगे जा रहे हो हम दिए जा रहे हैं, ऐसे थोड़ी ना होता है यार। मतलब हमको कैसे पता लगेगा कि ये हो रहा है?
तो फिर आरबीआई की गाइडलाइन है, और आरबीआई की गाइडलाइन है कि सुनो कस्टमर, ये क्या करता है क्या नहीं करता है डजेंट मैटर, ये इंपॉर्टेंट है कि अर्ली डिलीवरी हो रही है, इसका मतलब इसने कवर करके रखा होगा और इसने स्वैप किया है, ये मानना पड़ेगा। ठीक, ये मानना पड़ेगा। ठीक है जी। तो क्वेश्चन कहे या ना कहे, आपको अर्ली डिलीवरी है तो आपको ये मानना पड़ेगा कि कवर है, स्वैप है, दैट्स इट, और कुछ नहीं। बस सर आरबीआई का कहना क्या था? आरबीआई का कहना बस स्वैप किस रेट पे हो रहा है कस्टमर को कैसे पता लगेगा, बात सही है। इसके लिए तो मैं कुछ नहीं, आपको पढ़ना पड़ेगा लॉ, आरबीआई की जो फटाई रूल है ना उसको पढ़ना पड़ेगा। मैंने नहीं पढ़ा, मैं ज्यादा लॉ के चक्कर में नहीं गया, मुझे नहीं मालूम क्या पेपर लगेगा क्या नहीं लगेगा। जो जो चीजें मुझे पता थी वो वो चीजें मैंने बता दिया। तो अगली जब बैच पढ़ाऊँगा तो मैं उसमें दीपक का डाउट पूछूँगा कि सर स्वैप किस रेट पे हुआ है, कैसे पता लगेगा कस्टमर, नहीं पता। सादाब का कहना सर अर्ली डिलीवरी में सिंपल सा तो था ना यार, सीधा काट देता और नया कॉन्ट्रैक्ट बुक कर लेता, इतना सिंपल चीज को इतना टेक्निकल क्यों किया? और कॉन्सेप्चुअल कोई गलत नहीं है, आरबीआई का बिल्कुल सिंपल कहना कि भैया जैसा है कि बैंक जो आपका प्रॉफिट हो रहा था वो प्रॉफिट हो रहा है, कस्टमर जल्दी आ रहा है तो कौन सा गुनाह कर लिया, उसको जिस रेट पे मिलना था मिल रहा है। इट मीन्स ऐसा कि जल्दी आ भी जाता है कस्टमर पे तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल मत करो, जो भी अगर इसकी, इसकी वजह से आपका जो भी लॉस हो रहा है वो दे दो, बस बात खत्म। अब क्योंकि दस मिनट, दस मिनट है हमारे पास, दस मिनट है तो मैं लिखवाऊँगा कुछ नहीं, डायग्राम बनाएँगे उस क्वेश्चन का। कैंसिल, हाँ जी, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं होगा, अर्ली डिलीवरी में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं होगा, सिंपल सी बात। हाँ जी, एक क्वेश्चन है उसका सिर्फ डायग्राम बनाएँगे, सिर्फ डायग्राम बनाएँगे और उस डायग्राम से बता पाना कि क्या होगा करके, बस आज का टारगेट खत्म हो जाएगा मेरा। सर कौन सा क्वेश्चन है? सिंपल सा क्वेश्चन दे रहा हूँ, सिर्फ डायग्राम बनाकर छोड़ देना, छोड़ देना फिर तो बन जाएगा आपसे।
दोनों क्वेश्चन एक ही जैसे। दस मिनट साथ दे सकते हो ना? यस सर अब तो हम सिर्फ चित्र ही तो बनाना है यार, टाइम पास ही तो करना। ओके सर, हम तैयार। चलो, ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2020 मिस्टर गुरु, तो मिस्टर गुरु बना लो पहले। बेटे डायग्राम नहीं बनाओगे क्वेश्चन नहीं बनेगा, मैं आपको सीधी सी बात बता रहा हूं। सर ये कौन है? ये है mister Guru. Okay, mister Guru an exporter, exporter है, एक्सपोर्टर है तो क्या होता होगा यार पता है ना सर, एक्सपोर्टर है तो बैंक इससे डॉलर खरीदता होगा, डॉलर ही है ना, हाँ डॉलर खरीदता होगा, बैंक डॉलर खरीदता होगा। और कितने में खरीदता होगा? इकतीस दिसंबर 2020 की ट्रांजैक्शन है, बात हो गई है 75.40, ठीक है, ठीक है, बैंक को डॉलर बेचेगा, यहां तक बात। कौन से डेट की बात है सर? इकतीस दिसंबर की बात है, ठीक है। However at the request of 30 नवंबर को कैंसिल कर दिया, कैंसिल नहीं किया, कैंसिल करते तो बात ही खत्म। रिक्वेस्ट किया कि हमको अर्ली डिलीवरी चाहिए, और अर्ली डिलीवरी में हमने बात किया था कि हमेशा ये क्या करेगा, कवर तो करके रखेगा। सर कितने में कवर किया है? वो रेट हमारे काम का है नहीं है, कवर करके रखा। पर जो कस्टमर है वो 30 नवंबर को बोल रहा है कि यार मैं डॉलर, ये तो एक्सपोर्टर वाला क्वेश्चन है यार, वाह चाहिए था ये, मिल गया। तो बैंक डॉलर, ये बैंक को डॉलर देने वाला था 31 दिसंबर को, अब दे रहा वो 30 नवंबर को। अब बैंक करे तो क्या करे उस डॉलर को? बैंक सर दूसरी बैंक को सेल कर देगा, सेल, सेल लिखूंगा तो गड़बड़ हो जाएगा। रेट बता दो जल्दी से। जो डॉलर आएगा ये बैंक कब आ रहा है सर? 30 नवंबर को आ रहा है, तो 30 नवंबर को दूसरे बैंक को ट्रांसफर करेगा, और कुछ तो बचा नहीं है। बताओ रेट बता दो, रेट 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 चाहिए। 75.22, बिल्कुल सही।
75.22 मजा आ गया। प्रॉब्लम ये, ये कब की डील है सर? ये 31 दिसंबर की है। ये तो 31 दिसंबर को आके बोलेगा मैं भाई भाई डॉलर चाहिए, डॉलर चाहिए, किस रेट पे ये दिया नहीं है ना दे, पर ये तो डॉलर मांगेगा, क्या करे सर? एक कॉन्ट्रैक्ट करेंगे खरीदने का, किस रेट पर? सर ये बैंक बेचेगा, मतलब 75.27 प्लस 0.15 है ना, 75.27 प्लस 0.15, 75.42 बिल्कुल सही। इस स्वैप का नाम क्या है? बाई सेल स्वैप कि sell buy swap? Buy sell swap या सेल बाई स्वैप? पहले क्या हो रहा पर सर, पहले सेल हो रहा फिर बाय हो रहा, सेल बाय स्वैप। ओके ठीक है। सबसे पहला काम है, क्या कोई है जो मुझे स्वैप लॉस निकाल कर बता सकता है? स्वैप लॉस या स्वैप गेन मुझे नहीं मालूम। Sell by swap, swap gain आ रहा है कि स्वैप लॉस आ रहा है? कोई है जो मुझे सर बेच रहा है और खरीद रहा है, स्वैप लॉस आ रहा है, बेच रहा है और खरीद रहा है, 75 फाइव स्वैप लॉस आ रहा है शायद, और ट्रांजेक्शन कॉस्ट किया है डॉलर वन लाख। कोई है जो मुझे स्वैप लॉस बता सकता है? स्वैप लॉस 20,000, बिल्कुल सही, बीस हजार रुपए स्वैप लॉस। एक काम तो हो गया आपका, जो अगर बुक में चेक करोगे ना तो स्वैप लॉस दिख रहा होगा बीस हजार रुपए, एक काम हो गया बीस हजार रुपए। अब ट्रांजेक्शन हुई है एक महीने पहले, तो इंटरेस्ट की बात कर ले। हाँ सर इंटरेस्ट की बात कर ले, इंटरेस्ट की बात सोच समझ के करना सर। 75.40 खरीद रहे हैं हम लोग, एक्सपोर्ट है सर, वो डॉलर बेच रहा है, डॉलर बेच रहा है, और मैं डॉलर क्या करूंगा, जो डॉलर आया यहां बेचूंगा। स्वैप इंटरेस्ट, यहां कैश इनफ्लो आएगा, बैंक के एंगल से बताना, यहां कैश इनफ्लो आएगा कि कैश आउटफ्लो, बैंक के एंगल से बताना यहां क्या आएगा, यहां क्या आएगा, यहां सर हमको रुपया देना पड़ेगा क्या? यस, तो ये आ गया कैश आउटफ्लो। और सर यहां रुपया हम इसको बेच देंगे तो रुपया आएगा, तो कैश इनफ्लो।
पक्का ना? अब सोच, थोड़ा सा सोचना यार, आउटफ्लो इनफ्लो में कंफ्यूज मत होना। सर ये एक्सपोर्टर है, ये डॉलर बेचेगा, मैं रुपया की बात करूँगा, रुपया रुपया। सर तो मतलब यार हम इसको रुपया देंगे ना, यस रुपया देंगे, और यहाँ बेच देंगे डॉलर तो रुपया आएगा, तो रुपया कैश आउटफ्लो और कैश इनफ्लो है, तो नेट कैश आउटफ्लो आएगा शायद, नेट कैश आउटफ्लो आएगा, एक बार देख लो कितना आ रहा नेट कैश आउटफ्लो, अठारह हजार, अठारह हजार पे इंटरेस्ट लगेगा, इंटरेस्ट का रेट दिया है क्या, यस अठारह परसेंट, अठारह हजार इंटू अठारह परसेंट और तीन सौ पैंसठ दिन दिया हुआ है, तीन सौ पैंसठ दिन तो डेज में कैलकुलेट करेंगे, कब कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है, तीस नवंबर, मतलब दिसंबर के इकतीस दिन का इंटरेस्ट निकालना, थर्टी वन डेज का इंटरेस्ट, अठारह हजार पे अठारह percent into thirty one divided by three sixty five, दो सौ पचहत्तर रुपए इंटरेस्ट का हो गया, दो सौ पचहत्तर रुपए अठारह पैसे। तो सिंपल है, हो गया क्वेश्चन। सामने वाले से कितना, सामने वाले से कितना पैसा हम देंगे उसको, सामने वाले को कितना पैसा, कितना रुपया देंगे। सर एक lakh dollar into seventy five, मतलब सर पचहत्तर लाख चालीस हजार तो ये देंगे, पचहत्तर लाख चालीस हजार तो देंगे, और पर स्वैप लॉस का कितना काट लेंगे, बीस हजार रुपए, और इंटरेस्ट नेट आउटफ्लो है तो उसका काट लेंगे कितना, दो सौ पचहत्तर पॉइंट वन एट, ये भी पैसा काटेंगे और बचा हुआ उसको दे देंगे। देना है ना यार मुझे, तो पचहत्तर लाख चालीस हजार तो देना था, उसमें से स्वैप लॉस का बीस हजार काट लेंगे और दो सौ पचहत्तर पॉइंट वन एट इंटरेस्ट का काट लेंगे, बचा हुआ उसको दे देंगे, पचहत्तर लाख उन्नीस हजार दो सौ पचहत्तर, खत्म। सर लेकिन प्लीज आप ऐसे मत करवाइए क्वेश्चन, हाँ मैं जानता हूं कि मुझे ऐसे नहीं करवाना। तो इस डायग्राम को यहीं छोड़ रहा हूं। सर प्लीज खत्म करवा दो क्वेश्चन, क्वेश्चन खत्म नहीं होगा, क्वेश्चन में बहुत बड़ा खेल है, इस पॉइंट में नहीं है, इस पॉइंट में गुरु पॉइंट नंबर टू में है, और जल्दबाजी की वजह से मैं नहीं करना चाहता कुछ कि यार जल्दबाजी की वजह से। डायग्राम ये रहेगा सामने, ये क्वेश्चन भी ऐसे ही रहेगा, और फिर कल पहले ये वाला पार्ट लिखेंगे। सर अभी लिखवा तो अभी लिखवाऊँगा तो भूल जाओगे फिर, तो कल एक बार रिवीजन करके ये वाला पार्ट लिखवाऊँगा, और फिर पॉइंट नंबर टू बहुत अच्छा पॉइंट है, दिल खुश हो गया, पॉइंट नंबर टू डिस्कस करूँगा, ठीक है।
तो ओके, आज बहुत, मैं भी बहुत ज़्यादा बोल दिया हूँ, इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती जनरली। आज क्वेश्चन थोड़े मुश्किल मुश्किल थे। ओके, तो कल मिलते हैं इसी के साथ, ठीक है, bye bye, good night. Okay, good evening Akshay, good evening all of you. हम कल कोई क्वेश्चन बना रहे थे और बीच में छोड़ा था। ओके, क्या सीन था एक बार डिस्कस कर ले जल्दी से दो मिनट में और काम खत्म करें। क्वेश्चन अच्छा था इसलिए मैंने बीच में छोड़ दिया था। बैंक था, ठीक, और बैंक कस्टमर से खरीदने वाला था, मतलब कस्टमर एक्सपोर्टर है, वो डॉलर बेचने वाला था बैंक को 75.40 का 31/12 को। ठीक है, अब ये भाई साहब डॉलर लेकर 31/12 को नहीं 30 नवंबर को आ गया। अब जब 30 नवंबर को आ गया मतलब वो अर्ली डिलीवरी हो गई, तो 30 नवंबर को इससे डॉलर लेना ही पड़ेगा 75.40 का। अच्छा, हमने क्या कहा था, ये इधर से देगा तो हम इधर ट्रांसफर कर देंगे। अब 30 नवंबर को हमको डॉलर देना है, एक्सपोर्टर है ना यार ये, हाँ एक्सपोर्टर है, 30 नवंबर को डॉलर लेके लेकर करेंगे क्या, तो हमने इधर ट्रांसफर कर दिया। कब, 75.22 के हिसाब से। ठीक है सर, ये भी बात समझ में आ गई। उसके बाद क्या किया था, अब दिक्कत यह है कि यार 31 दिसंबर को ये हमसे मांगेगा दूसरी बैंक, तो फिर हमने इसी बैंक से खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया, और ये कॉन्ट्रैक्ट कौन सा था, one month, one month forward. मेरे ख्याल से ऐसा नहीं है कि स्टोरी बहुत ऐसी चीज़ है कि मुझे इसको याद दिलाने में 10-15 मिनट में बर्बाद नहीं कर सकता। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सब आपके पास लिखा हुआ है ऑलरेडी। ठीक है, ओके। पूछ रहा है एक ये ऑप्शन है और एक ये ऑप्शन है, यस, दोनों में से कौन सा अच्छा ऑप्शन है। तो पहले ये वाला खत्म करें, यस ये वाला हम खत्म करेंगे, पॉइंट नंबर वन, लिखकर काम करेंगे। इस बार लिखकर काम करना अच्छा क्वेश्चन है, आठ नंबर का क्वेश्चन आता है। अर्ली डिलीवरी, अर्ली डिलीवरी है तो कभी भी सबसे पहला स्वैप लॉस निकालना पड़ेगा। तो पहले जो बात होगी, स्वैप लॉस भी हो सकता है, गेन भी हो सकता है। तो पहले बात होगी स्वैप लॉस और गेन, कितने का गेन हो रहा है देख लेते हैं। सर बैंक बेचेगा तीस ग्यारह को और एक कॉन्ट्रैक्ट करेगा वापस खरीदने का, इसको बोला जाता है सेल बाय स्वैप। ठीक, कब की बात है ये? तीस ग्यारह की। तो यहाँ लिख ले क्या, यस, ऑन तीस ग्यारह bank enter into sell by swap in which bank sells spot 75.22 and buy 1 month forward 75.42। तो बैंक सेल कर रहे हैं 75.22 और बैंक वापस क्या कर रहा है, बाय कर रहा है 75.42। तो बैंक को क्या होगा, loss, loss to bank seventy five point seventy five point twenty thousand, Point two zero into contract size, swap loss twenty thousand. ठीक ठीक है सर, ये तो वैसे हमने कल कर लिया था, हमें जरूरत नहीं थी, पर फिर भी ठीक है। अब दूसरा काम क्या करना होता है सर, दूसरा काम हमें करना होता है इंटरेस्ट निकाल लीजिए। स्वैप लॉस या गेन निकालना पड़ेगा, उसके बाद हम इंटरेस्ट निकालेंगे। ओके, तो इंटरेस्ट ऑन कैश फ्लो, हाँ जी, बस अब जरा बता दो कैश फ्लो कौन कौन सा आएगा। ये, ये, ये तीन रेट है, कैश फ्लो कौन कौन सा आएगा, कैश फ्लो कौन कौन सा आएगा। प्रणय जो भी डिस्कशन आए मुझे पर्सनली मैसेज करेंगे, क्लास के बीच में सिर्फ और सिर्फ आंसर दोगे, ठीक है। जो भी आपको लेक्चर से रिलेटेड प्रॉब्लम है पर्सनल मुझे मैसेज करें, क्लास के बीच में डिस्टर्ब मत करें। ओके चलो जी, समझने की कोशिश करो कि मुझे बस ये बताना है कि इंटरेस्ट ऑन कैश फ्लो कौन कौन से रेट का आएगा, जल्दी से आंसर दीजिए। सर सुनो, ये जो आएगा मतलब ये अब यहाँ बात हुई थी, इसी पे दिक्कत हुई थी हमको, याद है हम जब डिस्कशन कर रहे थे यही प्रॉब्लम हुई थी। कौन सा पैसा आएगा कौन सा पैसा जाएगा जरा बताओगे? सर 75.22 पे हम बेचेंगे तो ये हो गया कैश इनफ्लो, और 75.40 ये हो गया कैश आउटफ्लोस। ओके, 42 क्यों आएगा भाई अक्षय? 42 नहीं आएगा। अब भी मैं बात कब की कर रहा हूं, 30 नवंबर की। तो 30 नवंबर को क्या हो रहा, 30 नवंबर को ये पैसा जाएगा, हम इससे डॉलर खरीदेंगे और डॉलर इधर बेचेंगे, ठीक है। 30 नवंबर नहीं आएगा, नहीं आएगा, मतलब ये 75.42 से कोई मतलब नहीं है यार, ये तो forward है, स्पॉट स्पॉट तो ये हो गया। ओके, तो Dollar one lakh into seventy five point four zero, तो seventy five lakh forty thousand, ठीक है। और सर कैश इनफ्लोस, ये जो डॉलर आया इसको बेच देंगे seventy five point two two, अच्छा दोनों के लिए लिखा seventy five point two two, तो सर ये पचहत्तर लाख बाईस हजार, seventy five lakh twenty two thousand. Net क्या होगा जरा बताओगे? नेट कैश आउटफ्लो अठारह हजार आउटफ्लो है, तो आउटफ्लो है तो यार हम इस क्या इंटरेस्ट निकालेंगे, अठारह हजार इंटू अठारह परसेंट पर एनम इंटू कितने दिन का, थर्टी वन डेज काउंट किया था मैंने, और एक साल में दिन कितना लेना था, तीन सौ पैंसठ ऐसा लिखा था ना यार, हाँ तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ दिन। तो सर अठारह हजार इंटू अठारह percent into thirty one divided by तीन सौ पैंसठ, आंसर आ रहा दो सौ पचहत्तर पॉइंट वन एट, दो सौ पचहत्तर पॉइंट वन एट। हाँ ये भी इंटरेस्ट रिसीवेबल फ्रॉम कस्टमर आएगा, बिल्कुल सही बोल रहे हो निशांत, आकाश सही हो आप। तो फाइनल यार कस्टमर को, अब सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, अब लास्ट आखिरी बात मैं कह रहा हूँ यार, कस्टमर को नेट कितना मिला भाई? इस भाई साहब ने seventy five point four zero का डॉलर बेचा, तो सर पचहत्तर चालीस मिलना चाहिए था, पचहत्तर lakh seventy five lakh forty thousand मिलना चाहिए था, फिर ठीक है, उसमें से माइनस कर देंगे स्वैप लॉस, उसमें से माइनस कर देंगे इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लो, और जो भी बचा वो नेट मिल गया। एक ऑप्शन ये, हम क्या, क्या कोशिश कर रहे हैं, हम ये, हम ये बैंक के एंगल से बात जरूर कर रहा है, पर अल्टीमेटली कस्टमर को इस ऑप्शन में फायदा है कि इस, इस ऑप्शन में फायदा है, ये डिस्कशन हो रहा है इस क्वेश्चन में, यही डिस्कशन हो रहा है। ओके, तो देखते हैं कस्टमर को कितना मिला फाइनली।
Cash inflow for exporter, sell dollar. क्या रेट था भाई? <clears throat> 75.40। सर पचहत्तर चालीस ये मिला। हाँ दीपक, इंटरेस्ट की मैं बात कर रहा हूँ ना अभी। डॉलर बेचने से पचहत्तर लाख चालीस हजार मिला, मिला, मिला। माइनस स्वैप लॉस। अब बैंक हमें इतना देती लेकिन स्वैप लॉस काट के देगी, तो स्वैप लॉस कितना हो गया सर? स्वैप लॉस कितना हुआ सर? स्वैप लॉस हुआ अठारह हजार रुपए। ये माइनस होगा, ये तो माइनस होगा ना, इसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये पैसा कस्टमर को मिलता पर ये काट लेगा, बैंक को स्वैप लॉस हो रहा ना, बैंक को स्वैप लॉस हो रहा तो वो पैसा काटेगा। अब बोलो इंटरेस्ट के लिए कुछ कहना चाहते थे, इंटरेस्ट के लिए आप कुछ कहना चाहते थे, इंटरेस्ट ऐड होगा कि माइनस होगा? अच्छा बीस हजार है क्या? अच्छा स्वैप लॉस बीस हजार है, सॉरी स्वैप लॉस बीस हजार रुपये, ठीक। इंटरेस्ट माइनस होगा ना, मैं भी तो वही बोल रहा हूँ, माइनस इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट कितना? दो सौ पचहत्तर रुपये अठारह पैसे। तो नेट कैश इनफ्लो कस्टमर को कितना पैसा मिलेगा? Net cash inflow seven five one nine, seven five one nine seven two four point eight two. ये कल ही करवा देना चाहिए, तो सर कल ही करवा देते तो सत्रह मिनट हमारा खराब नहीं होता जो आज हो चुका है। कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, पर इतना है कि यार ये जो कर रहा है ये टाइम खराब नहीं है आपका, इससे आपको फायदा ही मिलेगा, ठीक है।
आगे चले, आगे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था इसलिए मैं रुका हुआ था। पॉइंट नंबर टू, बहुत अच्छा पॉइंट, बहुत अच्छा। मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चे ऐसे जो बिना सॉल्यूशन देखे इसको सही कर सकते हैं। If mister Guru, sir mister Guru है कौन? ये भाई साहब है मिस्टर गुरु। और इसके पास डॉलर कब आने वाला था? वैसे तो इकतीस दिसंबर का बोला था, पर भाई साहब इसके पास डॉलर तीस नवंबर को ही आ गया। सामने वाला बोल रहा कि तीस नवंबर को ले लो डॉलर, एक महीने पहले। तो मिस्टर गुरु ने सोचा कि यार मैं कैंसिल, ये अर्ली डिलीवरी वाला नहीं करता यार, बैंक के पास जाता नहीं, मेरे पास जो डॉलर है ना उसको इन्वेस्ट करते हैं, और इन्वेस्ट करके कितना परसेंट कमाएंगे? इन्वेस्ट करके हम तीन परसेंट कमा लेंगे, तीन परसेंट पर एनम। तो अर्ली डिलीवरी का झंझट ही नहीं है। तो सर फिर क्या है, जो भी आएगा उसको खत्म, ये तो रेट हमारा है। बात समझ में आ रही है? कैंसिलेशन का कोई चक्कर नहीं। जो डॉलर उसको तीस नवंबर को मिल रहा है उसको वो इन्वेस्ट कर देगा तीन परसेंट पर एनम के हिसाब से। ठीक, हाँ बोलो, सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है फिर तो। Yes, invest dollar at the rate तीन percent per annum for thirty one days, इकतीस दिन के लिए इन्वेस्ट कर देगा। तो सर इंटरेस्ट भी मिल जाएगा फिर तो। वन लाख का three percent into thirty one divided by three sixty five, बताओगे डॉलर में इंटरेस्ट कितना मिलेगा? Sir two fifty four point seven nine. अच्छा दो सौ पचास ले लो सर, सीधा सीधा दो सौ पचास डॉलर। मतलब यार टोटल डॉलर अब हमारे पास हो गया एक लाख दो सौ पचास। अच्छा two fifty four point seven nine, ठीक है भाई वैसा लिख लेता हूँ, two fifty four point seven nine.
Two fifty four point seven nine, ठीक है। अब बताओ ध्यान से, बिल्कुल अब, अब ध्यान से, टोटल मिलाकर मुझे तीन महीने बाद डॉलर मिलेगा one lakh two fifty four point seven nine. तो उसको मैं बेचूँगा तो रुपया आएगा। कोई है जो मुझे बता सकता है कितना रुपया आएगा? और जो बता दिया, हाँ जी बता दोगे तो मानो कितना रुपया आएगा, उन डॉलर्स को बेचूँगा तो कितना रुपया आएगा। कहाँ हो आप लोग, जवाब चाहिए मुझे। मेरे पास टोटल मिलाकर one lakh two fifty four point seven nine आ रहा है। उन डॉलर्स को अगर हम बेच देते हैं तो हमें रुपया कितना मिलेगा? मेरा बस सिंपल सा क्वेश्चन है यार। Two double five nine two one one Mansi का आंसर है seven double five nine two one one, seven double five nine two one one, एक आंसर आ गया। प्रशांत का आंसर है seven five four double one six five, seven, और भी तो आंसर नहीं है, सेवन, ओहो अच्छा आकाश मानसी इनका सही है, दोनों का एक जैसा है। एक और है पचहत्तर lakh forty one thousand one sixty five, एक आंसर मेरे पास ये भी है। हाँ सादा बिल्कुल सही। दिक्कत क्या हुई थी, मुझसे क्या दिक्कत हुई थी, मुझसे क्या गलती हुई थी इस क्वेश्चन में? जो डॉलर आ रहा है एक lakh plus two fifty four, मैंने इस रेट से बेच दिया, ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट कब कितने के लिए बुक है सर, ये तो सिर्फ एक लाख के लिए बुक है। यस, और जो टू फिफ्टी फोर डॉलर आ रहा है ना वो तो इस रेट से कन्वर्ट नहीं कर सकते आप, उसको मुझे किस रेट से कन्वर्ट करना पड़ेगा, forward रेट से। ये इंपॉर्टेंट बात है। मैं आपको सीधी सी बात बना, बता रहा हूँ, मुझसे गलती हुई थी, किसी और की बात छोड़ दो, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मुझसे गलती हुई थी कि मैंने जितना भी डॉलर आया उसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया, जो कि गलत हो गया। ओके सर, ओके ओके, हो सकता है आप लोगों से भी ऐसा हो। ठीक है सर, फिर तो कुछ है नहीं। Seventy five point four zero, ये तो पचहत्तर लाख आ गया, ओके। और sell dollar two fifty four point seven nine at bank dollar खरीदेगा, रेट कौन सा आएगा? रेट सर 75.12 है ना, 75.22 नहीं सर प्लस हो जाएगा, 75.22 आएगा कि 75.32 आएगा? सर 75.32 आएगा, 32 एक महीने बाद आएगा ना यार, वो जो इंटरेस्ट है वो तो एक महीने बाद आएगा। ओके 75.32, तो ये आ गया वन नाइन वन नाइन वन, पचहत्तर lakh fifty nine thousand one nine one. बस मुझे इतना बताओ कि कैश इनफ्लो आ गया, yes, option number 2 cash inflow है पचहत्तर लाख उनसठ हजार। और सर इसमें कैश इनफ्लो कितना है? Sir option number 2 is better, due to higher cash inflows. Question अच्छा था, ये वाला पॉइंट बहुत अच्छा लगा था मुझे सर। क्यों? क्योंकि मुझसे गलती हुई थी इसी वजह से। ये वाला पॉइंट अच्छा है, इस डॉलर को कितने में बेचोगे। बाकी फिर उसके बाद क्वेश्चन सिंपल था, ठीक है। Yes sir.
क्वेश्चन नंबर 99 होमवर्क है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 99 होमवर्क है और सर एग्जाम में भी आया हुआ मई 2019 में, यस। और सर इसको होमवर्क कॉपी में कर लेना क्योंकि रिपीट क्वेश्चन है। सर वही गुरु वाला क्वेश्चन है कि वही गुरु वाला क्वेश्चन है? कहाँ इसमें गुरु है कि कहीं नहीं यार, ये तो कुछ और ही क्वेश्चन है। खैर होमवर्क क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 99 कर लोगे आप, बन जाएगा, आसानी से बन जाएगा। एक बार आप भी, अ, जो डायग्राम है वो बनाकर तो देखना एक बार, समझ में आ जाएगा। और होमवर्क कॉपी में इसलिए लिखा है क्योंकि रिपीट क्वेश्चन है, ठीक ठीक है सर। 101 ऑलरेडी हो चुका है। आखिरी टॉपिक खत्म कर रहे हैं सर। कैंसिलेशन कर रहे थे, कैंसिलेशन किया, एक्सटेंशन किया, अर्ली डिलीवरी किया, और अब सबसे ज्यादा डेंजर चीज four, overdue, overdue forward contract, overdue forward contract या फिर ऑटोमेटिक कैंसिलेशन बोलते हैं। ओवरड्यू forward Contract या ऑटोमेटिक कैंसिलेशन एक ही बात है। ओके सर, आप यहां लिख भी सकते हो ऑटोमेटिक कैंसिलेशन, ठीक है सर। ये है क्या, समझा रहा हूं। यह है ड्यू डेट, ठीक। अब यार कस्टमर को मान लो इंपोर्टर है, मान लो इंपोर्टर है, तो कस्टमर को ड्यू डेट को डॉलर लेने के लिए आना चाहिए था, नहीं आया तो भाई कैंसिल करवाने आ जाता, तो भी नहीं आया। अब बैंक करे तो क्या करे, ना तो वो डॉलर खरीदने आया ड्यू डेट को, ना तो वो ये बोलने आया कि यार कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दीजिए या तो एक्सटेंड कर जी-, कर दीजिए, कुछ भी बोलने नहीं आया। अब बैंक यहाँ फंसी हुई है, बैंक सोच रही है यार कस्टमर क्या है, आ क्यों नहीं रहा है, हम परेशान हैं और ड्यू डेट है, क्या करे बैंक, ना तो फोन करके बता रहा है, कोई इंटीमेशन नहीं है, क्या करे बत-, मुझे बताओ सर, कोई ऑप्शन नहीं है। मतलब इसको बोला जाता है ये ड्यू डेट से ऊपर निकल गया, इसको बोलते हैं overdue forward contract, overdue forward contract.
तो सर बैंक क्या करेगी? हाँ जी सर, बैंक के पास कोई ऑप्शन नहीं और बैंक तो भी इंतजार करेगी। होता है कि यार कोई प्रॉब्लम रही होगी, नहीं आया, बैंक इंतजार करेगी। सर कितने दिन तक इंतजार करेगी? बैंक तीन दिन तक इंतजार करेगी, तीन दिन तक इंतजार करेगी, तीन दिन। और सर नहीं आया तो? नहीं आया तो फिर इस डेट में ऑटोमेटिक कैंसिलेशन हो जाएगा, ऑटोमेटिक कैंसिलेशन हो जाएगा। ठीक, कितने दिन की बात कर रहा हूं मैं? तीन दिन। और सर तीन दिन तक नहीं आया तो ऑटोमेटिक कैंसिलेशन हो जाएगा। ठीक है सर, ऑटोमेटिक कैंसिलेशन होगा। सर ऐसे ही बना ले क्या? बना लो, काम आएगा। यहां ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक मतलब कस्टमर आए चाहे मत आए, हम कैंसिल कर रहे हैं और हम आपसे घर जाकर पैसे वसूल करेंगे, that's it. तो सर यहां जो कैंसिलेशन जो रेट होगा, अब ध्यान से बताना, कैंसिलेशन रेट का मतलब सुनना ध्यान से सुनोगे, यहाँ थोड़ा सा समझाना मुश्किल, एग्जाम्पल से एक बार समझा दूं तो नोट्स बनाने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। एग्जाम्पल से नहीं, क्वेश्चन से अगर मैं आपको समझा दूं और फिर वापस आके नोट्स बनाए तो ज्यादा मजा आएगा। एग्री हो या फिर पहले नोट्स बना ले फिर समझेगी। मुझे नहीं मालूम कि आप समझ पाओगे कि नहीं, मैं जो यहाँ बोलना जा, बोलने जा रहा हूँ, इसी वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, पर फिर भी एक बार कोशिश करता हूँ। ओके सर, कोशिश करो। मैं कह रहा हूं यार ये है ड्यू डेट, ठीक है, ओके सर, थ्री डे मेरे ख्याल से अभी इसको यहीं छोड़ते हैं, क्योंकि ना यहाँ ना जब आपको समझ में आ जाएगा और जब लिखेंगे ना तो वो ज्यादा मजा आएगा। बस वही है, मैं यहाँ बोलूंगा ना तो आपको समझ में नहीं आएगा कि सर बोल क्या रहा है, कौन सा रेट, कौन सा ड्यू डेट, कौन सा ग्रेस पीरियड, तो प्रॉब्लम होगी। तो मैं एक काम कर रहा हूँ, एक क्वेश्चन उठा रहा हूँ, सबसे पहले क्वेश्चन उठा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 95, क्वेश्चन नंबर 95। पहले क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद नोट्स बनाएंगे, और नोट्स मैं नहीं बनाऊंगा, आप मेरा साथ दोगे, हम साथ साथ में बनाएंगे, तभी तो मजा आएगा यार। ठीक है सर, क्वेश्चन देखकर लग रहा है कि यार ये क्वेश्चन क्या कर खत्म हो गया है क्या? ओहो, बहुत बड़ा क्वेश्चन। चलो पढ़ना स्टार्ट कर रहा हूं, पढ़ना स्टार्ट करना है, बस एक चीज चेंज करना, द इंपोर्टर रिक्वेस्टेड ऑन, इसको 13 जून कर लेना।
थर्टीन जून। यहाँ फोर्टीन जून था ना, इसको थर्टीन जून कर लेना। सर स्मॉल एग्जाम्पल बेटे, इसमें कोई स्मॉल एग्जाम्पल है ही नहीं है, यही सारी चीजें जितने भी क्वेश्चन है सब ऐसे ही है। और हिम्मत दिखाओ ना, मैं हूँ ना साथ में, क्यों डर रहा हूँ? आ जाओ तो फिर क्वेश्चन को ठीक से पढ़ोगे, धीरे करेंगे, कर लेंगे। एक क्वेश्चन फिर साथ में करेंगे आपके साथ। अभी मैं इसमें कॉन्सेप्ट डिस्कस करने की कोशिश करूँगा। An importer booked a forward contract with his bank on 10 April for dollar two lakh. बिना पिक्चर बनाए नहीं होने वाला। सर ये भाई साहब है, बिल्कुल मेरे साथ साथ बना लेना प्लीज। और ये बैंक है और इसका नाम क्या है? इंपोर्टर। तो सर बैंक इसको बेच रही होगी dollar. An importer booked a forward contract with his bank on 10 April for dollar 2 lakh due on 10 June. ठीक है भाई, इंपोर्टर है तो बैंक इसको डॉलर बेचने की बात हो रही होगी। यस, कौन सी डेट की बात है? 10 जून। एक ही रूल्स है, बहुत सारे छोटे छोटे एग्जाम्पल की अपेक्षा एक अच्छा क्वेश्चन धीरे करते हैं, धीरे करेंगे, अच्छे से समझ लेंगे। ओके सर, 10 जून। और सर कितने में बात हो गई थी? Sixty four point four triple zero. ठीक है भाई, बात हो चुकी है कि 10 जून को ये बैंक बेच देगा sixty four five four point triple zero four में, लेकिन ये कवर तो करेगा खुद को, मतलब कहीं ना कहीं से तो खरीद, कवर तो हमेशा होता है। ओके, ये दूसरी बैंक से खरीदेगा उसी डेट में 10 जून को। The bank covered its position in the market से कितने में कवर किया सर? Sixty four point two eight double zero. और ये भी कब खरीदने की बात हो रही है? 10 जून को। इसका टेंशन खत्म, इसका टेंशन खत्म, बैंक का भी और उसका भी। ये भाई साहब को ये वाला बैंक 10 जून को बेचेगा, इधर से खरीद के बेचेगा, तो इसको तो फायदा दिख रहा है। बस ये इंपोर्टर धोखा ना देते, बस ये जल्दी ना आ जाए। देखते हैं आगे क्या होता है। कब तक का इंतजार करेंगे? 10 जून।
तो कब तक का इंतजार करेंगे हम? दस जून। ओके सर, अब बैंक इंतजार कर रहा दस जून। The exchange rate for dollar in the inter bank market on दस जून का रेट दिया है और तेरह जून का, दस जून का और तेरह जून का रेट दिया हुआ है। ठीक है सर, इन रेट्स का क्या करेंगे? अभी मैं पढ़ भी नहीं रहा हूं, क्या करना मुझे रेट्स से। पहले मुझे ये तो बता दे कि क्या घटनाएं हुई हैं। एक्सचेंज मार्जिन, बेटे बात समझने की कोशिश करना अच्छे से। यह है दस जून और ये बैंक इंतजार कर रही, कस्टमर आएगा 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 और दस जून आ गई, दस जून आ गई। दस जून है क्या सर? ड्यू डेट है, due date, due date. Exchange margin दिया, इंटरेस्ट ऑन आउटले, यहां से इंपॉर्टेंट है, यहां से लाइन इंपॉर्टेंट है। क्या बोल रहा है? द इंपोर्टर रिक्वेस्टेड ऑन तेरह जून। कस्टमर भाई तेरह जून को आया। सर बैंक इंतजार कर रही थी क्या? यस, बैंक इंतजार कर रही थी। कब? दस जून को टेंशन खड़ा हो गया बैंक का। अब वो सोचो दस जून को क्या हुआ होगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, दस जून को क्या हो गया होगा। दस जून को देख रहा होगा बैंक कि यार कौन है कस्टमर, कस्टमर का नाम क्या है? सर ये नाम है राम। यस, राम आएगा दस जून को और दस जून को राम आया नहीं। उसकी वजह से ये बहुत परेशान है बैंक। क्यों परेशान होगी, बस इतना बता दो तो मेरा टेंशन खत्म। दस जून को इसको आ जाना चाहिए था, पर दस जून को ये नहीं आया। किसकी वजह से परेशान होगी इतना बता दोगे तो भी कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, मैं मानूंगा। हाँ जी, इसने कहा था कि मैं आपको दस जून को बेचूंगा। हाँ दीपक, क्या बात, एग्जैक्टली ये वाला बैंक बोल रहा है, सुनो क्या हुआ, बोले वो कस्टमर बोले मैं वो मुझे मत बताओ, आपने बोला था मैं खरीदूंगा तो आपको खरीदना ही पड़ेगा, आप मना नहीं कर सकते। ये बैंक परेशान करेगा, ये वाला बैंक, सर नामकरण कर दो ना, जरूरत नहीं है, अब तो आप समझदार हो गए। ये वाला बैंक परेशान करेगा, खरीदो खरीदो खरीदो, और बोले वो कस्टमर बोले उसका मुझको नहीं मालूम। कोई बात नहीं, तो दस जून को एक ट्रांजेक्शन करना पड़ेगा। यस, अब दस जून को डॉलर खरीदना पड़ेगा, मजबूरी है। खरीद के करोगे क्या? दस जून को डॉलर खरीद कर क्या करोगे आखिर? बस खरीदना तो पड़ेगा क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट है। तो दस जून को डॉलर खरीद के करेंगे क्या सर? रखे रहेंगे, रखे रहेंगे और डॉलर का रेट गिर गया तो खत्म, रख नहीं सकते भाई, ऐसे में तो बहुत बड़ा रिस्क है। सर दूसरी बैंक को बेच देंगे, तो दूसरी बैंक को बेचना पड़ेगा, और कोई ऑप्शन है नहीं हमारे पास। बेचा, कितने में, पहली बात कौन सी डेट को बेचा जा रहा है? सर 10 जून को, 10 जून को, ये तो फाइनल है। किस रेट पर बेचा जाएगा? दिस, ये बहुत सारे रेट दिए, भगवान ही जानता है कैसे करेंगे हम। हमारे काम का रेट आप उठा लो, बस बात खत्म। किस रेट पर बेचा जाएगा? 10 जून का रेट है। दीपक का कहना स्पॉट, बिल्कुल दीपक मैं एग्री हूँ, स्पॉट, स्पॉट 100%। पर कौन सा? 63.8000, यस, 10 जून के रेट पे ये इसको बेच देगा। किस रेट पर? 63.8000, बिल्कुल सही। बस यही तो चाहिए मुझे। ठीक, हाँ सर ऐसे समझाओ ना तो फिर हम नोट्स बना लेंगे इधर। यस, पर अगर पहले नोट्स बनाओगे ना तो समझ में कुछ आने वाला नहीं, अब समझ में आ जाएगा धीरे से। ये तो हो गया, ठीक है, टेंशन खत्म। ये, ये जो ट्रांजेक्शन हुआ जो भी, ये कौन सी तारीख को हुआ? 10 जून। अच्छा, कस्टमर आ सकता है कि नहीं आ सकता? 10 जून तो हो गया, 10 जून को तो काम खत्म कर दिया। ये बताओ कस्टमर आ सकता है कि नहीं आ सकता? कस्टमर ये है, यहाँ, यहाँ खड़ा है, बैंक यहाँ खड़ा है, वो सोच रहा है यार ये राम आएगा कि नहीं आएगा, क्या राम के पास अभी भी टाइम है? आ सकता है भाई, नहीं भी आ सकता, आ सकता है। अगर आ सकता है तो फिर एक बहुत बड़ा टेंशन, ये राम अगर आ गया 3 दिन में, 3 दिन में आ गया मान लो सर, 3 दिन में आ गया, क्या अगर लाओ भाई डॉलर तो दे दो, क्या करोगे? आपके पास डॉलर है क्या? आपके पास डॉलर्स है, कहाँ से लाओगे डॉलर्स? फिर इस बैंक को चिंता, कहाँ से लाऊँगा मैं डॉलर्स? ये मान लो आ गया तो, तो सर इस बैंक से बोल रहे हैं हम लोग, सुना ध्यान से, इस बैंक से बोल रहे हैं कि सुनो ना, सुनो ना बैंक, एक forward Contract कर लेते हैं, जिससे बेचो उससे का एक forward Contract कर लेते हैं, क्या आप मुझे बेचोगे? आप मुझे बेच देना, क्योंकि ये 3 दिन बाद आ सकता ना भाई, तो चलो एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। यस, मतलब इसको बेचा और खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेट, कौन सा रेट?
सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेट। अभी आप यहीं खड़े हो 10 जून में, कौन सा रेट? 63.6800, 63.9500, 63.7200। हे भगवान, कहाँ से आ गया? सुनो, ये 13 जून का रेट है, अभी आप 10 जून में ही खड़े हो, 13 जून पे पहुँच मत जाना। ये रेट किसी और काम के लिए 13 जून पे, अभी तो तेरह, 13 तारीख तक हम पहुँचे नहीं, हम तो 10 तारीख को खड़े हैं। अब 10 तारीख को कौन कौन से रेट्स अवेलेबल है ये है। अब इसमें से कौन सा रेट लेना है ये बताओ। मैं इतना जानता हूं जुलाई का नहीं आएगा, अगस्त का नहीं आएगा, सितंबर का नहीं आएगा, तो बचा क्या? क्यों नहीं आएगा सर? क्योंकि 3 ही दिन का तो इंतजार करना है भाई। जो कस्टमर आएगा वो तो जून में ही आएगा, कस्टमर जो आएगा वो तो जून में ही आ जाएगा, आएगा तो जून में आएगा, नहीं तो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। आप भी समझदार हो ना यार। 63.9200 ये वाला, या फिर हाँ सर ये ऑप्शन forward Contract है कि हाँ ना बेटे, हाँ ना, ऑप्शन forward Contract मतलब जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो उसके बाद जून में कभी भी एक्सरसाइज कर लोगे। 63.8200 क्यों आएगा? 63.8200 ये तो 10 जून का ही रेट है, तो 10 जून की तो बात ही खत्म हो गई, 10 जून को नहीं खरीदेगा वो, आने वाले जून में 10 जून के बाद कभी भी 3 दिन बाद सामने वाला आ सकता है। बात समझने की कोशिश करो ना। 63.8200 हो ही नहीं सकता। 63.95, हाँ ये है 63.9500, यही वाला रेट, बस यही वाला रेट है 63.9500। ये वाला बैंक बेचेगा यार forward sell. 63.9500, ठीक है, ओके, यहाँ तक ठीक है। <clears throat> चलो सर ये सब हो गया। अब हुआ क्या? अब फिर इंतजार चले। हाँ गरज किसको है? मेरी बात ये 63.95 बिड है कि आस्क, इसके एंगल से सोचना पड़ेगा आस्क। भाई प्रॉब्लम तो इसको ना, तो ये कस्टमर हो गया इस बैंक के लिए। हाँ जी, अब फिर ये वाला बैंक इंतजार कर रहा है, राम आएगा, राम आएगा, राम आएगा, और ठीक 13 जून है, राम नहीं आता तो हम तो वैसे ही कैंसिल कर देते।
राम नहीं आता तो हम वैसे ही कैंसिल कर देते, पर राम आ गया तेरह जून को। सर कहाँ लिखा है? यहाँ लिखा है तेरह जून। तेरह जून को राम आया। ओके सुनो, पहले जो क्वेश्चन में लिखा है वो पूरा सॉल्व करते हैं। पहले मेरी बात समझो यार, पहले जो क्वेश्चन में लिखा हुआ है उसके हिसाब से सॉल्व कर लेते हैं, और फिर if and but, sir Ram यहाँ आ जाता तो, सर राम बाद में आ जाता तो, सर राम इधर आ जाता तो, ये सारी चीजें डिस्कस करूँगा। सर राम ड्यू डेट तक तो नहीं आया, पर राम ड्यू डेट के बाद दो दिन बाद आ जाता तो क्या करते, राम पंद्रह जून को भी आ जाता तो क्या करते, तो ये सब चीज मैं डिस्कस कर पाऊँगा, सारी चीजें होगी। ठीक है, पहले क्वेश्चन के हिसाब से सारी बातें कर लेंगे। तो राम आया और तेरह जून को आया। अब राम भाई साहब आप आ तो गए हो, क्या प्रॉब्लम है? अब बोले, एक तो पहले ये बताओ तीन दिन तो आप आए नहीं, अब बोलो क्या दिक्कत है? तो अब राम क्या बोल रहा है? राम बैंक से रिक्वेस्ट कर रहा है। कब आकर रिक्वेस्ट कर रहा है? तेरह जून को, कि बोले प्लीज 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 मैं आ नहीं पाया, प्लीज इसको एक्सटेंड कर दीजिए। और कब के लिए एक्सटेंड कर दीजिए? बोले दस अगस्त के लिए एक्सटेंड कर दीजिए। राम आया और बोले प्लीज एक्सटेंड कर दो इसको। बैंक ने कहा ठीक है कोई दिक्कत नहीं, पर एक बात सुनो, एक्सटेंशन कुछ नहीं होता है, आपको नया कॉन्ट्रैक्ट बुक करना पड़ेगा, वो बात की बात है। सबसे पहला ये जो कॉन्ट्रैक्ट किया था ना, ये कैंसिल करना पड़ेगा। ये जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था हमारे बीच में, इसको कैंसिल करो, खत्म करो काम। <coughs> मतलब सर यहाँ कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना ही पड़ेगा। और सर राम नहीं आता तो भी तेरह तारीख तक वेट करते और कैंसिल कर देते। It means extension कुछ भी नहीं है, आपको पहले वो जो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट है वो कैंसिल करना पड़ेगा। ठीक है, ओके सर। तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना तो आपका आता है, सामने वाले से कैंसिलेशन चार्जेस लेते हैं, याद है? कैंसिल करना आता है ना आपको। तीन चीजें निकलेगी इसमें भी सारी, दिख रहा है, स्वैप है, swap loss, interest on out और एक cancellation charges. Original contract cancel करना पड़ेगा। सर ये लिखवाओगे कि हाँ जी मैं लिखवाऊँगा सारी चीजें, अर्ली डिलीवरी की भी लिखवाऊँगा, पर पहले बात समझ लेते हैं। तो सर कॉन्ट्रैक्ट कब कैंसिल हो रहा है? तेरह जून को। बैंक ने किस चीज की बात किया था सर? बेचने की, sixty four point four double zero. अब बैंक क्या करेगा? वापस खरीदेगा, याद है ना, अपोजिट कॉन्ट्रैक्ट लेते रिवर्स। बताओ कैंसिलेशन चार्जेस क्या आएगा? दूसरा रेट कौन सा आएगा? दूसरा पहला रेट तो बैंक ने बेचने की बात किया था 64.4000 सेलिंग रेट, तो बैंक वापस खरीदेगा ना, तो दूसरा रेट कब आए, कौन सा आएगा, कौन से दिन कैंसिल हो रहा है? सर 13 जून को कैंसिल हो रहा है। सर 63.6800 बिल्कुल सही भाई, 13 जून को कैंसिल हो रहा है तो कैंसिलेशन डेट में देखना पड़ेगा आपको यहाँ कि भाई क्या रेट था। ठीक है सर, आप तो बोल रहे थे कि दोनों रेट एक जगह का होना चाहिए, मतलब सर ये अगर 10 जून का है तो दूसरा वाला भी 10 जून का होना चाहिए, यहाँ वो एप्लीकेबल नहीं होगा। दिस इज आरबीआई गाइडलाइन है, उसके हिसाब से काम होगा। 3 दिन का आपको इंतजार करना पड़ेगा। तो फाइनली क्या रेट है? 63.6800। ये कौन सा रेट है? इंटरबैंक, इंटरबैंक है, है ना यार? हाँ सर ये इंटरबैंक है, इंटरबैंक, ये इंटरबैंक है। दीपक 63.7200 क्यों आएगा मुझे समझ में नहीं आया। ये सेलिंग रेट है, बैंक बेचेगा 64.4 और बैंक वापस खरीदेगा 63.6800, ये तो सिंपल है। पर ये जो रेट है ना, ये इंटरबैंक रेट है, तो बैंक क्या करेगा, बैंक इसमें से मार्जिन भी तो माइनस करेगा यार, खरीदेगा तो और कम में, और माइनस कितना करेगा, 0.1%। ठीक है, वो जो रेट आएगा उस रेट का नाम होता है कैंसिलेशन रेट। अब चेक करो क्या आपसे क्या मांगा है। सर पॉइंट नंबर 1 में हमसे कैंसिलेशन रेट मांगा, कैंसिलेशन रेट, ठीक ठीक है सर। तो पहले क्या कैंसिलेशन रेट निकाले, और देखो स्वैप के भी विषय में लिख दिया है। वाओ, 10 जून को बैंक स्वैप करेगा, सेल करेगा स्पॉट और बाय करेगा 1 मंथ forward. 1 मंथ forward तो गलत लिखा जोश में आके, पागल हो गया। सेल करेगा स्पॉट और बैंक बाय करेगा forward. 1 मंथ forward क्यों लिखा मुझे नहीं मालूम। चलो तो सर काम करें क्या? यस ओके। तो पहला पॉइंट, पहला पॉइंट कवर करते हैं और निकालते हैं Cancellation rate, cancellation rate. अब कैंसिलेशन रेट क्या आ गया सर? तेरह जून को स्पॉट रेट और अपोजिट रेट लेना पड़ेगा। सर सेल का है तो ये बाइंग sixty three point six eight double zero, और इसमें क्या करोगे? माइनस मार्जिन, ये इंटर बैंक रेट है। मार्जिन कितना है जी? पॉइंट वन परसेंट। तो sixty, sixty three point six eight minus point one percent, sixty three point six one six three. क्या हमें राउंड ऑफ करना पड़ेगा? यस। और राउंड ऑफ कैसे करना है? लिखा है इस बार, और नहीं लिखा होता तो भी हम करते। राउंडेड ऑफ करना है point double zero two five में। ओके, तो इसको राउंडेड ऑफ करना आता है किसी को? Sixty three point six one six three को राउंड ऑफ करके बताओ कितना आएगा। सेवन फाइव, सेवन फाइव आएगा कि फाइव जीरो आएगा? ये सेवन फाइव आएगा कि फाइव जीरो आएगा? सर आप करते कैसे हो? मुझे पच्चीस का टेबल आता है सर। जीरो होता है, पच्चीस होता है, पचास होता है, पचहत्तर होता है और एक सौ होता है, मतलब वही जीरो हो गया। सर इन दोनों के बीच का है, यस इन दोनों के बीच का है। इन दोनों के बीच का होता है sixty two point five zero, इनका एवरेज किया sixty two point five zero, ये सिक्सटी थ्री है तो सर उस तरफ जाएगा, मतलब सेवेंटी फाइव हो जाएगा। ठीक है, सेवेंटी फाइव होगा। ठीक, Second point number two, sir amount payable on dollar two lakh, मतलब सर वो कैंसिलेशन चार्जेस मांग रहा है। Yes, cancellation charges dollar two lakh पे कितना पे करना पड़ेगा सर? स्वैप लॉस मिलाकर क्या नहीं हुआ अलग से पूछा, amount payable on dollar two lakh, amount payable on dollar two lakh. तो बैंक का ओरिजिनल क्या था सर? ओरिजिनल बेचने का था सर, ओरिजिनल था बेचने का, सेलिंग रेट 64.40 और दूसरा कैंसिलेशन रेट या बाइंग रेट 63.6175। बताओ क्या हो रहा है बैंक को, सर कस्टमर को क्या हो रहा है ये बताओ। 0.7825। बैंक बेच रहा है इतने में, बैंक खरीद रहा है इतने में कस्टमर से, तो सर बैंक को फायदा, बैंक तो वसूल करेगा। यस, अमाउंट पेबल भी बोल सकते हैं या फिर कैंसिलेशन चार्जेस भी बोल सकते हैं। One lakh fifty six five hundred, ठीक है।
तो भाई जब आएगा, कौन सी डेट को आने वाला था? जब तेरह जून को आएगा ना कस्टमर, तो उससे हम जो पैसे वसूल करना है वो तो कैंसिल कर रहा है, वो तो एक्सटेंड करवा रहा है। दीपक ये वो वाली चीज नहीं है कि ये जो है ये मेरा कस्टमर की वजह से, ये वो वाली चीज नहीं जो आप समझ रहे हो। ये कोई स्वैप लॉस नहीं है, ये कोई इंटरेस्ट नहीं है, ये तो यार सुनो, ये तो बैंक डील कर रहा भाई, बैंक का बिजनेस है यार ये। अगर बैंक का बिजनेस और बैंक को जो गेन हो रहा वो भी वो कस्टमर को दे देगा तो फिर वो बिजनेस कैसे करेगा? ये वो वाली चीज नहीं है जो आप समझ रहे हो, ये कोई स्वैप लॉस वाली बात नहीं है, ये कोई इंटरेस्ट वाली बात नहीं है। ये कस्टमर से हम वसूल करेंगे, कस्टमर को हम बेचेंगे 64.40 जो जिस पे हम बात कर रहे थे, और उससे वापस खरीद लेंगे 63.6175 से। दैट्स इट। तो हम कस्टमर से वसूल करेंगे कितना, 156,500 का प्रॉफिट है। मैं प्रॉफिट बोलूं तो चलेगा, हाँ सर प्रॉफिट बोलोगे तो भी चलेगा, ये एक्चुअल में हमारा प्रॉफिट है भाई, बैंक प्रॉफिट कमाने के लिए तो बैठा है, ठीक है, ओके। अब सुनना, सुनोगे, अगर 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 सुनोगे सर, किसी वजह से अगर यहाँ कस्टमर को फायदा हो जाता, अगर यहाँ कस्टमर को फायदा हो जाता, देखो बैंक को प्रॉफिट हो रहा है तो बैंक कस्टमर से पैसा ले लेगा। अगर यहाँ कस्टमर को फायदा हो जाता, याद करो कैंसिलेशन में क्या होता था, कैंसिलेशन याद है? जब कैंसिलेशन होता था सर तो हम देखते थे कि कस्टमर से पैसे वसूल करेंगे या कस्टमर को देंगे, दोनों चीजें हो सकती थी। याद है आपने मना भी किया था कि नहीं सर कस्टमर से हम, हम कस्टमर को पैसे वापस नहीं करोगे, और मैंने कहा था यार दोनों पार्टी है भाई, दोनों पार्टी है, जो जीतेगा वो पैसे ले जाएगा। ये बात हो चुकी है हमारी। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर यहाँ बैंक को गेन नहीं होता तो फिर क्या हमें कस्टमर को देना पड़ता, जिसे हमने यहाँ कस्टमर से वसूल करेंगे, हमको भाई फायदा है तो हम कस्टमर से पैसे वसूल करेंगे। सवाल ये है कि अगर हमको लॉस होता, हमको नहीं कस्टमर को, अ, हमको लॉस होता, क्या हमको कस्टमर को देना पड़ता उतना पैसा?
अगर difference amount payable to customer आता। तो बैंक कस्टमर को नहीं देता। क्या बात कर रहे हैं सर, आप ही ने तो बताया था कि हम अगर कस्टमर को फायदा है तो हम कस्टमर को दे देंगे। मैंने कहा था नॉर्मल सिचुएशन में, यहाँ भाई साहब कस्टमर आपकी गलती है, आपको ड्यू डेट पर आ जाना चाहिए था, आप सो रहे थे, अगर सो रहे तो फिर भुगतना तो पड़ेगा आपको। आप लेट आए, आप एक दिन भी लेट आते ना तो भी हम नहीं देते। याद रखना, अगर आपको कस्टमर, अगर आपको चाहिए था ये जो डिफरेंस है तो आपको ड्यू डेट या उससे पहले आना चाहिए था। अगर आप ड्यू डेट के बाद आ रहे हो, खेल खत्म, फिर तो आपका खेल खत्म हो चुका है। ठीक है, अगर मुझे, मैं बैंक, मुझे कोई फायदा हो रहा तो मैं कस्टमर से वसूल करूँगा, पर अगर मुझे लॉस है, बात समझ, अगर मुझे कस्टमर से लेना है तो मैं लूँगा, लेकिन कस्टमर को देना है तो हम कुछ नहीं देने वाले, कुछ भी नहीं देंगे। उसकी वजह आप देर से क्यों आए? ओके सर, ये एक नई चीज है सर, अर्ली डिलीवरी में उसमें ऐसा होता ही नहीं था। तो कैंसिलेशन चार्जेस है एक्चुअली ये, हाँ कैंसिलेशन चार्जेस है, अगर उससे वसूल करना है तो करेंगे और देना है तो जीरो। ठीक है, ठीक है, ठीक, दिस मोस्ट इंपॉर्टेंट बात। सर ये सब एक, एक पेज में लिखवाओगे कि हाँ जी लिखवाऊँगा, आप चिंता ना करो। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। तो कस्टमर से कहेंगे भाई हम कैंसिल करो कॉन्ट्रैक्ट, ओके, और आप कैंसिल कीजिए, और कैंसिल पे कैंसिलेशन चार्जेस हम आपसे वसूल करेंगे, और हम आपसे वसूल करेंगे वन फिफ्टी सिक्स फाइव हंड्रेड, क्योंकि आप लेट आए थे। कस्टमर ने कहा ठीक है मैं दूँगा, दूँगा, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बस इतना ही ना। बोले नहीं इतना नहीं, इतना नहीं, आप क्योंकि देर से आए थे, आप देर से आए, आपको दस जून को आना चाहिए था, आप नहीं आए। तो बोले दे तो रहा हूँ मैं वन फिफ्टी सिक्स फाइव हंड्रेड। बोले वो तो दे रही है भाई, पर उसके अलावा आप नहीं आए तो आपकी वजह से इधर कुछ हो गया बहुत बड़ा, तो वो तो देना ही पड़ेगा आपको।
आरबीआई के रूल्स बोलते। ओ हो, मतलब, मतलब आपको स्वैप लॉस निकालना पड़ेगा। और क्या क्वेश्चन में पूछा है स्वैप लॉस? यस, अलग से पूछा है स्वैप लॉस। तो सर स्वैप लॉस निकाले? यस, अब हम स्वैप लॉस निकाल रहे हैं। ठीक है सर, मजा आ गया ये तो। याद रखना सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। Automatic cancellation, swap loss और गेन। अच्छा अगर हॉलीडे है तो बेटे वर्किंग डे काउंट करते ही हो तो यार सिंपल सी बात है, ठीक। ऐसा आज तक आया नहीं है ये तो, फिर आपका आरबीआई की टोटली गाइडलाइन होगी, वो लॉ से रिलेटेड हो गया। ठीक है, वर्किंग डे ही होगा। ठीक है सर, ये बात हो गई। अब स्वैप लॉस की बात करें सर, ये जो स्वैप हो रहा है ये कौन सी डेट में हो रहा है? स्वैप कौन सी डेट में हो रहा है जरा बताओगे? स्वैप कौन सी डेट में हो रहा है? स्वैप कौन सी डेट में? सर स्वैप जो हो रहा है ना वो 10 जून को हो रहा है, पक्का। स्वैप कौन सी डेट को हो रहा है? 10 जून को हो रहा है, ये याद रखना 10 जून को हो रहा है। ओके, तो बैंक क्या कर रहा है सर? बैंक क्या कर रहा है? बैंक क्या हुआ था यार सर, ये आया था, बैंक ने सेल किया था स्पॉट और बाई किया था forward. हालाँकि उसमें 1 मंथ forward लिखा है, एक्चुअली वो forward होना चाहिए। बैंक सीधा लिख रहा हूं, sell spot and buy forward, sell spot at rupees 63.8 N buy forward 63.9500। ठीक, सेल बाय स्वैप बोल सकते हैं। तो सर देख लेते हैं, सेल किया है और बाय किया है तो सर ये तो स्वैप लॉस हो गया। और ये किसकी वजह से हुआ? ये हुआ कस्टमर की वजह से, ये तो हम वसूल करेंगे। पंद्रह पैसा इंटू कॉन्ट्रैक्ट साइज दो लाख डॉलर। तो बताओ स्वैप लॉस का कितना? Thirty thousand. ये हुआ किसकी वजह से? सर कस्टमर की वजह से, तो कस्टमर से वसूल करेंगे भाई। सर अगर स्वैप गेन होता तो, अगर लॉस हुआ तो हम कस्टमर से वसूल करेंगे, अगर स्वैप गेन होता तो, अगर स्वैप गेन होता तो क्या हम कस्टमर को देते? स्वैप लॉस हुआ तो सर कस्टमर से वसूल करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये कस्टमर की वजह से हुआ। अगर गेन होता तो वो भी तो कस्टमर की वजह से है, तो क्या वो कस्टमर को हम पास करते? नहीं देते, बैंक रख लेता हंड्रेड परसेंट। वाओ, समझदार हो गए सबकी सब। इस पे भी लड़ाई होती है कि सर होगा कि ये तो ये कॉमन सेंस है ना यार, जब कै-, इतनी बड़ी चीज नहीं दे रहे हो, कैंसिलेशन चार्जेस नहीं दे रहे हो, तो फिर तो ये तो का-, ये क्यों देंगे सर? ये भी लिख लेंगे कि साइड में, हाँ ये इसलिए लिखवा रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन के साथ साथ याद रहेगा, अलग से भी लिखवा दूँगा। सर इंटरेस्ट पेड उसकी भी अभी मैं बात करूँ, इंटरेस्ट पे भी हम आ रहे हैं। अगर स्वैप गेन होता तो कस्टमर को ट्रांसफर नहीं करते, ठीक है।
ओके, शुभेंदु का कहना है सर या गेन या लॉस तो इन दोनों के बीच का मैटर है ना, कस्टमर कहाँ से आ गया। शुभेंदु वापस मैं सारी स्टोरी कल वाली नहीं सुना सकता, कल इस पे बहुत सारी चर्चा हुई थी। ठीक है सर, ओके। अर्ली डिलीवरी थी तो हम गेन कस्टमर को, हम गेन ट्रांसफर करते थे कस्टमर को, पर इसमें हम कस्टमर को ट्रांसफर नहीं करेंगे। ठीक है, ओके सर, आगे चले। यस, ये भी हो गया। और कुछ बचा है क्या? और कुछ मांगा है क्या sir? Interest on outlay of fund if any, देखते हैं कहाँ है हमारा डिजाइन। ये कैश फ्लो निकल सकता है, कैश फ्लो अब सोचते, आराम से सोचते। सर कस्टमर को यहाँ आ जाना चाहिए था, यस, नहीं आया, ओके। अब वो नहीं आया तो उसकी वजह से हम प्रॉब्लम में फंसे। कैसे फंसे सर? हमें मजबूरी में डॉलर खरीदना पड़ा, यस। तो बोलो कितना पैसा गया सर? ये पैसा गया, और जो डॉलर खरीदा है मतलब सर कैश इनफ्लो नहीं, कैश आउटफ्लो, मजबूरी में डॉलर खरीदना पड़ा ना, और जो डॉलर खरीदा उसको बेच दिया, तो ये क्या हो गया? कैश इनफ्लो, कैश आउटफ्लो। मजबूरी में डॉलर खरीदना पड़ा और उस डॉलर को बेचा। ये सारी ट्रांजेक्शन कब हुई सर? ये सारी ट्रांजेक्शन हुई है 10 जून को, और कस्टमर भाई साहब कब आ रहा है? 13 जून को। तो भाई इंटरेस्ट भी दे, आपकी वजह से मेरा पैसा फंस गया, आप आ जाते उस दिन, उस दिन तो बात नहीं होती, तो वो इंटरेस्ट भी तो देखना पड़ेगा, तो वो निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा? Interest on cash flow. Sir point number कौन सा? Interest on outlay of fund. इधर ही से क्वेश्चन देख रहे हूँ, बार बार स्लाइड चेंज करना। ओके, पॉइंट नंबर 4, Interest on outlay of fund. ठीक है सर, सबसे पहले बात करेंगे कैश इनफ्लोज की, नहीं cash outflow. Cash outflow sir ये डॉलर खरीदना पड़ा 64.2800 के हिसाब से, 64.2800 इंटू डॉलर टू लाख, टू एट की टू फोर, टू एट। तो सर ये आ गया one crore twenty eight lakh fifty six thousand. ठीक है, ओके। दूसरा कैश इनफ्लो आएगा सर, और जो डॉलर खरीदा था हमने बेच दिया, कितने में बेच दिया? 63.8 इंटू डॉलर टू लाख। तो सर ये पैसा आया 127 60,000। तो नेट में क्या आ रहा है? नेट कैश आउटले, आउटफ्लो ही आ रहा है ना? Yes sir, one crore twenty eight lakh fifty six thousand, ninety six thousand. तो मेरे जेब से लगा 96,000। यस, जबरदस्ती का लग गया 96,000। अब कस्टमर से वसूल करने का सोचिए, कस्टमर कब आ रहा है? सर 3 दिन बाद आ रहा है। मैंने कहा इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा भाई। ठीक है, 96,000 का इंटरेस्ट कितना परसेंट है सर? 12% इंटू कितने दिन का? 3 डिवाइडेड बाय 360 लेना कि 365, कुछ दिया नहीं है तो आप अपने हिसाब से एजम्पशन लेकर ले लेना, जो आपका दिल करता 360 365 वो ले।
पता नहीं बुक वाले में क्या लिया है, मैं 94.68 ले रहा हूँ। 94.68 सर बुक में 360 दिन लिया होगा शायद। हम्म, बुक में 360 दिन लिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बुक में 360 लिया, हमने 365 डेज ले लिया। अब 94.68। अब, अब सुनोगे ध्यान से सर, अगर ये नेट कैश इनफ्लो होता, अगर ये नेट कैश इनफ्लो होता तो उस पे जो ब्याज है 3 दिन का, क्या कस्टमर को पास करते, क्या कस्टमर को ट्रांसफर कर देते? आंसर ये है, तीन चीजें तो है यार। इस पे जो इंटरेस्ट की कमाई, अभी तो हमारा पैसा फंसा तो हमने कस्टमर से लिया, अगर हमारा पैसा नहीं फंसता, हमारे पास एक्स्ट्रा मिल जाता, तो क्या कस्टमर को ट्रांसफर करते? कैसे करते? जब बड़ा बड़ा अमाउंट ट्रांसफर नहीं कर रहे तो छोटा मोटा थोड़ी ट्रांसफर करेंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। इससे क्या सीखने को मिला जिंदगी में, इससे लाइफ में क्या सीखने को मिला? <laughs> कभी लेट मत होना, बस इतना याद रखना। ठीक, ओके, ठीक है सर, ये भी बात समझ में आई। तो देखा जाए, देखा जाए तो अब मैं कस्टमर से कितना कितना पैसा वसूल करूँगा, सीधी सी बात है। कौन सी तारीख को पैसे वसूल करोगे? तेरह तारीख को। कौन कौन सा पैसा वसूल करोगे?
ये इनफ्लो है एक्चुअली, मैं आउटफ्लो लिख दिया था, ठीक है। तो हाँ, मैं क्या बोल रहा था सर, आप ये बोल रहे थे कि तेरह तारीख को भाई साहब आया राम, तो उससे क्या क्या वसूल करोगे। जैसे ही आया मैंने बोलते वो प्लीज एक्सटेंड करवा दो, बोले एक्सटेंशन की बात होगी होगी होगी, रुक जाओ अभी। सबसे पहले तो कैंसिलेशन चार्जेस दो। बोले कितना, वो निकाले थे 156 कुछ आया था, 156 500 दीजिए, पहले टेबल पे रखिए। बोले बस, बोले स्वैप लॉस, बोले वो भी दे दीजिए, बोले बस, और बोले इंटरेस्ट वो भी दे दीजिए, तीनों चीज दे दीजिए। वो तीनों चीज वसूल करेंगे। फिर सुनेंगे, अच्छा अब बोलो क्या बोल रहे थे आप, अब पूछना, अब बोलिए क्या बोल रहे थे आप। और उन्होंने कहा कि सुनो ना यार, मैं क्या बोलने आया था, मैं ये बोलने आया था वो पैसा तो ले लो आप, पर ये मैं ये बोलने आया था इस डेट में कि प्लीज एक्सटेंड कर दोगे क्या, गुनाह हो गया, बस इतना बोलने भर आया था, पर आप पैसे तो देने पड़ेंगे। और कौन सी डेट के लिए एक्सटेंड करना है, कौन सी डेट के लिए एक्सटेंड करना है, देखिए एक बार, वो बोल रहा है कि 10 अगस्त के लिए एक्सटेंड कर दोगे क्या, मतलब हम कह रहे हैं कि 10 अगस्त का, ऐसे लिखता हूं, आप भाई नया कॉन्ट्रैक्ट बुक कर लो, नया कॉन्ट्रैक्ट हम आपको बेच रहे थे ना, अब हम आपको 10 अगस्त को बेचेंगे, दिक्कत क्या है। अब बस एक चीज बता दो, नया रेट क्या आएगा, दिख रहा है रेट्स इतने सारे, नया कॉन्ट्रैक्ट बुक कर रहा है, यस, कौन, राम, कि प्लीज जो डेट है उसको 10 अगस्त कर दो, नया रेट क्या आएगा। दीपक का आंसर है 64.3500 और निशिता का है 64.2500। नया रेट क्या आएगा। मानसी का भी है 64, प्रशांत से, वाह बॉयज बॉयज अलग हो गए, अ, आकाश का ठीक 64.35। पहली बात, सुनील का भी 64.25, मतलब इस पे भी आपके मतभेद है, सब अलग-अलग बोल रहे हैं। पहली बात, आप कौन सी डेट में खड़े हो, 10 जून में कि 13 जून में, जब कस्टमर से बातचीत चल रही है, जब कस्टमर भाई साहब आया ना, तब आप कौन सी डेट में खड़े हो, 10 तारीख को खड़े हो कि 13 तारीख को खड़े हो, सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है।
सर हम कौन सी डेट में खड़े? दस को तो नहीं हूँ, दस को तो आए नहीं भाई साहब, तेरह जून को खड़े हैं। तो हमारे लिए दस जून के रेट किसी काम के है ही नहीं है, ये तो हो चुका, जो हो चुका उसकी बात क्यों, आप तो तेरह तारीख को खड़े हो ना। चलो जी, तो अब तेरह तारीख के रेट्स देखना है ना आपको, ये तो दस तारीख बीत चुकी है यार, आप यहाँ, यहाँ के बहुत सारे रेट्स है वो हमारे काम के नहीं है, हम तो यहाँ तेरह तारीख को खड़े हैं ना। ओके सर, तो दस तारीख के रेट्स काम नहीं आएँगे। तो सर तेरह तारीख को कौन सा वाला रेट सिंपल दिख रहा होगा, तेरह तारीख को देखो forward रेट कौन कौन से अवेलेबल है, स्पॉट है, जून है, जुलाई है, अगस्त हमारे काम का कौन सा, अगस्त वाला। दीपक का कहना है कि ड्यू डेट दस अगस्त है। हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हो, ड्यू डेट दस अगस्त है, सही बोल रहे हो। हाँ तो मैंने कब मना किया कि ड्यू डेट दस अगस्त नहीं है, ड्यू डेट दस अगस्त है, पर दस अगस्त को तो कस्टमर आया नहीं ना। एक बात बताओ, सुन लो, पहले कंफ्यूजन खत्म करते हैं। आप बैंक के पास जाते हो दस जून को, बैंक के पास जाते हो तो वो ये वाले रेट्स बताता है। अब जब आप तेरह जून को बैंक के पास जाते हो तो ये वाले रेट्स बताता है, ठीक है। कस्टमर जो आया है वो दस जून को आया नहीं है आपके पास, ये रेट ये तो दो दिन पहले हो चुका है, उसको भूल जाओ। आप आ गए हो तेरह जून को और कस्टमर आपके पास तेरह जून को आया भाई, तेरह जून को, ठीक, ओके। अब तेरह जून को कौन सा वाला रेट देखना है सर? अगस्त वाला। सर अच्छा ये बात है, बच्चों के मन में क्या है मालूम है? बच्चों के मन में है कि सर ये तो तेरह अगस्त का रेट है, ऑप्शन forward Contract. सर मतलब हम ये सोच रहे थे कि एक दिन पहले आप टाइम पास कर रहे थे, टाइम पास मैं कुछ भी नहीं करता हूं। ऑप्शन forward Contract बस इसी दिन के लिए मैं उन्हें वो ऑप्शन forward Contract का नाम लिया था, याद है ऑप्शन forward Contract? हाँ सर, it means तेरह जून को है, अगस्त में कभी भी आप कॉन्ट्रैक्ट खरीद सकते हो, अगस्त में कभी भी। ओके, तो रेट आएगा sixty four point two five double zero. बाप रे बाप, चलो अब मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई प्रॉब्लम होगी इसमें। रेट फाइनल है sixty four point two five double zero plus margin, ठीक है, बात सही है। अच्छा उसने मांगा है क्या सर, मांगा है क्या ये बताओ। न्यू कॉन्ट्रैक्ट रेट हो जाएगा ये तो सर कर लेते हैं। New contract rate point number कौन सा, new contract rate point number five. सुन लो एक बात और बोल देता हूँ, पता नहीं आपको भी ऐसी दिक्कत आ जाए, फिर से बोल रहा हूँ, हालाँकि कल समझा चुका हूँ, पर दिमाग है कभी भी कैसे भी चलता है। तो कुछ बच्चों का कहना था सर इंटरेस्ट तो वसूल करोगे ही करोगे, और नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का लॉस है ये भी तो वसूल करेंगे इससे। भाई साहब ये हो चुका है, और कहाँ एडजस्ट हो चुका है, स्वैप में एडजस्ट हो चुका, वापस स्टोरी नहीं सुनाऊँगा, कल सुना चुका हूँ। तो जिन बच्चों को डाउट आएगा कि सर ये नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का भी तो लॉस है ना यार, ये भी तो वसूल करेंगे, स्वैप लॉस में आ चुका है वो, ठीक है, ओके सर। अगस्त रेट अवेलेबल ऑन तेरह जून, ये सब लिखना नहीं पड़ता, हाँ स्वैप लॉस में आ गया है, बस वही चीज मैं आपको बता रहा हूँ, ये सब लिखना नहीं पड़ता, ये तो मैं आपके लिए लिख रहा हूँ। Okay sir, August rate on available on तेरह जून। और कौन सा भाई आप क्या कर रहे थे सर, बैंक बेच रहा था, ठीक है भाई मैं फिर से बेच देता हूँ, उसमें क्या दिक्कत है, बेच ही तो रहे थे हम। तो sixty four point two five double zero spot August rupees sixty four point two five double zero, और प्लस क्या करोगे सर, प्लस मार्जिन, और मार्जिन क्या आएगा सर, मार्जिन आएगा point one percent, sixty four point three one four two rounded off.
Sixty four point three one five zero. Sir और कौन-कौन से बच्चों के क्या-क्या डाउट्स आए थे जरा ये भी बता दो। हाँ एक डाउट और पूछा, अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, खत्म होने के बाद, पर एक डाउट तो मैं अभी भी डिस्कस कर सकता हूँ। उनका कहना है, उनका क्या कहना था सर, सर सर इससे नहीं, यहीं से बता देता हूँ। बोले सर ये स्वैप लॉस है, मानते हो? हमने कहा। बोले सर ये क्या होगा, ये यहाँ से खरीदेगा, ये यहाँ बेचेगा ना सर? यस सब बेचेगा ये बैंक, मतलब ये वाली बैंक खरीदेगा। हाँ जब ये बैंक खरीदेगा तो खरीदने के रेट में से तो मार्जिन माइनस होना चाहिए, तो आपने माइनस क्यों नहीं किया? ऐसा डाउट आता है बच्चों का कि सर मान लो, मान लो कि इस बैंक के लिए ये कस्टमर है, तो यार ये बैंक खरीद रहा है तो इसमें से तो मार्जिन माइनस होना चाहिए ना, फिर मार्जिन माइनस क्यों नहीं किया? और जब बेच रहा है ये बैंक तो मार्जिन प्लस होना चाहिए, मार्जिन प्लस क्यों नहीं किया? मार्जिन का एडजस्टमेंट किया क्यों नहीं आखिर? मैं आपका स्टूडेंट, प्लीज मुझे बताओ आप मार्जिन का एडजस्टमेंट आखिर हो क्यों नहीं रहा आखिर? हाँ जी कोई है जो बताएगा मुझे क्यों नहीं हो रहा आखिर मार्जिन? हाँ निशिता बिल्कुल सही, आकाश वाह समझदार बच्चे। हाँ क्योंकि सर ये बैंक से बैंक के साथ डील हो रही है, इंटर बैंक रेट है, और इंटर बैंक रेट है और बैंक के बैंक के साथ है तो मार्जिन नहीं आएगा। मार्जिन कब लगता है? जब कस्टमर के साथ डील होती है। बिल्कुल सही, मजा आ गया। ठीक है सर, आपके रहते हुए डाउट का मुझे टेंशन नहीं है। ओके बिल्कुल सही, सभी बच्चे सही हैं यार। चलो खत्म करें इस बात को। यस, और एक चीज पूछा था शायद सर, टोटल कॉस्ट पूछ रहा है, टोटल कितना पैसा वसूल करेंगे कस्टमर से? टोटल कॉस्ट सर एक तो cancellation charges 156 500।
One fifty six five hundred. Okay sir, swap loss भी वसूल करेंगे। और स्वैप लॉस कितना आया था भाई सर? थर्टी थाउजेंड। और interest on outlay of fund, और इंटरेस्ट 94 कुछ आया था हमारा, है ना? इंटरेस्ट आया था कुछ 94, मैं वही लिख रहा हूँ, 94.68। One eighty six five nine four point six eight, this is total cost. तो ये सब कहानी है। तो पूरा एक घंटा लगा है इस क्वेश्चन को। यस, पूरा एक घंटा। सर ये क्वेश्चन 20 नंबर का आएगा क्या? 20 नंबर का क्वेश्चन नहीं है दीपक, एक्सप्लेन करने में टाइम लगा है। मैं आपको बता रहा हूँ, एक्सप्लेन करने में टाइम लगा है। बाकी क्वेश्चन तो आपने, आपको सीरियसली बताऊं, इस डायग्राम से ही सब कुछ हो चुका था, और इस डायग्राम को बनाने में आपको 5 मिनट से भी ज्यादा कम लग टाइम लगेगा। इसी में सब हो गया। स्वैप लॉस तो दिख रहा है आपको भाई, कुछ नहीं बोलूं, बस दो लाइन खींच दूं, बोलो स्वैप लॉस, तो आप वैसे देखकर बता दोगे कि ये स्वैप लॉस है, ठीक है। तो समझाने में टाइम लगा बस, और कुछ नहीं है। क्वेश्चन बड़े जल्दी हो जाते हैं। अच्छा चलो, अब मैं आपसे कुछ बातें करना चाह रहा हूं। क्वेश्चन खत्म हो चुका है, सुनना ध्यान से, सुनोगे ध्यान से। सर मान लो कस्टमर यहां आता 12 तारीख को, मान लो कस्टमर आ जाता 12 तारीख को। अब बस मुझे बताते जाना कि आपका दिमाग कितना चलता है और आरबीआई की गाइडलाइन क्या बोलती है, फेडाई की गाइडलाइन।
अगर कस्टमर आ जाता बारह तारीख को, ओके, तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होता। सर एक्सटेंशन के लिए आ रहा कि हाँ जी एक्सटेंशन के लिए, तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होता कि कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं होता? सर कॉन्ट्रैक्ट तो किसी भी हालत में कैंसिल करना पड़ेगा, एक बात समझ लेना, अगर ड्यू डेट के बाद आ रहा है कस्टमर तो कॉन्ट्रैक्ट तो किसी भी हालत में कैंसिल करना पड़ता, किसी भी हालत में कैंसिल करना होगा, ठीक है, कैंसिल तो करना ही पड़ेगा, किसी भी हालत में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना होगा, किसी भी हालत में। और कॉन्ट्रैक्ट अगर कैंसिल होता तो वही तीनों चीजें वसूल होती, कैंसिलेशन चार्जेस, ओके, और कैंसिलेशन चार्जेस के अलावा कैंसिलेशन चार्जेस, उसके अलावा स्वैप लॉस, उसके अलावा इंटरेस्ट, ठीक है। सर स्वैप किस दिन होता? अगर वो बारह तारीख को भी आता तो स्वैप तो यही होता, उसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। स्वैप तो ओके सर, स्वैप तो यहां होता। और सर कैंसिलेशन रेट कौन सी डेट का आता? Important cancellation rate, cancellation rate समझ रहे हो ना, कैंसिलेशन चार्जेस के लिए अपोजिट रेट लेना पड़ता। सर वो जिस दिन आता बारह तारीख का आता, बारह तारीख को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होता ना, तो बारह तारीख का रेट ले लेते कैंसिलेशन रेट, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। नहीं सर, कैंसिलेशन रेट बोल रहा हूं तो समझ में आ रहा ना, अपोजिट रिवर्स कॉन्ट्रैक्ट सर बारह तारीख को होता। तीसरा इंपॉर्टेंट, हाँ, इंटरेस्ट कितने दिन का लगता, इंटरेस्ट कितने दिनों का लगता? अगर कस्टमर बारह तारीख को आता तो इंटरेस्ट कितने दिनों का लगता? दो दिन, सही है, कॉमन सेंस है यार, ठीक है। अच्छा और एक बात पूछ रहा हूं, कस्टमर आया बारह तारीख को, कस्टमर आया बारह तारीख को, अब भाई देर हो गई तो हो गई, हमने कहा कस्टमर आपको दस तारीख को आना चाहिए था, बात हुई थी कि हम आपको डॉलर बेचेंगे, तो कस्टमर दो दिन लेट आया, बोलते सुनो मैं खरीद रहा हूं ना डॉलर, मैं कैंसिल भी नहीं कर रहा हूं, मैं एक्सटेंशन भी नहीं कर रहा हूं, मैं डॉलर खरीद रहा हूं, मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूं कॉन्ट्रैक्ट को, मैं खरीदने को तैयार हूं, तो भी क्या कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होता? कस्टमर भाई साहब आया बारह तारीख को, दो दिन लेट, बोलता है यार सुनो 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 बैंक, मैं कैंसिल नहीं करना चाहता, मैं एक्सटेंड भी नहीं करना, मैं खरीदने को तैयार हूं, प्लीज मुझे दे दो, आप खत्म करो काम, मत करो यार ये सब सारी चीजें, कैंसिलेशन चार्जेस, स्वैप लॉस, ये सब कुछ मत करो, प्लीज कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल मत कीजिए, तो भी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा। बात वो किसी भी कारण से आए कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा। सर प्लीज लिखवाओगे क्या? हाँ मैं लिखवाऊंगा, पहले हम डिस्कस तो कर ले, ठीक है, ओके।
कस्टमर आया पंद्रह तारीख को, हे भगवान, पंद्रह तारीख को, वो जो तीन दिन का पीरियड था ना वो भी निकल गया, पंद्रह तारीख को आया भाई साहब। क्या कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा? यस। किस दिन होगा? कस्टमर पंद्रह तारीख को आया, वो तीन दिन भी निकल गए, उसके दो दिन बाद आया, किसी भी वजह से आया, चाहे कैंसिल करवाने के लिए आया हो, चाहे अगर बोलेगा कैंसिल करवाने के लिए आया हूँ तो भाई साहब लेट हो गए, हम तो ऑलरेडी तेरह तारीख को कैंसिल कर दिए, तेरह तारीख को कैंसिल कर दिए, हम ऑलरेडी तेरह तारीख को कैंसिल कर दिए। ओके ओके ओके, हम ऑलरेडी तेरह तारीख को कैंसिल कर दिए, ठीक, तो फिर तो बात खत्म। स्वैप लॉस बिल्कुल अब इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, दिल खुश हो जाएगा अगर जवाब दे दिया तो। इंटरेस्ट कितने दिन का आएगा? कस्टमर यहाँ आ रहा है पंद्रह तारीख को, पंद्रह तारीख को आ रहा है कस्टमर, पंद्रह तारीख को आ रहा है। <coughs> बोले वो जो भी पैसा वैसा है ना मैं पंद्रह को दूँगा, पंद्रह को आया तो पंद्रह को देगा, यहाँ थोड़ी नहीं दे देगा वो तो, तेरह को थोड़ी नहीं देगा पैसा। कॉमन सेंस लगाओ यार, सामने वाले से जो भी वसूल करना है, जो मेरा पैसा फंसा है सामने वाला देगा, मैं तो वसूल करूँगा, चाहे स्वैप लॉस के रूप में ले लो या कैंसिलेशन चार्जेस के रूप में, पर वो तो यहाँ आया नहीं, वो तो यहाँ आया पंद्रह छह को। सोच के बताओ इंटरेस्ट कितने दिन का आएगा, आपको सोच लो यार। कस्टमर भाई साहब तो यहाँ आया नहीं, मेरा जो पैसा ब्लॉक हुआ उसी पे तो मैं इंटरेस्ट मांग रहा हूँ। ओके, तो वो तो यहाँ आया नहीं, वो तो पंद्रह तारीख को आया। अगर वो पंद्रह को आया तो इंटरेस्ट तो लूँगा मैं उससे। सोच के बताओ, सोच के कॉमन सेंस लगाकर कि इंटरेस्ट कितने, कॉमन सेंस, इंटरेस्ट कितने दिनों का आएगा? बिल्कुल सही, इंटरेस्ट जो है वो तीन दिन का ही आएगा, इंटरेस्ट तीन दिनों का ही आएगा। कॉमन सेंस के हिसाब से पाँच दिन का होना चाहिए, पर इंटरेस्ट तीन दिनों का ही आएगा। That's it. Sir ऐसा कहाँ लिखा है? फडाई का रूल्स है, रूल एट और रूल सिक्स, उसको पढ़ोगे तो उसमें लिखा है इंटरेस्ट लगेगा या तो तीन दिन या तो फिर कस्टमर उससे पहले अगर आता है तो उतने दिन, इसके बाद इंटरेस्ट नहीं लगता है। ठीक, ओके। तो लिखना तो बहुत कुछ है, पर कुछ चीजें हमको याद रखने वाली बात क्या है? याद रखने वाली बात है कि जब भी ड्यू डेट के बाद होता है, ओवर ड्यू होता है, ओवर ड्यू, ओके, जब भी ओवर ड्यू होता है तो चाहे कैंसिलेशन की वजह से लॉस हो रहा हो, चाहे कुछ भी क्यों ना हो, हम कस्टमर से पैसा वसूल कर सकते हैं, करेंगे, पर हम कस्टमर को पास नहीं करेंगे, कस्टमर को ट्रांसफर नहीं करेंगे। हाँ, तेरह जून को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा, पर तेरह जून को बैंक को पैसा नहीं मिल रहा है निशांत। बैंक को जो पैसा मिल रहा वो तो जब कस्टमर आएगा तब देगा ना। खैर, हमें, हम क्यों इस बात पे लड़े, मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि इंटरेस्ट तीन दिन का ही आएगा, और मैं क्या आईसीएआई भी सहमत है, ठीक है, ओके ओके सर, मैं सहमत हूँ, मुझसे गलती हुई थी, इंटरेस्ट तीन दिन का ही आएगा, वैसे भी तीन दिन का ही लिखना था, कॉमन सेंस नहीं चलेगा। ओके, तो मैं कह, क्या कह रहा हूं कि आ, हम लोगों को नोट्स बनाना है, पर नोट्स बनाने से पहले कुछ चीजें याद तो रह जाए कि सर अगर कस्टमर की वजह से हमें किसी भी टाइप का नुकसान है तो हम उससे वसूल करेंगे, लेकिन उसको फायदा है तो हम उसको पास नहीं करेंगे, हम उसको ट्रांसफर नहीं करेंगे। ठीक है, एक चीज तो बात है। दूसरा, चाहे किसी, चाहे ड्यू डेट के बाद वो किसी भी वजह से आएगा कस्टमर, किसी भी वजह से, वो बोलेगा कि मुझे एक्सटेंड करवाना है, वो बोलेगा कि मैं खरीदने को तैयार हूं, वो बोलेगा कि नहीं नहीं मैं कैंसिल, किसी भी वजह से कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। और जब कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा तो तीन चीजें वसूल की जाएगी, एक कैंसिलेशन चार्जेस, एक स्वैप लॉस। सादाब का कहना सर कस्टमर आया ही नहीं तो उसके घर जाएंगे, आप क्या सोच रहे हैं, ऐसा थोड़ी नहीं छोड़ेंगे, उसके घर जाके उसका जमीन जायदाद बेच के पैसा लेकर आएंगे।
ठीक है, अब बैंक, बैंक तो ऐसे, बैंक तो लोन देता तो छोड़ता नहीं है, तो ऐसे कैसे छोड़ेगा इतनी बड़ी ट्रांजैक्शन पे। ठीक है, चलो जी, अभी, अभी सुन तो लो, सुन तो लो मेरी बात। ठीक है सर, बात समझ में आ गई है कि किसी भी वजह से कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा। बस ध्यान देने वाली बात है कि कैंसिल जो है वो यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है। ठीक है सर, हम समझ गए, इसका एक प्रॉपर नोट्स बना लेंगे। यस, अब और एक बात बताने जा रहा हूं, आज से ठीक दो साल पहले ये जो डेज थे जो मिल रहा था ना एक्स्ट्रा दिन, तीन दिन, वो तीन दिन नहीं थे, वो पंद्रह दिन थे, वो तीन दिन नहीं थे, दो, दो ढाई साल हो गया, पुराना रूल्स चलता था। और पहले हुआ था पंद्रह, पंद्रह दिन और काउंट कर लो, तो ये टोटल मिलाकर पच्चीस छह तक ग्रेस पीरियड मिलता था, पच्चीस छह। और अगर पच्चीस छह तक कस्टमर नहीं आया तो हम ऑटोमेटिक कैंसिलेशन हो जाता था। प्लीज ध्यान से समझ लो यार। ओके, तो करीब दो ढाई साल पहले की बात, पहले पंद्रह दिन का ग्रेस पीरियड मिलता था, बहुत अच्छी बात है। तो पहले क्वेश्चन दस जून और तेरह जून नहीं हुआ करते थे, पहले क्वेश्चन हुआ करते थे दस जून और बीस जून, दस जून और बीस जून। और कस्टमर जो आता था वो कौन से जून को आता था? वो बीस जून को आता था। हालांकि मतलब सर कस्टमर यहां बीच में आता था, यस कस्टमर बीच में आता था। हाँ साहब, मैं सारी बातें डिस्कस करूंगा, पर पहले बस मेरी थोड़ी सी बात सुन लीजिए। पहले जो था, पहले पंद्रह दिन का ग्रेस पीरियड हुआ करता था, ठीक है, तीन साल हो गया होगा उस बात को। तो मेरा, मेरा क्या सारे टीचर्स का अमेंडमेंट वीडियो डला हुआ है इस पर। ओके, तो ये, अ, ठीक है सर, बात समझ में आ गया। और फिर क्वेश्चन ऐसा हुआ करता था, यहाँ बीस जून हुआ करता था और फिर हम दस दिन का इंटरेस्ट लेते थे, ठीक है, सारी बातें वही चलती थी बाकी। ओके, उसके बाद आईसीएआई ने अमेंडमेंट लाया, सभी ना रूल ही चेंज हो गया, रूल्स चेंज हो गए तो अमेंडमेंट तो आना है। आईसीएआई ने अमेंडमेंट लाया स्पेशली और बोला कि भाई सब बच्चों सुन लो और सारे टीचर सुन लो, जो पंद्रह दिन था अब वो दस दिन हो गया, और उस पर रेगुलर क्वेश्चन दिया, एक अटेम्प्ट, दो अटेम्प्ट, तीन अटेम्प्ट, रेगुलर क्वेश्चन दिया। नया रूल्स आया था, नया एक्ट आता तो थोड़ा सा लगता है ना। ओके, तो इस तरह से काम होते गया। अच्छा, सर्विस टैक्स किसी को याद है कि सर्विस टैक्स कोई है जो सर्विस टैक्स में अभी काम कर रहा हो या अभी अभी पढ़ा है सर्विस टैक्स? हाँ जी, आप लोग ऑफिस जाते हो तो सर्विस टैक्स पढ़ते हो या सर्विस टैक्स कुछ याद है या प्रैक्टिस करते हो कोई सर्विस टैक्स में?
मेरे ख्याल से कोई ऑफिस। दीपक का कहना है सर जीएसटी। जी जीएसटी क्यों भाई? आपके पेपर में सर्विस टैक्स नहीं आता है क्या? आप जो एग्जाम देते हो उसमें सर्विस टैक्स आता नहीं है क्या? क्या बात कर रहे हैं, सर्विस टैक्स नहीं आता आप लोगों को? वाह अच्छी बात है, फिर तो, फिर तो बात ही खत्म हो गई। ओके ठीक ठीक ठीक। अच्छा सर अभी जीएसटी है, सर्विस टैक्स खत्म हो गया, मतलब आप दीपक ये कहना चाहते हो जो पहले खत्म हो चुका है वो अभी आ नहीं सकता, आपका ये कहना है क्या सर? कहना क्या चाहते हो बस इतना बता दो, बस कहना क्या चाहते हो। कहने इतना दुख के साथ कहना पड़ रहा है, ये अभी नवंबर का पेपर है, नवंबर अटेम्प्ट, ये, ये जो गया, और कौन पेपर बनाता है भगवान ही जानता है यार। मतलब यार कुछ तो शर्म करो, बच्चों की बैंड बज गई, उन्होंने तो उठाया और चिपका दिया। सोचो आपको सर्विस टैक्स आ जाए क्या होगा भाई, कैसे सर्विस टैक्स दे सकता है यार आईसीएआई। ये अभी का पेपर है नवंबर का, सेम क्वेश्चन, कुछ नहीं है, सारी चीजें वही है, सब वही है। भाई साहब ने लोगों ने पुराना क्वेश्चन उठाकर डाल दिया और डेट लिख दिया है, डेट पक्का मैंने बताया ना पुराना वाला क्वेश्चन है, दस जून और बीस जून। क्या करें, दस जून और बीस जून। और मैं चिल्ला चिल्ला कर बोलते रहे कि यार तीन दिन में कैंसिल हो जाएगा, तीन दिन में कैंसिल हो जाएगा। अब कहाँ तीन दिन में, यहाँ तो रूल्स लग गए पंद्रह दिन वाला, और पंद्रह दिन वाला तो तीन साल पहले ही खत्म हो चुका है, इंस्टीट्यूट खत्म कर दिया। और चाहो तो आप अपनी एएफएम के मॉड्यूल में पढ़ना, खत्म है वो, साफ साफ लिखा तीन दिन में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाएगा, ऑटोमेटिक कैंसिल। अब यहाँ उसने दस जून और बीस जून में पुराना वाला क्वेश्चन उठाया कहीं से और छाप दिया, और उसको ये भी नहीं मालूम कि रूल्स क्या है। इस अटेम्प्ट का पेपर है सर, ये अटेम्प्ट का पेपर आपके पास होगा, मतलब ये पेपर है नवंबर ट्वेंटी थ्री का। और सर जैसे पेपर आया मेरे तो होश उड़ गए, मतलब लाए, मतलब मैं बच्चों से बात करने की स्थिति में नहीं बचा कि यार अब मैं इसमें क्या करवा सकता हूँ, कुछ नहीं कर। हालाँकि मैंने बच्चों को बताया था कि देखो पहले ऐसा चलता था, पर मैंने कहा भूल जाओ, बच्चे भूल गए।
बाकी सारी चीजें वही मांगा था। ये इस अटेम्प्ट का पेपर है बेटे, आठ नंबर का क्वेश्चन, वही चीजें हैं, एक्सचेंज डिफरेंस वही, okay, swap loss okay, interest on fund, cancellation charges, सब वही चीजें। तो अब इसके लिए कुछ किया ही नहीं जा सकता। और मेरी आदत नहीं यूट्यूब पर मैं ये बोलूं कि ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, क्लास में तो मैं बात कर सकता हूँ। नहीं देगा इंस्टीट्यूट कोई ग्रेस मार्क नहीं देने वाला, ना बोनस। उनका ये कहना ये क्वेश्चन तो ऑलरेडी आया हुआ है किसी जमाने में। आईसीएआई का सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या ये क्वेश्चन आया नहीं है? आया हुआ है भाई, पाँच साल पहले आया हुआ, तो बोले बस आया हुआ तो हमने वही तो क्वेश्चन दिया है। तो ये हाल है। अब बताओ, अब मैं बस यही तो पूछ रहा था आपसे कि अगर आपके पेपर में जीएसटी का पेपर देने जा रहे हो, इनडायरेक्ट टैक्स का, और सर्विस टैक्स पूछ ले, सर्विस टैक्स पूछ ले, वो तो गलत है यार, वो तो गया, जो गया उसको कैसे पूछ सकते हैं? वही है, ये रूल तो कब का चेंज हो गया। ओके सर, ज्यादा बात नहीं करते, <laughs> ज्यादा बात नहीं करते, कोई मतलब नहीं है। और उन बच्चों का क्या होगा, अब कुछ बच्चे सोचते सर दिमाग चला लेते, तीन, तीन तारीख को कैंसिल कर देते तीस दिन बाद। कुछ लोग बड़े इंटेलिजेंट है, बोलते सर कॉमन सेंस करते ना, दस तारीख ड्यू डेट है, तेरह तारीख को कैंसिल कर देते, खत्म। कहाँ से कैंसिल करते, तेरह का तो रेट ही नहीं दिया। तेरह तारीख का कैंसिल करने के लिए रेट चाहिए, कुछ नहीं दिया, बीस जून का रेट दिया, कैसे कैंसिल हो जाएगा? यहाँ आपको दस जून से पंद्रह जून, मतलब आपको यहाँ पंद्रह दिन वाला रूल्स मानना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, ठीक है। मतलब ये, ये जो क्वेश्चन आया था वो आया था old foreign exchange dealer association of India rules के हिसाब से, ओल्ड, जो कि हमारे आईसीएआई ने अपने मॉड्यूल से पूरी तरह से हटा दिया, ये बोलकर कि अमेंडमेंट हो चुका है। ठीक है सर, इन सब चीजों के लिए मेरे पास एक्चुअली टाइम नहीं है, तो मैं बहुत सारी बातें करने के चक्कर में नहीं हूँ। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव हमने बनाया है। एक क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन होमवर्क है, चार अप्रैल और सात अप्रैल वाला क्वेश्चन, ठीक है। ठीक है, होमवर्क। और सर इसको होमवर्क कॉपी में करना, रिपीट क्वेश्चन दे रहा हूँ, एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी होमवर्क कॉपी में।
ये क्वेश्चन नहीं होगा आपसे, ये क्वेश्चन तो करो। ठीक है, एक काम करते हैं, कल जो पहला, पहला फर्स्ट हाफ है, मतलब पहले जो फ-, एक घंटे में ये खत्म करेंगे और उसके एक घंटे में हम नॉस्ट्रो वॉस्ट्रो एक फॉरेन करेंसी अकाउंट है वो डिस्कस करेंगे। ठीक है सर, आप बोल रहे थे ना कि सैटरडे तक खत्म हो जाएगा, नहीं होगा, कुछ टॉपिक बचे हुए हैं। अगर मैं आपको समझा नहीं पा रहा हूँ यार तो फिर मैं बहुत ज़्यादा स्पीड से चल नहीं पाऊंगा, तो देखते हैं एक दो दिन में ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, बट कल पहले ये टॉपिक ख़त्म करेंगे, पैकअप, नोट्स लिखवाना, नोट्स लिखवा दूंगा, नोट्स ज़रूरी है वो मैं लिखवा दूंगा, और उसके बाद फिर हम फॉरेन करेंसी अकाउंट पढ़ेंगे। ठीक है जी, आज की क्लास ओवर कर रहा हूँ, गुड नाइट, बाय बाय। इसके लिए टेंशन मत लेना, इंस्टीट्यूट करते रहता है ऐसे, क्या कर सकते हो, बाय। और मालूम है इस इन चक्कर में ना पढ़ाने मैं ना बच्चों के सामने नजरें नहीं मिला पाता हूँ, बस इन चक्करों में, इन वजह से बस। ओके, गुड नाइट। ठीक है जी, Nishita good evening, good evening all of you. Sir कल कुछ डिस्कशन कर रहे थे, उसको खत्म करें क्या? दीपक गुड इवनिंग। ठीक है सर, जो डिस्कशन चल रहा था वो चल रहा था overdue forward contract, overdue forward contract. खास बात है कि अब इस पर मैं थोड़ी बहुत बातें लिखा सकता हूं, और लिखा क्या सकता हूं आप मुझे बताते जाओगे, मैं लिखते जाऊंगा, कुछ है नहीं। If sir लिखे क्या आपके साथ साथ? हाँ लिख लेते बेटे, जब तक सारे बच्चे भी आ जाएंगे। अच्छा good evening. If customer does not come till due, due date, due date तक आया नहीं भाई साहब, ठीक है, but come within 3 days. कल वाला होमवर्क हो गया था क्या? कल वाला होमवर्क बना लिया होगा, मुझे ऐसा लग रहा है। मुश्किल क्वेश्चन से मुश्किल कॉन्सेप्ट है। Three days from due date. इसका मतलब सर ये है ड्यू डेट, ओके, और यहाँ पूरे होते हैं तीन दिन, ओके, और जो कस्टमर आया है वो यहाँ कहीं आया है, यस, यहाँ आया कस्टमर। अगर कस्टमर यहाँ आया है तो क्या होगा सर? कस्टमर आएगा तो तीन ही चीज बोलेगा, देयर इज तीन possibility, there is three possibility, there are, there are three possibilities. क्या क्या बोल सकता है आकर? आकर पहले तो बोलेगा कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट, दूसरा क्या बोल सकता है भाई, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करो। दूसरा मैं लेने को तैयार हूँ एग्जीक्यूट। सर ऐसा वाला क्वेश्चन करवाओ ना जिसमें वो एग्जीक्यूट करेगा, करवा दूँगा, एग्जीक्यूट द कॉन्ट्रैक्ट। या तीसरा क्या बोलेगा सर प्लीज एक्सटेंड कर दीजिए। यहाँ आ रहा है ड्यू डेट से पहले आता तो बात ही खत्म हो गई थी, भाई साहब यहाँ आ रहा है ड्यू डेट के बाद, या तो कैंसिल करने के लिए आ रहा है, या तो एग्जीक्यूट करने के लिए आ रहा है, या तो एक्सटेंड करने के लिए आ रहा है। कुछ के लिए भी आए, पहला काम होगा कि original contract will be cancelled. In any situation original forward contract will be cancelled and following amount will be recovered by bank from customer. क्या क्या रिकवर करोगे? Swap loss, okay sir, swap loss किस दिन होगा? स्वैप लॉस यहां होगा ड्यू डेट को। अच्छा, उससे पहले क्या और cancellation charges, third interest on outlay of fund. Interest, इसमें दिक्कत है, interest on outlay of fund कहां से कहां तक, कहां से कहां तक कितने दिनों का इंटरेस्ट चार्ज होगा? फ्रॉम ड्यू डेट टू, लगाओ दिमाग, ड्यू डेट से कब तक? थ्री डेज पक्का ना? थ्री डेज ना यार, सिंपल है, सब एग्री हो? Due date plus three days. सब लोग, सादाब का भी वही कहना है और निशिता का भी वही कहना है। और बा-, ओके, तो बाकी लोगों को समझ में नहीं आया, बाकी दो लोगों ने रिप्लाई किया, गुड, ठीक है जी।
हाँ ये बात अब अक्षय, अक्षय का कहना सर तीन दिन कैसे हो सकता है? मान लो कस्टमर दो दिन बाद ही आ गया तो, मान लो कस्टमर दो दिन बाद ही आ गया तो दीपक साइलेंस का मतलब सर खामोशी का मतलब इजहार होता है, सॉरी इकरार, ठीक है बेटे ये लो, खामोशी का मतलब इकरार कैसे हुआ बेटे? अगर कस्टमर दो, दो दिन बाद आ गया तो फिर क्या होगा? कस्टमर सर पहले आ गया तो पहले, तो बस मैं तो कह रहा हूँ ना कस्टमर आएगा, कस्टमर नहीं आता तो तीन दिन। <coughs> Okay, from due date, from due date to cancellation date लिख दूँ सर। कैंसिलेशन डेट का मतलब जिस भी दिन कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा उस दिन खत्म बात, ठीक है सर। ये तो केस नंबर वन। सर यहाँ मैक्सिमम थ्री डेज लिख दो, मैं नहीं लिखने वाला हूँ। मैं अभी बात किसकी कर रहा हूँ, अभी मैं बात कर रहा हूँ अगर कस्टमर आता है यहाँ, यहाँ। अब मैं केस नंबर टू बोलूँगा कि अगर कस्टमर यहाँ आएगा, वहाँ लिखवाऊँगा कुछ नहीं, बस आपसे अगर कस्टमर यहाँ आएगा तो क्या होगा, मतलब मैं क-, क्या कर रहा हूँ, केस नंबर टू। सर सांकेतिक भाषा में समझा सकते हो कि यस, बिना लिखे बात हो सकती है कि यस हो सकती है ना यार। ये है ड्यू डेट, ओके, और ये है हमारा तीन दिन। सर पंद्रह दिन लिखवाओगे क्या? मैं नहीं लिखवाने वाला हूं पंद्रह दिन। ये है ड्यू डेट, ओके, और भाई साहब यहां आ गया कस्टमर।
आ सकता है उसकी नींद ही नहीं खुली तीन दिन में, तीन दिन में उसको होश ही नहीं रहा कि मुझे जाना है, और तीन दिन बाद, चार पांच दिन बाद याद आया, ओहो यार वो तो कॉन्ट्रैक्ट बचा था, चलो चल के चल, चलते बैंक। अब बोलो, अच्छा एक बात और लिखना, एक बात और लिखना, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये तो लिख लिया है, पर ये जो तीन अमाउंट कभी ऐसा हो सकता है कि कस्टमर से रिकवर कर लेंगे, चाहे स्वैप लॉस है, चाहे कैंसिलेशन चार्ज है, चाहे interest on outflow of fund, हम कस्टमर से रिकवर तो करेंगे, पर यार कस्टमर के हित में रहा। अगर कस्टमर को पेबल आ गया, गलती से आ भी सकता ना कस्टमर को पेबल, तो क्या कस्टमर को देंगे? नहीं। ये तीनों अमाउंट कभी भी कस्टमर को ट्रांसफर नहीं होगा। हाँ सर ये भी लिखवाई दो ना, वैसे तो ये चीजें याद रहनी चाहिए, आप लेट से आए तो पेनल्टी है यार, पर सर हमें याद कहाँ रहता है, बात सही बोल रहे हो। Above amount shall not be transferred to customer. ठीक है सर, दैट्स इट। और इस बार तो कस्टमर ने हद कर दिया, मतलब तीन दिन को तो छोड़ो, यहां तो आया ही नहीं। वैसे तो पिछले केस में सिचुएशन में यहां आ गया था, यहां आ गया था, इस बार इधर आ रहा है, क्या होगा? तो मेरे ख्याल से समझ गए उसको क्या भा-, अ, आप देख लेना language. Such contract automatically cancelled on third day from due date. और बाकी सारी चीजें निकालोगे, वही चीज, स्वैप लॉस Cancellation charges और क्या इंटरेस्ट कहां से कहां तक, इंटरेस्ट कहां से कहां तक, क्या ये वाली लाइन चल जाएगी? Interest on outlay of fund from due date to cancellation date, क्या ये लाइन चल जाएगी कि वहां लाइन चेंज करना पड़ेगा? निशांत मैं समझा नहीं, कैश इनफ्लो होगा तो इंटरेस्ट रिसीवेबल होगा फ्रॉम कस्टमर से। नहीं ना यार, कैश आउटफ्लो मतलब बात समझने की बात है निशांत कि यार मैं बैंक हूं और कस्टमर की वजह से मेरे जेब मेरा पैसा ब्लॉक हो गया, वो करना पड़ा ना, क्या बोलते उसको, इधर से खरीदा, इधर मतलब समझ रहे हो ना कौन सी वाली बैंक, इधर जिससे अपने कवर कर रखा था उधर से खरीदा और उधर बेचा, या जो भी सिचुएशन हो, अगर बैंक का कस्टमर की वजह से जबरदस्ती पैसा ब्लॉक हुआ है ड्यू डेट को, तो वो जो पैसा ब्लॉक हुआ है उस पर तो मैं कस्टमर को छोड़ूंगा ना, उससे ब्याज ले लूंगा। पर अगर उस ट्रांजैक्शन की वजह से मेरे पास पैसा, मैं बैंक हूं, मेरे पास पैसा बच गया, तो उस पर मैं कस्टमर को इंटरेस्ट पास ऑन नहीं करने वाला। ठीक है सर, ओके। कुछ बच्चों का कहना है सर सीधी भाषा में लिखो ना तीन दिन, मैक्सिमम तीन दिन, उससे ज्यादा नहीं। ठीक है, तो यहां तक, यहां तक नहीं, बाकी तो यहां तो आप ही बोल दिए कि सर आपका जो कॉन्सेप्ट है वो गलत है, आप बोल रहे थे यहां तक, यहां तक इंटरेस्ट नहीं आएगा, इंटरेस्ट यहीं तक आएगा, बिल्कुल सही, आप जैसा बोलो। ओके, लिख लिया है ना, इसमें मैंने कुछ लिखवाया नहीं, आप समझदार हो। यहां ऑटोमेटिक कैंसिल होता है, इसलिए इसको आप ऑटोमेटिक कैंसिलेशन के भी नाम से जानते हो, automatic cancellation. Sir question number 96 बना रहा है, क्वेश्चन नंबर 96 बनाएंगे, अच्छे क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 96।
On 10 July importer entered into forward contract for bank. Importer है, है ना, ये काम की चीज, इंपोर्टर मतलब मैं इंपोर्टर, मुझे देना मतलब मैं बैंक से खरीदूँगा, यस, डॉलर पचास हजार, और कब, दस सितंबर को, at an exchange rate sixty six point eight four. तो सर सुनो ना, इसमें ना ऐसे पढ़ने से हमको थोड़ी सी दिक्कत होती है, थोड़ा सा डिजाइन विजाइन बनाए तो फटाफट से क्वेश्चन हो जाएगा। ओके सर, ये हो गया कस्टमर और ये हो गई बैंक, और बैंक क्या करने वाला है सर, बैंक बेचने वाला है। ओके तो सर फिर ये हो गई दूसरी बैंक, दूसरी बैंक से हमने कवर करके रखा है, यस। कितने डॉलर की बात हुई है, पचास हजार, किस रेट पर सर, sixty six point eight four double zero, और कब डिलीवरी चाहिए इसको, दस सितंबर। तो सर खरीदने कवर कितने में किया है, sixty six point six eight double zero, और कवर किसके लिए किया, दस सितंबर। बस मैं एक बात बोलना चाह रहा था, कल जैसे मैं क्लास पैकअप कर रहा था ना, उस समय किसी बच्चे ने कहा था सर ये क्वेश्चन आठ नंबर का दिख रहा है आपको। अब सुनो, अब वही सारी चीजें, उससे भी बड़ा क्वेश्चन है ये, मालूम है आपको, विश्वास नहीं होगा, उससे भी बड़ा क्वेश्चन है। उसमें तो सिर्फ कैंसिल करना था, तो स्वैप लॉस ये वो बहुत सारी चीज। इसमें कैंसिल भी करना है एक कंडीशन, दूसरा एग्जीक्यूट भी करना है, और तीसरा एक्सटेंड भी करना है। उससे भी बड़ा क्वेश्चन। सवाल ये है कि हम कितने टाइम में कर पाते हैं, पहले बिना लिखे और फिर लिख के। ओके सर, दस नौ, दस नौ के लिए कवर कर लिया, ठीक है, कवर किया 66.6 है। How the bank would react if customer request on 13 सितंबर। भाई साहब ड्यू डेट में नहीं आया, 10 सितंबर को आना चाहिए था, ठीक ड्यू डेट थी ना उसी दिन आया। बोलते प्लीज, हमने कहा बताओ, वो ये भी बोल सकता कि प्लीज कैंसिल कर दीजिए, या तो ये भी बोल देता चलो दे दो भाई जो भी आपका डॉलर है वो दे दो, या ये भी बोल सकता है एक्सटेंड कर दीजिए कब के लिए, 10 नवंबर। वाह सर, बेहतरीन क्वेश्चन, बेहतरीन, सब आ गया इसमें। इसमें कैंसिल भी आ गया, एग्जीक्यूट भी आ गया और एक्सटेंड भी आ गया। ठीक है सर, ओके। चाहे पहली बात आप 13 तारीख को आए हो, 10 तारीख को तो हमारा हाल बुरा हो गया ना, पहले 10 वाला काम निपटाए क्या? यस सर, पहले 10 वाला काम निपटाते हैं।
दस वाला काम जिसने ये बना लिया उससे क्वेश्चन बन गया। सर दस वाला काम है कि यार ये तो कब आएगा, तेरह को आ जाने दो, पर दस को तो ये मुझे ट्रांसफर करेगा, ट्रांसफर करेगा तो मुझे इधर ट्रांसफर करना पड़ेगा और कोई ऑप्शन बचा नहीं। रेट, रेट पहचानना आपका काम, रेट में मैं तो बिल्कुल मदद नहीं करने वाला हूँ, रेट पहचानना आपका काम। क्या हो गया है, रेट चाहिए मुझे। वाह, sixty six point one five double zero, बिल्कुल सही। इतना अच्छा फॉरेक्स समझ में आ सकता है, विश्वास नहीं हो रहा। Sixty six point one five double zero. Okay, Deepak, Nishant, Nishita सबका सही है। भेज दिया। अब और दिक्कत आ गया तो वापस खरीदना, forward Contract करना पड़ेगा खरीदने का। <clears throat> इसका स्वैप बोलते हैं, आप भी जानते हैं। Rate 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 sixty five point nine nine double zero, sixty five point nine nine double zero. सभी का आंसर यही है, sixty five point nine nine double zero. आकाश का भी यही है, सिक्स, निशांत का sixty six point three two double zero. Nishant क्या हो गया है आपको? Sixty six point three two double zero किस हिसाब से बोल रहे हो, मुझे समझाओगे? सबका answer sixty five point nine nine double zero है, सिवाय निशांत के। सर निशांत का कहना है सर ऐसे नहीं, आप थोड़ा डिजाइन विजाइन बनाकर बताओ तो बात खत्म हो। चलो डिजाइन बनाया, आप कहाँ खड़े हो? दस सितंबर, और ये रेट है तेरह सितंबर को। आप स्वैप किस दिन कर रहे हो? सर स्वैप तो हम दस तारीख को कर रहे हैं। ओके, forward Contract कब बुक करोगे? सर दस तारीख को। जब दस तारीख को करोगे तो तेरह तारीख का रेट क्यों ले रहे हो? हे भगवान, बात यह है कि ये दस तारीख का रेट है, ये तेरह तारीख का रेट है। मतलब सर ये है क्या, ये दस तारीख को तेरह, ऐसा नहीं है। अगर आप दस तारीख को खड़े हो तो दस तारीख का स्पॉट रेट दस तारीख को अवेलेबल है सितंबर का forward रेट, दस तारीख को अवेलेबल है अक्टूबर का forward रेट, दस तारीख को अवेलेबल है नवंबर का forward रेट। और जिस दिन कस्टमर आने वाला है ड्यू डेट तेरह सितंबर, तेरह सितंबर को अवेलेबल है स्पॉट रेट, सितंबर का forward रेट तेरह के बाद वाला, अक्टूबर का forward रेट, नवंबर का forward रेट। रेट क्या आएगा?
सभी बच्चों का आंसर आ रहा sixty five point double nine double zero और मुझे कोई वजह समझ में नहीं आ रही। मुझे, मैं इस दिन खड़ा हूँ, मैं यहाँ खड़ा हूँ, तो मुझे फ्यूचर के विषय में कैसे पता? आप कैसे sixty five point double nine double zero ले सकते हो? ओके सर, बात समझ में आ गई। Sorry Nishant, sorry sorry sorry. मतलब सर आपको पहले से पता था, मुझे पता था, मैं तो निशांत के साथ मजे ले रहा था। सिक्सटी कहाँ गया भाई? Sixty six point three two double zero. ठीक, गलती हो सकती है, ऐसा नहीं है कि गलती नहीं हो सकती, गलती हो सकती है। ओके चलो ये काम कर दिया, बस यही तो लिखना है, बाकी खेल खत्म हो गया। अब और मार्जिन दिया पॉइंट वन परसेंट, ठीक। Interest on outlay of fund दिया है ट्वेल्व परसेंट। ओके सर, तो हम लोग अब स्टार्ट कर रहे हैं। सर एक काम करते हैं ना, देखो कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल ही करना पड़ेगा। ओके हाँ, अक्षय का कहना है सर, अच्छा लैग हुआ था सिक्सटी सिक्स पॉइंट। अक्षय आप दस तारीख को खड़े हो और दस तारीख को जो रेट्स अवेलेबल है वो ये है, तो दस तारीख को होगा क्या? आप तेरह का तो रेट ले ही नहीं सकते, तेरह का तो हमको पता नहीं था, तो दस तारीख के यही रेट्स है बस, तेरह की तो बात मत करना, तेरह की बात तीन दिन बात करेंगे। ठीक है सर, ओके। अभी मेरा क्वेश्चन ये है कि चाहे आप कैंसिल करो, कैंसिल में तो कैंसिल है, चाहे आप एग्जीक्यूट कर लो, चाहे आप एक्सटेंड कर लो, कैंसिलेशन तो होगा। सर पॉइंट नंबर एक कैंसिल लिखते हैं और कैंसिलेशन का जो अमाउंट आएगा ना टोटल वो इधर चिपका देंगे। Wow, point number one, cancel the contract. तो भाई वन बाई वन ले, यस एक तो स्वैप लॉस आएगा, okay, swap loss, selling rate कौन सा है सर? बेचा है 66.1500 में। कौन सा स्वैप है ये, बाय सेल है कि सेल बाय है, वो लिख दूँ sir, sell by swap on 10 September, sell by swap. तो सेल कितने में किया है सर? सर सेल किया 66.1500, ओके, और वापस बाय करने का कॉन्ट्रैक्ट किया है कब? 66.3200। डिफरेंस सर 0.17। ये क्या हो रहा है? स्वैप लॉस, हाँ sir swap loss into contract size sir dollar पचास हजार। तो कैंसिलेशन चार्जेस सामने वाले से वसूल करेंगे। नहीं, इसकी कैंसिलेशन चार्जेस थोड़ी ना यार, ये क्या चीज है, पचास हजार। <coughs> सर ये स्वैप लॉस हुआ जो हम सामने वाले कस्टमर से वसूल करेंगे। आठ हजार पाँच सौ, बिल्कुल सही निश्चित था। दूसरा क्या है? दूसरा कैंसिलेशन चार्जेस, यस यहां कर लूं सर। दूसरा आएगा कैंसिलेशन चार्जेस। बैंक का ओरिजिनल किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट था सर? बैंक बेचने का, का कॉन्ट्रैक्ट था। ये, अ, कैंसिलेशन कब होगा?
हाँ दीपक, डिस्कस कर रहा हूँ। दोनों फॉरेन करेंसी हुई तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, आज तक ऐसा क्वेश्चन नहीं आया यार। सर कैंसिलेशन तो तेरह तारीख को होगा ना? यस थर्टीन, तो डेट लिख देता हूँ तीस नौ। दीपक का कहना यार मान लो सर रुपया ना हो, डॉलर पाउंड वगैरह, बेटे इसी को तो बच्चे संभाल नहीं पा रहे हैं, इसी को तो बच्चे संभाल नहीं पा रहे, कहाँ से इंस्टीट्यूट डॉलर पाउंड। ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट लोग छोड़ के आते हैं, ऑलमोस्ट। ओके देखो यार सीरियसली मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ कि नहीं होता फॉरेक्स, नहीं होता है, बहुत बड़ा चैप्टर है, करते करते थक जाते हो और पता नहीं इंस्टीट्यूट को पता है कि बच्चे करते करते थक जाते हैं, पता नहीं कहाँ से पता लगा लेता वो, और वो उठा कर देता है लास्ट का, लास्ट का, समझ रहे हो, उसको मालूम है कि लास्ट में बच्चा छोड़ेगा। और इंस्टीट्यूट को यह भी पता है कि हर चैप्टर में टीचर, चाहे टीचर कोई भी हो, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, कोई भी टीचर क्यों है, ये वाला टॉपिक लास्ट में ही करवाएगा क्योंकि इसी सीक्वेंस में फॉलो करेगा, और वो लास्ट वाला उठा कर देता है, बोले करो अब। और यहाँ तक आते तक ना बच्चे हाथ खड़े कर देते हैं, हो गया यार फॉरेक्स हो गया, बस वो यही तो चाहता है कि आप बोलो हो गया, और उसके बाद वाला क्वेश्चन वो उठा कर दे देगा। सारी मेहनत अभी तक की खत्म। और मेरे मन में भी आया यार उड़ाता हूं फटाफट से करवाता हूं खत्म। फिर मेरा मन बोला रुक जा, आपकी बातों में नहीं आना, हो जाने दो, फॉरेक्स हो जाने दो, अच्छे से हो जाने दो, मेरा दिल खुश हो जाए बस, अब हो ही गया है। ओके Contract कैंसिल ऑन तेरह नौ। सर तेरह नौ को, तेरह नौ को क्या करेगा बैंक, क्या करेगा तेरह नौ को, तेरह नौ को सर सेल करेगा, सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है, सेल तो करेगा। Sixty six point eight four double zero minus काटने के लिए कौन सा रेट लेंगे सर, बाइंग रेट। तो बाइंग रेट हमारे पास कौन सा है, buying rate, buying rate, buying rate, buying तेरह नौ यहाँ खड़े हो आप, रेट चाहिए, रेट बड़ा खेल सिर्फ रेट का है, बाकी और कुछ नहीं। निशिता का आंसर है सिक्सटी फाइव, बिल्कुल सही Nishita, sixty five point nine six double zero minus margin.
Sixty five point nine six double zero minus margin, sixty five point nine six double zero minus margin कितना था भाई? सब मार्जिन था point one percent. Sixty five point eight nine five zero है ना, राउंडेड ऑफ समझ गए हो आप, ठीक है सर। देखते हैं सर, बेच रहा सिक्सटी सिक्स पॉइंट और वापस खरीदा sixty five point eight nine five zero, तो सर ये हो गया कैंसिलेशन चार्जेस या गेन टू बैंक या प्रॉफिट टू बैंक लिखो, और इसी के लिए तो बिजनेस कर रहा है। किसी ने बोला था यार सर सुनो यार, आप बोल रहे थे कि क-, हमें जितना लॉस हो रहा है तो हम कस्टमर से वसूल करेंगे, याद करो सर, याद करो कॉन्सेप्ट। हम्म। तो सर कॉन्सेप्ट ये था कि आपने कहा था कि यार कस्टमर की वजह से जितना लॉस हो रहा है हम वसूल करेंगे, पर अगर कस्टमर को फायदा है, अर्ली डिलीवरी में ऐसा करते थे तो हम दे देंगे कस्टमर को, वो कस्टमर की वजह से, ये कस्टमर की वजह से नहीं है भाई, ये तो मेरा बिजनेस है, ये बिजनेस है, मैं बिजनेस कर रहा हूँ, ये पैसा कैंसिलेशन का तो पैसा हम कस्टमर से वसूल, इसी के लिए तो काम हो रहा है, हम प्रॉफिट कमाएँगे तो हम वसूल करेंगे। Sir point nine four five okay into contract size कितना, डॉलर पचास हजार, तो कैंसिलेशन चार्जेस कितना आ गया, four seven two five zero. Nishant, Nishant का कहना है अभी यार बैंक को फायदा तो बैंक पैसा वसूल करेगा, पक्का बैंक को फायदा है तो बैंक पैसा वसूल करेगा, पर यहाँ कैंसिलेशन चार्जेस माइनस में आता। कैंसिलेशन जो कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ गेन टू बैंक नहीं आता, यहाँ गेन टू कस्टमर आ जाता। मतलब यार कैंसिल करने से कस्टमर भाई साहब को फायदा हो रहा है, कैंसिल करने से अगर बैंक को फायदा है तो बैंक वसूल करेगा पचास हजार। अगर कैंसिल करने से कस्टमर को फायदा होता तो भी क्या हम कस्टमर से वसूल करते पचास हजार? अगर बैंक को लॉस हो जाता, यहाँ मैं इस सिचुएशन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इनकी बात नहीं कर रहा हूं, अगर यहाँ बैंक को लॉस हो जाता, बैंक को लॉस मतलब कस्टमर को फायदा, तो भी क्या हम कस्टमर से वसूल करते पचास हजार? नहीं, फिर जीरो। भाई मुझे फायदा तो मैं आपसे ले लूंगा, और अगर आपको फायदा तो हम नहीं देने वाले। ठीक है, ओके, ठीक है। अब बचा क्या sir? Interest on outlay of fund, interest on outlay of fund, interest on outlay of fund. हाँ, सिर्फ अर्ली डिलीवरी में पेमेंट करेंगे या फिर कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी जो शुरू में कर रहे थे क्वेश्चन, अर्ली डिलीवरी में कस्टमर को जाएगा पैसा या फिर कैंसिलेशन हो रहा है मैच्योरिटी से पहले या एक्सटेंशन हो रहा है पहली क्लास, उसमें हम कस्टमर से वसूल भी करते थे, कस्टमर को पे भी करते थे। तो सर देख, सर, सर कंफ्यूज हो रहा है, अगर कैंसिलेशन हो रहा तो उसमें तो स्वैप लॉस वगैरह मैच्योरिटी से पहले अगर कैंसिल, उसमें स्वैप लॉस नहीं आएगा, ओके, उसमें इंटरेस्ट नहीं आएगा, उसमें सिर्फ कैंसिलेशन चार्जेस आएगा। ठीक है, इंटरेस्ट कैसा आउटफ्लो कैसे इनफ्लो निकालना पड़ेगा सर, ये किस दिन निकालोगे? कैंसिलेशन डेट नहीं, कैंसिलेशन डेट नहीं सर, कैश आउटफ्लो इनफ्लो किस दिन निकालना पड़ेगा सर? ड्यू डेट को हुआ ये सब सारा काम। ओके, तो सबसे पहले ड्यू डेट को कैश फ्लो क्या हुआ ड्यू डेट को सर? ड्यू डेट को मजबूरी में हमसे, हमको यहां से खरीदना पड़ा पहला कैश आउटफ्लो 66.6800 के हिसाब से।
Sixty six point six eight double zero. Okay, ये क्या आ गया? कैश आउटफ्लो और कैश पचास हजार इंटू सर बेच दिया तो sixty six point one five double zero आया। पक्का निशिता? यस सर, तैतीस लाख चौंतीस हजार। Three three zero seven five hundred. तो नेट कैश फ्लो क्या आ रहा है? नेट कैश इनफ्लो आ रहा है क्या आउटफ्लो आ रहा है? सर नेट कैश आउटफ्लो आ रहा है। तैतीस लाख तैतीस हजार छब्बीस हजार पाँच सौ। Thank you. तो छब्बीस हजार पाँच सौ पे क्योंकि आउटफ्लो है, मेरा पैसा ब्लॉक हुआ, मैं बैंक हूँ, मेरा पैसा तो मैं इंटरेस्ट वसूल करूँगा। इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लोस छब्बीस हजार पाँच सौ इंटू कितना परसेंटेज है भाई? सर इधर होगा ट्वेल्व परसेंट। और डेज बेस का कोई चक्कर नहीं है ना? कुछ बोला तो नहीं कि तीन सौ साठ दिन लेना, तीन सौ पैंसठ दिन लेना, कुछ नहीं बोला। तीन सौ पैंसठ के हिसाब से कर लेना, कल भी शायद तीन सौ पैंसठ के हिसाब से किए थे। Twenty six point one four. ठीक है सर, मांगा क्या है एक्चुअली? कुछ मांगा नहीं है तो टोटल कॉस्ट लेते।
On cancellation total amount recoverable from customer. Net inflow आया है क्या? अक्षय नेट इनफ्लो कैसे आया, बस मुझे इतना बता दो। पता नहीं, हो सकता है मैं गलत हो जाऊं, मेरे पास तो बुक है, मैं आंसर भी तो देख सकता हूँ ना। नहीं यार, आउटफ्लो ही है, आउटफ्लो ही है सर, आउटफ्लो है, आउटफ्लो है। मेरा पैसा एक्स्ट्रा चला गया, उस पर मैं इंटरेस्ट लूंगा। अच्छा पूछ रहे थे क्या, ये आउटफ्लो है बेटे, आउटफ्लो, आउटफ्लो है, पैसा गया है, मेरा पैसा मैं बैंक को मेरा एक्स्ट्रा चला गया, इसलिए मैं इंटरेस्ट लूंगा। भाई मैंने नेट नहीं लगाया है, ओके शायद यही होगा, मैंने नेट नहीं लगाया है, नेट होना चाहिए, इंटरेस्ट ऑन नेट आउटफ्लो, ठीक है। तो भाई कितना वसूल करोगे? एक तो वसूल करना पड़ेगा हमको कैंसिलेशन चार्जेस, जो कि आया था 47250 प्लस सामने वाले से वसूल करेंगे स्वैप लॉस, जो कि आया था सर 8500। और सर वसूल करेंगे हम इंटरेस्ट, जो कि आया था 26.14। Five five seven seven six, five five seven seven six point one four, ये आ गया टोटल कॉस्ट।
ठीक, ओके सर, हो गया ये क्वेश्चन खत्म? नहीं हुआ, क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ। आप तो बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे दस मिनट में हो जाएगा, नहीं हो पाए। ओके, तो सर कैंसिल वाला का तो काम हो गया। यस, एग्जीक्यूटिव और एग्जीक्यूट कर लेते तो सर कुछ करो, five five seven seven six point one four आपको देना ही पड़ेगा। ओके सर, तो सर पॉइंट नंबर टू लिखे क्या? Yes, execute the contract. Sir original contract cancel हो जाता, yes, and buy dollar fifty thousand at spot rate, yes. तो टोटल अमाउंट कस्टमर से कितना, टोटल अमाउंट कैंसलेशन का कॉस्ट तो देना ही पड़ेगा, five five seven seven six point one four ये तो देना ही पड़ेगा, प्लस पचास हजार डॉलर आप खरीद रहे हो into rate sixty six point double nine double zero plus margin, wow, one percent.
Sixty seven point zero five seven five, ठीक है। Final answer. दीपक का कहना है राउंडेड ऑफ गलत किया है सर आपने, सिक्स, अच्छा सॉरी दीपक इतना बता दो कि मैं कस्टमर हूँ। वाह, अक्षय का भी है, मतलब मैं कहीं गलती कर रहा हूँ। बहुत सारे बच्चों का कहना है सर ये आएगा sixty five point double nine nine six, अच्छा sixty five point double nine double zero, हाँ सही तो आया यार, वही तो लिया ना मैंने, sixty five point double nine double zero यही तो लिया। अच्छा गलत तो नहीं ले लिया, अच्छा सिक्सटी सिक्स है ले लिया यार, सिक्सटी फाइव, खुश, sixty five point double nine double zero, sixty six आएगा, sixty six point rounded off बताओ जल्दी से सर, जीरो फाइव तो ठीक है, फाइव जीरो आ जाएगा ना, राउंडेड ऑफ फाइव नाइन है तो इसको फाइव जीरो लूँगा राउंड ऑफ करके। आराम से सोचते हो, यहाँ सब कंफ्यूजन है, कंफ्यूजन है भाई। सादाब का कहना बाइनरी सेल होगा, क्यों भाई सादाब बाई क्यों नहीं होगा? मुझे तो खरीदना है डॉलर यार, खरीदना है तो मैं बाई ही तो करूँगा। मुझसे गलती ये हो गई थी कि मैं यहाँ सिक्स लिख दिया था, वो स्लाइड इधर उधर होता है ना, मुझे इधर से देखना पड़ता, आपके सामने तो बुक है। ओके सर, Three three zero two seven five zero, अभी ठीक, plus five five seven seven six point one four, three three five eight five two six point one four. Execution five five seven seven six point one four plus three three zero two seven five zero. मुझे आंसर चेक कर लेता हूँ, देखते हैं किसका सही। मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक होता मैं मानता हूँ। Three three five eight five two six, मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, मेरा आंसर सही है। गुड। अच्छा ये वाला ना, हाँ ये वाला सही है निशिता आपका। बाकी बच्चों का ये कहना है कि सर ये बाय नहीं सेल होना चाहिए, मुझे लॉजिक समझ में नहीं आ रहा। फाइनल शालू यही आंसर है फाइनल। हाँ आपका भी सही है। मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ कॉन्ट्रैक्ट, या मैं खरीद रहा हूँ डॉलर, मैं खरीद रहा हूँ और उस दिन जो रेट होगा उस पर खरीदूँगा, तो ये भी पैसा जाएगा और ये तो वैसे भी जाना है कैंसिलेशन वाला। बाप रे बाप, जितना टाइम हमको कैंसिलेशन में नहीं लगाना उससे ज्यादा टाइम इसमें लग गया। आठ बज गया सर, आठ। चलो अब हो गया तो हो गया, आठ बजे चाहे नौ बजे सर, कॉन्सेप्ट खत्म करो, कवर करो, दोबारा ये ना लगे कि यार फॉरेक्स फिर से करना है। नहीं, रिवीजन करना अलग बात है, पर समझ में नहीं आया, ये सिचुएशन नहीं आनी चाहिए। ओके, एक्सटेंड करना कॉन्ट्रैक्ट, एक्सटेंड करना और दस नवंबर को करना है सर। एक्सटेंड करना तो कैंसिलेशन चार्जेस लगेगा, और भैया नया forward Contract बुक करो। Extend the contract.
अक्षय का कहना है सर जो बाई करेंगे वो तो हमारा ऑलरेडी बुक है भैया, ये गया सर गया, ये कैंसिल हो गया है। अब बैंक बोल रही है अगर आपको चाहिए ना तेरह तारीख को तो उस दिन जो भी रेट होगा sixty five point double nine double zero, इस रेट पे आपको खरीदना पड़ेगा। एग्जीक्यूशन के टाइम पर, क्योंकि आप लेट आए, पहले आते तो सर सोचते, आप अगर ड्यू डेट को आते, आप तेरह नौ को आए हो ना, तो उस दिन जो रेट होगा उस पर आपको खरीदना पड़ेगा। सर एग्जीक्यूशन के समय हम बाई दूसरे बैंक से बात समझ रहे, मैं इस, इसकी बात कर रहा हूँ मैं। अब हम इस पे पहुँच गए कि कस्टमर से हम कितना वसूल करेंगे। ओके ओके गॉट इट, ठीक है। एक्सटेंड सर, एक्सटेंड में क्या होगा? Forward contract cancelled and book new forward contract, तो कॉस्ट ऑफ कैंसिलेशन तो लगना है। Five five seven seven six point one four. New forward rate तेरह तारीख को पहुँचे, थर्टीन सितंबर को। एक्सटेंड कब हो रहा है कोई बता दो काश। एक्सटेंशन के लिए कब जा रहे हो, दस तारीख को या तेरह तारीख को? दस तारीख को होता तो खेल खत्म होता, ये तो ड्यू डेट को ही आ जाते, तो फिर तो ये स्वैप करते ही नहीं। एक्सटेंशन के लिए कस्टमर आया है तेरह तारीख को कि प्लीज एक्सटेंड कर दो। ओके, शायद आपका बीच में आया था सर दस को कैंसिल हो रहा कि भाई दस को कैंसिल कैसे भी नहीं हो रहा, दस को कैंसिल कर भी नहीं सकते आप, आपको तीन दिन रुकना पड़ेगा। दस को कुछ नहीं हो रहा है, कैंसिल हो चाहे एग्जीक्यूट हो, बात समझो यार, आप कॉन्सेप्ट गलत समझ रहे हो। चाहे कैंसिल हो रहा, चाहे एग्जीक्यूट हो रहा, चाहे एक्सटेंड हो रहा, सब की सब तेरह को हो रहा, दस को कुछ भी नहीं हो रहा। दस को तो कस्टमर आया नहीं, दस को कैंसिल हो भी नहीं सकता। दस को सिर्फ एक ही बात हो रही है और वो बात हो रही है स्वैप लॉस, बस और कुछ नहीं। कौन सा rate? Rate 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 sixty six point, कोई है जो रेट बता सकता है? वाओ, अक्षय ने बताया sixty six point four nine double zero plus margin. Sir margin तो साइलेंट हुआ ना यार, ये तो कोई भी समझ जाएगा। ओके मैं सही हूँ ना? मैं फिर से देख लेता हूँ स्लाइड। सिक्सटी सिक्स पॉइंट फोर सही हो सर आप? Sixty six point four nine plus point one percent, sixty six point five five seven five, बिल्कुल सही। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको राउंड ऑफ करना आता है। और सर मान लो नहीं आता तो पच्चीस का टेबल याद करके आना, पच्चीस पचास पचहत्तर सौ, देखना किसके बीच में आ रहा है। हे भगवान, हो गया सर, हो गया, गुड, मजा आ गया क्वेश्चन, सब चीज थी इसमें। ठीक है, ओके हो गया जी, चले आगे। सर जो अभी तक हमने पढ़ा, जो अभी तक हमने पढ़ा सर वो ये पढ़ा कि ये थी ड्यू डेट और ये था तीन दिन, ठीक है। कस्टमर यहाँ आए चाहे यहाँ आए कोई फर्क नहीं पड़ता, कस्टमर इधर कहीं आया, यस, मतलब अभी तक जो पढ़ा कस्टमर शायद यहीं आया है, ड्यू डेट पर ही आया है। हाँ सर ड्यू डेट पे आया है, ओके। और ड्यू डेट पर क्या हुआ, या तो कस्टमर ने क्या किया एग्जीक्यूट किया, या तो कस्टमर ने क्या किया कैंसिल कर दिया, या तो कस्टमर ने क्या किया एक्सटेंड कर लिया। ये तीनों सिचुएशन पढ़ लिया। और सर कस्टमर यहाँ आ जाता तो, ऐसा एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दूँगा, अगर कस्टमर यहाँ आ जाता तो, लेकिन सर अगर कस्टमर यहाँ आ गया तो, अब दो टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं। कस्टमर यहाँ आता है तो क्या होगा वो हमने कर लिया, अगर कस्टमर पहले आ जाता है तो ये वाला मैं होमवर्क दे दूँगा। पर जो एग्जाम में क्वेश्चन आया है, इ-, इस अटेम्प्ट की बात नहीं कर रहा हूं, पहले जब आया था नया रूल, अ, ठीक है, <coughs> तीन दिन वाला, तो उसमें कस्टमर यहाँ आया था, अगर कस्टमर यहाँ आ जाता तो क्या होता? कुछ पूछूँ? या स्वैप लॉस किस दिन निकालते, स्वैप लॉस किस दिन निकालते, स्वैप लॉस या स्वैप गेन? सर वो तो इसी दिन निकलता ड्यू डेट को, ठीक है, स्वैप लॉस का तो काम हो जाता। कैंसिलेशन किस दिन होता? कैंसिलेशन भाई तीन ही चीज, कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल होगा, तो सर स्वैप लॉस यही होता ड्यू डेट पे, ओके। कैंसिलेशन चार्जेस भी कैलकुलेट करते, यस, कैंसिलेशन चार्जेस किस दिन निकलते, कैंसिलेशन चार्जेस किस दिन निकलते, कैंसिलेशन चार्जेस किस दिन निकालते सर? यहां, यस बिल्कुल सही, due date plus three days, यहां कैंसिल कर देते और इंटरेस्ट भी हम तीन दिन का लेते, दैट्स इट। सर ऐसा क्वेश्चन बनाए कि बनाना पड़ेगा वो क्वेश्चन, उस क्वेश्चन में कुछ स्पेशल बात है, कुछ स्पेशल बात है, इसलिए मैं बता रहा हूं। तो क्वेश्चन नंबर 98, सर ये लास्ट क्वेश्चन है कि हाँ जी ये लास्ट क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है, अ, क्लास का नहीं, लास्ट नहीं है, ये लास्ट क्वेश्चन है, अ, कैंसिलेशन का, कैंसिलेशन खत्म। और सर इस टॉपिक पे ज्यादा मेहनत इसलिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आता है, ब-, बहुत ही ज्यादा आ रहा है यार। ओके ये कब आया था? <coughs> सर ये एमटीपी में डला है, एग्जाम में भी आया है, एग्जाम में पहले आएगा। अच्छा रेट्स के लिए यहाँ बोला point double zero two five और तीन सौ पैंसठ दिन ले लेना बोला, बोला है तीन सौ पैंसठ, ये पहले ही पढ़ लिया, अच्छा हुआ पढ़ लिया, नहीं तो दिक्कत बन जाती। Sir cancellation rate, amount payable, swap loss, interest on outlay of fund, new contract. तो सुनो ना यार, सुनो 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 सुनो, बना नहीं रहा है इस क्वेश्चन को, मतलब है कि हम पूरा डायग्राम बना, अल्टीमेटली मैं होमवर्क दे दूँगा, पूरा डायग्राम बना लेते हैं। हाँ सर, और आप फिगर कैलकुलेट करके बता दो, एक बार फिगर लिख लेंगे और फिर लिखने वाला काम बनाने वाला तो आप बना ही लोगे। हाँ सर मजा आएगा, बात समझ रहे हो ना। ये सब हम कैलकुलेट कर लेते हैं रफली, होमवर्क नहीं अच्छा है, सादा होमवर्क पक्का, उतना आसान नहीं है। एक बार देख ले, पढ़ ले क्वेश्चन को। Z limited remit dollar one lakh for her daughters education on चार अप्रैल। एक बार पढ़ लेते क्वेश्चन को, पढ़ लेते पढ़ लेते, मैं वही बोल रहा हूं कि डायग्राम बना लेते हैं। एक बार डायग्राम नहीं बनाओगे ना मेरे बिना तो दिक्कत हो जाएगी। और इस क्वेश्चन में बच्चों ने हाथ खड़े कर दिए थे। और सुनो ऐसा सर कौन से वाले बच्चे थे, कहीं और के बच्चे, मेरे बच्चों ने एग्जाम में क्वेश्चन आया और बच्चों ने कहा सर नहीं आया समझ, हाथ खड़े कर दिए। क्या बात कर रहे हो? हाँ बेटे मैंने ही पढ़ाया हूं और मेरे ही बच्चों ने फोन करके बोला पेपर जैसे हुआ सर खत्म। अच्छा क्या, और सर आपने ये अमेंडमेंट अमेंडमेंट पढ़ाया था तभी पढ़ाया हूं, यूट्यूब में वीडियो भी डला हुआ। ठीक है सर, तो देखते हैं आखिर क्या खास बात है। ठीक है ओके, ये तो पता लग गया होगा आपको। हाँ sir Ram, Z has to remit, Z Z मान लो उसको, उसको डॉलर रेमिट करना है, भेजना है उसकी डॉटर्स का एजु, ओहो डॉटर्स का एजुकेशन, और कब? चार अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को। तो सर फिर डॉलर खरीदना पड़ेगा, यस ये लो। कब पहुंचाना भाई डॉलर? सर चार अप्रैल को। और किस रेट पे खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट हुआ? सर चार जनवरी को बात हुई है कि हम खरीदेंगे चार अप्रैल को। कितने में बात हुई है? Seventy three point eight seven seven five.
Seventy three point two seven seven five. हाँ ये तो सही है, ये सही है, हंड्रेड परसेंट सही है। दूसरा वाला रेट सेवन, ओहो सुनो सुनो सुनो, चार अप्रैल की बात हो रही है, चार अप्रैल को कैंसिल करना है तो अप्रैल का forward बुक करना पड़ेगा ना। Seventy three point five six seven five पक्का? ये वाला rate seventy three point five six seven five, मैं जानता था यही होने वाला है। पहला क्वेश्चन, पहला, अब मेरी बात सुनो, पहला क्वेश्चन सर हम अप्रैल में खड़े हैं, बिल्कुल ये तो समझ में आता है स्पॉट, ये मार्च स्पॉट मतलब, मार्च स्पॉट मतलब अक्षय मेरा बस इतना सा क्वेश्चन है, हम चार अप्रैल को खड़े हैं, मार्च स्पॉट मतलब क्या हो गया? हम चार अप्रैल को खड़े हैं, मार्च स्पॉट मतलब? कोई बता देगा? दीपक का कहना कंफ्यूज करने के लिए दिया है, मतलब चार मार्च से तीन अप्रैल, तो भाई साहब वो मार्च में होना था ना रेट, अगर वो चार अप्रैल को दे रहा है तो स्पॉट का मतलब आगे हो गया, अगर ये रेट है तो ये सबके सब forward हो गए। Any time in March. Nishita क्या बात कर रहे हो आप, चार अप्रैल को खड़े हो, आप पीछे कैसे जा सकते हो भाई? पीछे का forward Contract अवेलेबल नहीं है। हे भगवान, आप चार अप्रैल से पीछे के लिए कौन आके बुक करेगा यार? सोचो ना यार, चार अप्रैल में खड़े हो और आप गए, नहीं नहीं मुझे ना जो मार्च गुजर गया है ना, जो मार्च बीत चुका है, जो मार्च बीत चुका है उसका forward Contract करना, कैसी कैसी बात करते हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। अप्रैल में खड़े होके मार्च का कॉन्ट्रैक्ट क्यों दिया होगा सर? छोड़ो ना, दिया होगा तो क्या करना होगा? तो हुआ क्या, इस वजह से मेरे बच्चे एक तो पेपर छोड़ के आ गए इस क्वेश्चन में, मार्च दिया। उसके बाद कुछ बच्चों ने दिमाग चलाया और उन्होंने ये वाला रेट लिया 53.5675। हाँ, आईसीएआई का क्या गेम है मैं आपको बता रहा हूं, अभी बताओगे ना तो आपके होश उड़ जाएगी यार, क्या बेकार चीज है। बच्चों ने ये वाला रेट लिया और आईसीएआई ने कार्ड, और फिर मुझसे पूछे कि सर हमने सही किया था क्या, जिन्होंने ये वाला रेट लिया। मैंने कहा हाँ भाई सही किए हो, अब यार ये मार्च दे दिया तो दे दिया, कोई गुनाह थोड़ी ना है, सही किए हो, टेंशन मत लो, आपको नंबर मिलेंगे। काट दिया इंस्टीट्यूट ने। एक तो मेरा दिल दुख गया जब काटा ना, ये बुलवाते हैं, ठीक है सर। उसके बाद, उसके बाद क्या हुआ सर, उसके बाद आईसीएआई का सजेस्टेड आंसर। आज प्रॉब्लम क्या है मालूम है सर, ये आजकल आप बहुत टाइम पास करने लगे हो बेटे, ये क्वेश्चन के लिए मुझे करना पड़ रहा है। इंस्टीट्यूट, अ, रिजल्ट पहले अनाउंसमेंट कर देता है, ठीक है, और आपको आंसर शीट वो सजेस्टेड बहुत बाद में देता है ताकि आप ऑब्जेक्शन लेना ले ही नहीं सकते, कहां से ले लोगे। ओके, और उन्होंने सजेस्टेड में कहा कि देखो जी हमसे गलती हो गई थी, ये मार्च नहीं ये था अप्रैल, और ये अप्रैल नहीं था ये था मई, और ये मई नहीं था ये था जून, और ये जून नहीं था ये था जुलाई। बस इतनी सी गलती हो गई थी कि हम मिसप्रिंट तो सर आपसे भी हो जाती तो इंस्टीट्यूट से क्यों नहीं हो सकती, तो हो गई थी उन्होंने, बस छोटी सी गलती हुई थी और उन्होंने लिख दिया कि गलती हो गई थी, मिसप्रिंट हो गया था। तो प्लीज आप इसको इस तरह से पढ़े, खेल खत्म। मतलब सर रेट ये नहीं आएगा, रेट तो ये वाला आएगा, इसलिए बोला था अच्छा ये क्वेश्चन आपसे नहीं होगा, इसी वजह से। अब बन जाएगा, अब बन जाएगा, अब क्वेश्चन में क्वेश्चन नहीं है, अभी भी है लेकिन है, है, ठीक है सर। तो ठीक है सर, रेट लिखो अब। सर ये गलत बात है ना, 73.4275, ठीक।
ओके, अब कुछ नहीं है क्वेश्चन में। एक बार स्वैप लॉस बताएगा कोई? <coughs> स्वैप लॉस अब हो जाएगा। अब स्वैप लॉस बताइए एक बार। स्वैप लॉस कितना कॉन्ट्रैक्ट साइज है? एक लाख डॉलर। स्वैप लॉस टोटल में बताओगे? पंद्रह हजार रुपए। वाह, बिल्कुल सही। पहला तो आपका हो गया पंद्रह हजार रुपए, करेक्ट आंसर है। पहला तो हो गया, अब तो यूँ बनेगा। ठीक है सर, पंद्रह हजार रुपए। दूसरा स्वैप लॉस हो गया। कैंसिलेशन चार्जेस चाहिए। Cancellation charges sir, cancellation rate बता दो सबसे पहले। कैंसिल किस रेट पर कैंसिल होगा, मतलब अपोजिट वाला रेट, समझ रहे हो ना? इसका बेचने का कॉन्ट्रैक्ट था तो वापस खरीदेगा। कैंसिल किस दिन होगा, सात को होगा कि फोर्टीन को होगा? कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं। कैंसिल किस दिन होगा, सात अप्रैल को कि फोर्टीन? सर ये तो सात अप्रैल को ही होगा, उसमें कोई शक की बात नहीं। सात अप्रैल को कैंसिल हो जाएगा। तो सर बैंक बेचेगा तो बैंक वापस खरीदेगा? यस, वापस खरीदेगा। Seventy three point one three seven five, seventy three point, नहीं सर ये वाला नहीं, बैंक बेचेगा तो वापस seventy three point one five seven five ये वाला। और इसमें से क्या माइनस करोगे? मार्जिन, मार्जिन माइनस करके बताओ कितना आ रहा है रेट, और राउंड ऑफ करके भी बताना। इस पे खरीदेगा seventy three point one five seven five minus margin seventy three point zero eight five zero, बिल्कुल सही, seventy three point zero eight five zero. Okay, कोई कैंसिलेशन चार्जेस बता सकता है कि इतने में बेचेगा इतने में खरीदेगा? सर seventy three point eight seven seven five में बेचेंगे हम कस्टमर को और उसको काटेंगे इतने में, तो सर हमें तो फायदा है बैंक को। तो बोलो बैंक कैंसिलेशन चार्जेस के नाम से कितना पैसा वसूल करेगा?
बैंक कैंसिलेशन चार्जेस के नाम से, सिर्फ कैंसिलेशन चार्जेस, वो जो डिफरेंस आता है ना इसका और इसका इनटू एक लाख। अ, अक्षय, निशिता, सबका सेवन नाइन टू फाइव जीरो। भाई मुझे, अ, आपको लग रहा होगा सर बहुत ही स्पीड है, भाई स्पीड नहीं है यार, ये हमको आता है, जो आता है उसको मैं ऐसे पढ़ा दूँ तो चल जाएगा। होमवर्क देने वाला था, बस वही डिस्कस कर लेता हूँ। सर डिस्कस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एक पॉइंट के लिए रुका हुआ हूँ मैं। हो गया सर ये भी ओके। तो यार इंटरेस्ट ऑन, ये इंपॉर्टेंट है, interest on outlay of fund if any. अब चलाओ दिमाग, interest on outlay of fund, interest on outlay of fund. Sir इधर से खरीदा और तीन सौ पैंसठ दिन लेना, तीन सौ पैंसठ दिन है ना, तो सर इधर से खरीदा और इधर बेच दिया, इधर से खरीदा मतलब कैश आउटफ्लो, और इधर बेचा मतलब कैश इनफ्लोस। मैं भी कल करके देखता हूँ, आप पर विश्वास नहीं है थोड़ा सा इस चीज में। परसेंटेज कितना? Forty seven point three four, forty seven. अच्छा मैंने तीन सौ पैंसठ दिन लिया क्या? Okay forty seven, forty seven सही है, फोर्टी सेवन रुपीज सही है, correct answer. Forty eight thousand into twelve percent into three by तीन सौ पैंसठ दिन लेना है ना सब। Forty eight thousand into twelve percent into three divided by तीन सौ पैंसठ, फोर्टी सेवन पॉइंट थ्री फोर, ठीक है जी, वो राउंडेड ऑफ कर लेते हैं। तो सर हम forty seven point three four लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं? Forty seven point three four correct answer है, forty seven point three four, forty seven भी लिखोगे कोई दिक्कत नहीं। ओके सर टोटल कॉस्ट क्या आएगा? Total cost sir, total cost क्या आएगा? एक तो सेवन नाइन टू फाइव जीरो हो जाएगा, एक पंद्रह हजार आ जाएगा और ये का ये आ जाएगा, तीनों को जोड़ लेते हैं। Seven nine two five zero plus पंद्रह हजार plus forty seven point three four, तो टोटल कॉस्ट आएगा sir nine four two nine seven point three four.
ओके, बस अब एक चीज बची हुई है। यस, क्या? न्यू कॉन्ट्रैक्ट रेट, और कौन सी? 14 अप्रैल को कस्टमर आया, वाओ दीपक का निकल भी गया, और 14 अप्रैल को आके बोल रहा है कि प्लीज 14 जून के लिए एक्सटेंड कर देना, 14 जून के लिए एक्सटेंड कर देना, 14 जून, 14 जून। Contract किस दिन एक्सटेंड हो रहा है? पहला क्वेश्चन, कॉन्ट्रैक्ट किस दिन एक्सटेंड हो रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट। 4 तारीख को एक्सटेंड हो रहा है कि 7 तारीख को एक्सटेंड हो रहा है कि 14 को एक्सटेंड हो रहा है? सबसे इंपॉर्टेंट ये है ना यार, कॉन्ट्रैक्ट किस दिन एक्सटेंड हो रहा है, एक्सटेंड 4 को या 7 को या 14 को, 14 को, 7 को एक्सटेंड नहीं हो रहा है, 14 को। तो एक्सटेंड करने के लिए वा-, ये वाले रेट्स और ये वाले रेट्स हमारे काम के नहीं है। ओके, और किस रेट पर एक्सटेंड हो रहा होगा, सोच के बताओ किस रेट पर एक्सटेंड होगा। सर जून के लिए एक्सटेंड करना, 14 जून के लिए रेट बोलो सर, आपके हिसाब से रेट क्या होना चाहिए, आपके हिसाब से रेट क्या होना चाहिए? सर मेरे हिसाब से रेट होना चाहिए जून का, जून का ही तो रेट होगा ना यार, यस। और जून का रेट बैंक का बेचने का कॉन्ट्रैक्ट है, तो रेट होना चाहिए 73.7050, 73.7050। कोई शक की बात नहीं इसमें तो, बिल्कुल है ना यार, कोई दिक्कत ही नहीं होना चाहिए। 73.7050 प्लस मार्जिन, प्लस मार्जिन। ओके, अब इंस्टीट्यूट क्या कहता है? अब इंस्टीट्यूट कहता है हम जून का बोल रहे हैं, आप कहाँ बेकार में जुलाई का, आप हम जून का बोल रहे हैं, जून का आप मई का क्यों ले रहे हो? इंस्टीट्यूट का कहना भाई साहब आपको दिखाई नहीं दे रहा कि ये जून है, ये दिख नहीं रहा जून है, तो ये वाला रेट लीजिए ना।
हद हो गई यार, जब हमने लिख कर दे दिया कि ये जून है तो ये वाला रेट लीजिए, आप ये वाला क्यों ले रहे हैं? सर मजाक मत करो, इंस्टीट्यूट ने सजेस्टेड में ये लास्ट वाला गलत कर रखा है, टोटली गलत, उन्होंने ये वाला रेट लिया, आईसीएआई ने सजेस्टेड में ये वाला रेट लिया। भाई जून बोला है ना तो जून तो लिखा है तो ये वाला ले लेते हैं। मेरा काम है कि इंस्टीट्यूट ने क्या किया वो बताने का, ठीक है। <coughs> सर हम भी गलत करेंगे, हम गलत नहीं करेंगे, हम यही वाला रेट लेंगे 73.7050, ये बनता है यही वाला रेट 73.7050 प्लस 0.1%। मैंने आपको एक बात बोला था, याद है, कि जैसे ही पेपर देखकर आए बच्चे और फोन लगाया, आप भी लगाओगे, अच्छा जाएगा तो भी लगाना, बुरा जाएगा तो भी लगाना। बच्चों ने बोला कि सर इसका क्या, सर दुनिया का कोई भी टीचर होता है ना, कोई भी, मैं ऐसा नहीं, मैं अपनी बात, कोई भी टीचर इस क्वेश्चन को आईसीएआई ने जैसा सॉल्व किया वैसा कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता। बच्चे तो छोड़ दो यार, बच्चों की मैं बात ही नहीं करूं, कोई टीचर भी सॉल्व नहीं कर सकता, इम्पॉसिबल है। तो सर आपने भी इसको डाले ही होगे, जैसी पेपर आए उसके बाद डाला, डालना क्या गलत है, मुझे बना ही नहीं ये क्वेश्चन, कैसे बनता, या मैंने जो किया, मैंने जो किया वो आईसीएआई के हिसाब से उस पर भी मुझे भी जीरो नंबर मिलता, मुझे भी नंबर नहीं मिलता। हाँ लेकिन एक बात है, आपको नंबर मिलता। क्या बात कर रहे हैं सर? हाँ, जो सिचुएशन आपकी आज है, भले ही मुझे नंबर नहीं मिलता पर आपको पक्का नंबर मिलता। सर कैसे हो सकता है? इसलिए होता क्योंकि आप ये वाला रेट तो सही निकालते, आप ये वाला रेट सही निकालते, इस पे आपको नंबर मिल जाता। जैसे आपने स्टार्ट किया था ना क्वेश्चन, मुझे याद है आपने मार्च को मार्च पढ़ा था और अप्रैल को अप्रैल पढ़ा था, मैं अच्छे से जानता हूं, तो आपको इस पे नंबर मिल गया होता, दो नंबर तो मिलते। हाँ सर गुड, कुछ तो मिलता। ओके बातें खत्म। 73.7050 प्लस 0.1%, 73.7787, राउंडेड ऑफ करेंगे तो सर ये आ गया 73.7। कोई है जो राउंड ऑफ करके बता सकता है इसको?
मैं वेट कर रहा हूँ, राउंड ऑफ करके बताओ। बिल्कुल सही, ठीक है, ओके। होमवर्क है ये क्वेश्चन, और कहाँ करोगे? क्लास वर्क कॉपी में करोगे, क्लास वर्क कॉपी में। अच्छा गलत राउंडेड ऑफ है क्या भाई? एट सेवन है ना यार सुनील, एट सेवन है, तो मैंने तो आपको रूल से बता दिया हूँ कि एट सेवन का क्या करना है। पच्चीस पचास पचहत्तर सौ, बीच का कितना आता है? पचहत्तर प्लस सौ सर एटी प्लस सौ डिवाइडेड बाई टू, बीच का आगे एटी सेवन पॉइंट फाइव, इससे इधर है कि उधर है सर? उधर है, उधर है तो यहाँ राउंडेड ऑफ होगा। अच्छा प्लस तेरह, हाँ बात सही है, पच्चीस का आधा बारह तेरह होता है। ओके ठीक है निशांत, बिल्कुल सही, आप जैसे समझना समझ लो यार, ये चीज तो मैं पक्का नहीं बताऊँगा। वाह, मतलब यार ऐसे में ना यार होता क्या है, बच्चों के मन में ये नेगेटिव आ जाता है कि यार सीए मतलब लक, यही तो है ना यार, सीए मतलब तो लक ही हुआ है ना, मतलब इसकी वजह से, पर ऐसा नहीं है सीए मत। अच्छा seventy seven point seven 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 five होगा, हाँ बिल्कुल सही दीपक, सेवन फाइव क्यों होगा? ट्वेल्व पॉइंट फाइव मैं एवरेज गलत मार दिया था शायद, ये सेवेंटी फाइव है और ये हंड्रेड है, इसके बीच का डिफरेंस कितना है? पच्चीस, और पच्चीस का आधा होता है बारह रुपए पचास पैसे, मतलब एटी टू पॉइंट फाइव। एवरेज गलत ले लिया था मैंने, एटी टू पॉइंट फाइव है, eighty two point five, eighty two point five की इधर है कि इधर है सर? इधर है, इधर है तो सीधा क्या करोगे? Seven eight double zero, seven eight double zero. भाई सेवेंटी फाइव और हंड्रेड के बीच में पच्चीस है ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का आधा करो, ट्वेंटी फाइव का आधा आ गया एटी टू पॉइंट, मतलब बारह रुपया पचास पैसे, तो सेवेंटी फाइव में मैंने बारह रुपया पचास पैसे जोड़ दिए। ये मुझे यहाँ का बीच का निकालना है, इसके इधर हुआ या इधर हुआ, इधर हुआ तो पूरा राउंड ऑफ, इधर हुआ तो इग्नोर। एटी सेवन पॉइंट फाइव होगा क्या सर? भाई पच्चीस डिवाइडेड बाय टू, ट्वेल्व पॉइंट फाइव प्लस पचहत्तर, एटी सेवन पॉइंट फाइव हो रहा है।
87.5 और ये है 87, तो बात सही है। राउंडेड ऑफ करने से आ गया सेवन सेवन, क्या बताया था आपने, सेवन फाइव, ठीक। 87.5 आ रहा है एवरेज और हमारा आंसर है 87, तो राउंडेड ऑफ इस तरफ होगा, आंसर आएगा 75, ठीक। ठीक है जी, अभी तो दिक्कत नहीं है यार, ये तो हमारा आंसर आ भी नहीं रहा, हम इसके चक्कर में फंसे हैं। लिख लो 73.7775 फाइनल आंसर, ठीक, ओके। हाँ जी शालू सही हो आप, सेवन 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 फाइव बिल्कुल सही। मुझसे ही मैं इसको 82.5 समझ रहा था, ये 87.5 है, होता है गलती।